हाय एवरीवन, और आपका College Wallah के इस प्लेटफॉर्म में बहुत ज़्यादा स्वागत है। ये stacks का लेक्चर नंबर थ्री रहने वाला है Java and DSA series में। कंप्लीट Java एंड DSA हम आपको पढ़ाने वाले हैं। एंड स्टैक data structure में ऑलरेडी मैं आपको बेसिक्स पढ़ा चुका हूँ, उसके साथ साथ मैंने इंप्लीमेंटेशन सिखाई थी। stacks एक ऐसा टॉपिक है जिसमें लेक्चर वन, लेक्चर टू और आज जो लेक्चर थ्री है, तीनों ही लेक्चर्स प्लेसमेंट पर्सपेक्टिव से डायरेक्टली बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है, बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहने वाला है आपको प्लेसमेंट्स में, क्योंकि डायरेक्ट यही क्वेश्चन उठ के आ जाते हैं। जैसे प्लेसमेंट में पूछ लेते हैं, मैंने आपको बताया था इंप्लीमेंट करके दिखाओ, प्लेसमेंट में वो सारे क्वेश्चन पूछते जो मैंने पिछली बार कराए थे। आज हमने एक अलग पैटर्न के क्वेश्चंस करने वाले हैं, इसलिए मैंने इसको एक सेपरेट वीडियो में रखा। पहले मैं सोच रहा था सेकंड में ही मर्ज कर दूं, लेकिन मैंने इसको एक सेपरेट वीडियो में रखा। आज हम पढ़ने वाले हैं infix, prefix, postfix. ये टॉपिक ना सिर्फ stacks के लिए इंपॉर्टेंट है, बट आप यार बाद में ना बाइनरी ट्री पढ़ोगे, ठीक है, ट्रीज पढ़ोगे इन जनरल, तो वहां पे यार इन ऑर्डर, पोस्ट ऑर्डर और प्री ऑर्डर, ये तीन चीजें इतनी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। बाइनरी सर्च ट्री में तो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, बाइनरी ट्री में भी। तो उसका ना आपको यहाँ से थोड़ा थोड़ा आइडिया लगना जरूरी है पहले से ही। आज हम ट्रीज पे नहीं जाने वाले, लेकिन फिर भी ये टॉपिक इवन प्लेसमेंट पर्सपेक्टिव से भी इंपॉर्टेंट बहुत ज्यादा है। एडिशनली यार एज अ बोनस इस लेक्चर में after doing infix, postfix, prefix, इनकी कन्वर्जन्स एंड सो ऑन, मैं आपको यार दो स्पेशल क्वेश्चंस कराने वाला हूँ। पहला क्वेश्चन है sliding window maximum. Sliding window maximum LeetCode का एक हार्ड क्वेश्चन है एंड ये एक बहुत फेमस क्वेश्चन है इंटरव्यू पर्सपेक्टिव से पर्सपेक्टिव से। और जो सेकंड क्वेश्चन है वो है celebrity problem. Again celebrity problem भी एक बहुत ज़्यादा फेमस क्वेश्चन है। ये नाम से भी, मतलब ऐसे जितने भी नाम होते हैं वो यूजुअली अच्छे क्वेश्चंस के ही होते हैं जो फेमस क्वेश्चंस होते हैं, लेकिन ये मैं लास्ट में कराऊंगा। तो अच्छी बात है अगर आप इस लेक्चर को आके देख रहे हो, it is a good thing. अगर जो लोग ये इस लेक्चर को नहीं देखेंगे तो उनका कहीं ना कहीं नुकसान डेफिनेटली होगा, क्योंकि ये चीज़ें पूछी जाती है। शुरू कर लेते हैं यार आज के इस लेक्चर को। सबसे पहले यार स्टार्ट करने से पहले एक काम करते हैं, क्योंकि देखो हम पढ़ने वाले हैं infix expression सबसे पहले, ठीक है। जस्ट इसको पढ़ते हैं, उससे पहले एक बार ना अपना इंटेलिजे आइडिया पहले से खोल के रख लेते हैं। आ जाते हैं यहाँ पे कोडिंग में, मतलब लैपटॉप में लिखो IntelliJ IDEA, community, Java programming खोलो अपना। तो ये देखो लास्ट में हमने ये नेक्स्ट ग्रेटर एलिमेंट जैसी चीज़ें पढ़ी थी लास्ट लेक्चर में, राइट। तो stacks के अंदर ही एक काम करो, new Java class infix evaluation, क्या सिर्फ लिख दो infix डॉट Java, ठीक है, डन। अब इसको हम एक बार के लिए यहाँ पे छोड़ देते हैं और आ जाते हैं यार अपने इस टैबलेट पे, क्योंकि अब मैं आपको बहुत सारा, मतलब बहुत सारा तो नहीं, थोड़ा थोड़ा एक्सप्लेनेशन और थोड़ी थोड़ी थ्योरी आपको बताने वाला हूँ जो कि इंटरेस्टिंग है, ठीक है, प्रैक्टिस ही है एक तरीके से। तो आ जाते हैं यार, करते हैं इस चीज़ को यहाँ पे infix expressions. सबसे पहले infix एक्सप्रेशन होता क्या है? ह्यूमन रीडेबल चीज़ें होती है। मतलब यार अगर मैं आपको बोल दूं कुछ ऐसा, मैं आपको बोल दूं कुछ ऐसा कि यहाँ पे मैं लिख दूं नाइन माइनस फाइव इंटू यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ कितना, फाइव प्लस ठीक है, nine minus five plus three multiplied by four divided by six. तो यार ये ना हमने आई थिंक मैंने आपको पहले ही लेक्चर में पढ़ाया था, अगर आपने मेरा Java का वन शॉट देख लिया है, नहीं भी देखा है तो यार मानवी मैम ने आपको डेफिनेटली ये पढ़ाया है। इसको हम कहते हैं, अगर आपको ये चीज़ सॉल्व करनी है, या फिर अगर मैंने लिख दिया int x is equal to this, तो एक्चुअली में अगर आप सी आउट एक्स करोगे, सी आउट नहीं एस आउट एक्स करोगे, तो आपको क्या आंसर मिलेगा जो इवेल्युएट होके आएगा। अब ये हम कैसे करते थे इवेल्युएशन, इसकी हायरार्की ऑफ ऑपरेटर्स हमने पढ़ा था, प्रेसिडेंस पढ़ी थी। मतलब अगर आपको कुछ भी नहीं आता तो बेसिक मैथ्स आती होगी, बॉडमास कहते हैं हम एक चीज़ को। तो होता क्या है इन जनरल, अगर ब्रैकेट्स यहाँ पे नहीं है तो डिवीजन और मल्टीप्लिकेशन की जो प्रेसिडेंस है वो एडिशन और सब्ट्रैक्शन से ज़्यादा होती है। डिवीजन और मल्टीप्लिकेशन में ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता कि हम सबसे पहले डिवीजन करते हैं। मतलब अगर आप ये सोचो हम सबसे पहले कर लेंगे डिवीजन, फोर डिवाइड बाय सिक्स, तो मेरे को जीरो मिल जाएगा। इंट डेटा टाइप है ना यहाँ पे, और इसको हम जीरो ही कंसिडर करेंगे। ऐसा नहीं होता कि डिवीजन मल्टीप्लिकेशन से पहले होती है या एडिशन सब्ट्रैक्शन से पहले होती है। डिवीजन और मल्टीप्लिकेशन की सेम प्रेसिडेंस होती है और एडिशन और सब्ट्रैक्शन की भी सेम होती है, लेकिन इन दोनों की एडिशन सब्ट्रैक्शन से ज़्यादा होती है। जब इक्वल प्रेसिडेंस मिलती है तो उसके बाद हम लेफ्ट से लेकर राइट जाते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट, ठीक है। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, जैसे मान लो मेरे को ये कैलकुलेट करनी है चीज़, तो मैं सबसे पहले मल्टीप्लाई और डिवाइड वाली चीज़ें देखूंगा, इनको अभी इग्नोर करूंगा एक बारी के लिए। मैंने देखा या तो मैं सबसे पहले थ्री इंटू फोर करूँ, ठीक है, फिर बाद में उसको डिवाइड कर दूँ सिक्स से, या फिर मैं फोर डिवाइड बाय सिक्स करूँ और मल्टीप्लाई बाद में कर दूँ उसको थ्री से। तो मैं जाऊँगा लेफ्ट से लेकर राइट, तो लेफ्ट से राइट ऐसे होता है। तो पहले मेरा फर्स्ट स्टेप रहेगा थ्री इंटू फोर करना। तो चलिए करते हैं इसको। यहाँ पे एज इट इज लिख दो नाइन माइनस फाइव, ये भी एज इट इज लिख दो, थ्री इंटू फोर होता है ट्वेल्व डिवाइड बाय सिक्स। अब ऑब्वियसली प्लस माइनस से तो ज़्यादा हमारी जो औकात होती है, हायरार्की होती है, वो होती है डिवीजन की। तो अब तो यही होगा। अब इसको कर दो पहले डिवाइड, तो आंसर आ जाएगा नाइन माइनस फाइव प्लस ये हो गया टू। अब इसके बाद क्योंकि मैं देख सकता हूँ क्या मैं प्लस को पहले करूँ या माइनस को, तो इन जनरल यार सिंपल सी बात है, आप लेफ्ट से लेकर राइट ही चला करो। तो पहले मैं ये सॉल्व करूँगा, तो इसको सॉल्व कर लेते हैं। Nine minus five, nine minus five होता है फोर, लास्ट में फोर प्लस टू मिल गया मेरे को आंसर, जो कि बहुत ज़्यादा सिंपल है। तो जो टोटल आंसर है वो मेरे को सिक्स मिलेगा, ठीक है, मैथमेटिकली स्पीकिंग एंड कोडिंग की इस भाषा में स्पीकिंग। अब यार ये हमें जैसे दे रखा है, अगर मैं नॉर्मली लिखता हूँ इन टेक्स्ट और फिर प्रिंट कर देता हूँ तो आंसर आ जाता है। अब जो infix है ना, infix का मतलब यही होता है कि नॉर्मल भाषा में मैं काफ़ी सारे नंबर्स को ऐड, सब्ट्रैक्ट, डिवाइड, मल्टीप्लाई कर रहा हूँ, ठीक है, और फिर हम उसका एक सॉल्यूशन निकाल रहे हैं। तो ये जो है ये प्रेजेंटली अभी infix फॉर्म में है।
ठीक है, ये नॉर्मल फॉर्म कह सकते हो आप इसको यार एक तरीके से, ह्यूमन रीडेबल फॉर्म। ठीक है, अब क्वेश्चन क्या हुआ यार, ये तो हम सॉल्व कर लेते हैं। इनफैक्ट हमें ये सब करना थोड़ा ना होता है कोडिंग में, हम सीधा मतलब प्रिंट करेंगे, कंप्यूटर अपने आप नाप लेगा कि कंप्यूटर अपने आप ही सबसे पहले इसको कैलकुलेट करेगा फिर इसको करेगा, राइट। चाहे तो मैं आपको करके दिखाता हूँ, इधर आ जाओ। तो यार अब एक बार इधर आ जाते हैं और देखते हैं कंप्यूटर के अंदर जो मैं आपसे कहना चाहता हूँ बात। ठीक है, जैसे अगर मैं इधर आता हूँ और मैं लिखता हूँ int x is equal to nine minus five plus three multiplied by four divide by six, right, and मैं बाद में इस x को ही प्रिंट कराता हूँ, तो ऑब्वियसली जो हमें आंसर मिल रहा है सिक्स वो वही आएगा, क्योंकि कंप्यूटर ऐसे ही इवैल्यूएट करता है। ठीक है, आप यहाँ देख सकते हो आंसर आ गया सिक्स। ठीक है, बिल्कुल बढ़िया। लेकिन अब क्वेश्चन मुझे पता है क्या दिया जाएगा, क्वेश्चन मुझे दिया जाएगा कि आपको एक स्ट्रिंग इनपुट लेनी है, या फिर यहाँ पे लिखी होगी पहले से स्ट्रिंग, एंड गिवन स्ट्रिंग हमारी कुछ ऐसी होगी, string S T R, string S T R is equal to something like this. ये देखिए, इसको उठा लीजिए, ठीक है, यहाँ पे रख दीजिए। तो मेरे को यही एक्सप्रेशन बस स्ट्रिंग के फॉर्म में दे रखा होगा। अब हटा दो इसको। अब मुझे इसको इवैल्यूएट करके प्रिंट करना है। तो यार आप सोचोगे इसके काफी सारे तरीके हो सकते हैं। पहले हमें बॉडमास लगाना है, तो मैं लेफ्ट टू राइट चलूंगा और डिवीजन मल्टीप्लिकेशन को एडिशन सब्ट्रैक्शन से ज्यादा प्रेफरेंस दूंगा। तो हो क्या सकता है कि मैं सबसे पहले पूरे स्ट्रिंग पे ट्रैवल करूं, मैं देखूंगा यार कहीं मल्टीप्लाई दिख रहा है, दिख रहा है, दिख रहा है, दिख रहा है, एक बार के लिए मल्टीप्लाई और डिवाइड ढूंढूंगा। मैंने देखा मल्टीप्लाई दिखा, अरे तो एक काम करो उससे पहले वाला और ये, इसको एक बार इवैल्यूएट कर लो, चेक कर लो कि अगर स्टार है तो मल्टीप्लाई करो, थ्री का जो कैरेक्टर है, क्योंकि ये सारी चीज़ें अब कैरेक्टर्स है, समझना इस बात को, ये सारी चीज़ें कैरेक्टर्स है। तो ये जो थ्री का मेरे पास कैरेक्टर है, ये फोर भी एज कैरेक्टर है यहाँ पे मेरे पास, राइट। इनको हम पहले नंबर बनाएंगे, देखेंगे वो सारी चीज़ें, एंड फिर इसको हटा के हम कुछ ऐसा सीन करेंगे। ये देखिए, इसको मैं उठा लेता हूँ, हम कुछ ऐसा कर सकते हैं कि पहले ये देखा, मैंने देखा ये ट्वेल्व है तो इसको ये कर दिया, फिर मैं अगला राउंड वापस चलाऊंगा, सीधा एकदम से देख तो सकता हूँ वैसे, आगे जाके मैं देख सकता हूँ अच्छा ये डिवाइड है, तो एक काम करेंगे यहीं की यहीं मैं इसको टू बना दूंगा, फिर मेरा लूप खत्म हो गया। फिर मैं वापस से लूप चलाऊंगा, अब मैं देखूंगा क्या कोई और प्लस माइनस वो मल्टीप्लाई डिवाइड है, ये देखना भी ज़रूरी है, एक बारी के लिए देख लेना। आप देखोगे नहीं, वैसे तो नहीं है। फिर आप देखोगे माइनस प्लस, तो जब जो दिखेगा उसको इवेल्युएट कर लोगे। नाइन माइनस फाइव दिख गया, फोर कर दिया आपने। फिर आपने देखा प्लस फोर प्लस टू दिख गया, आपने सिक्स कर दिया। तो हाँ, ये चीज़ की जा सकती है, बट इसकी जो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी है आप गेस कर कर चुके हो, इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी यार अलग अलग केसेस के अंदर मेरी डिफरेंट हो सकती है। ठीक है, दो मतलब क्या कहते हैं आपकी ओ ऑफ एन स्क्वायर भी हो सकती है यहाँ पे जो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी है। ठीक है, चीज़ों को कन्वर्ट करने की, चेंज करने की। और पॉइंट बीइंग कि यार बाद में आप वापस से उसको स्ट्रिंग बना रहे हो, राइट, तो बार बार आपको जैसे साइड की सब स्ट्रिंग हटानी पड़ेगी, आगे की सब स्ट्रिंग हटानी पड़ेगी। ठीक है, तो ये काम हम नहीं करेंगे। ऑफकोर्स हम यहाँ पे stacks का इस्तेमाल करेंगे, और मैं बोल रहा हूँ stacks प्लूरल के अंदर, क्योंकि हम दो stacks का यूज करके इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। कैसे करेंगे, चले आ जाते हैं यार अपने टैबलेट पे और मैं आपको दिखाता हूँ कि यार कैसे आपको infix को इवेल्युएट करना है। ठीक है, तो एज इट इज इसको ले लेते हैं कि यार मेरे पास है नाइन माइनस फाइव और क्या क्या दे रखा है यार, यहाँ पे दे रखा है प्लस थ्री और फिर क्या दे रखा है यार, अच्छा फोर और सिक्स। ठीक है भाई, बहुत बढ़िया।
तो मेरे को दे रखा है ये स्ट्रिंग के अंदर एक्सप्रेशन, ठीक है, मेरे को ये दे रखा है स्ट्रिंग के अंदर एक्सप्रेशन, बहुत ही बढ़िया। अब इसको इवेल्युएट करने के लिए मैंने आपसे बोला दो stacks इस्तेमाल करूंगा। तो यार यहाँ पे ना एक बारी के लिए प्लीज मेरी बात को सुनना, मैं साइड में कुछ रूल्स लिख रहा हूँ और जो मैं स्टेप्स बताऊंगा ना एक बारी के लिए उनको ब्लाइंडली फॉलो करना है यहाँ पे, ठीक है। एक बारी मत पूछना कि हो क्या रहा है, वो मैं एक्सप्लेन कर दूंगा। तो मैंने बोला मैं दो stacks बनाऊंगा, इनका पर्पस भी समझा देता हूँ। पहले का पर्पस रहने वाला है हमारा, इसका हम नाम रखेंगे वैल्यू, वैल। क्यों? क्योंकि अगर मेरे को कभी भी नंबर्स दिख रहे हैं तो नंबर्स इसके अंदर इंसर्ट होंगे। और एक और चीज़ यार, जो भी नंबर है मेरा टू डिजिट कभी नहीं होगा, मान के चलो वन डिजिट ही मिलेगा आपको, ठीक है। और तो एक और चीज़ कि ऑपरेटर्स के नाम पे ये जो हमारा स्टैक है ये ऑपरेटर्स का बनेगा, मतलब जो भी हमारे पास माइनस, प्लस, मल्टीप्लाई, डिवाइड या फिर ब्रैकेट्स, ब्रैकेट्स का हम क्वेश्चन थोड़ी देर में करेंगे, बस इनको मैं ऑपरेटर्स के अंदर पुश करूंगा, ठीक है। नंबर्स को मैं वैल के अंदर पुश करूंगा। लेकिन यहाँ पे ना रूल समझते जाना। देखो पहली चीज़ मैंने आपको जो मेन एक और छोटा सा मेथड बताया कि जब मैं ट्रैवल करूंगा स्ट्रिंग पे, मैं ये चाहता हूँ कि हमेशा पहले ये सॉल्व हो, ठीक है, क्योंकि देखो पहले ये सॉल्व हुआ, फिर डिवीजन हुई, फिर मतलब आगे का हुआ, फिर मैंने प्रायोरिटी दी इनको। तो आपको ना यहाँ समझनी पड़ेगी, मैंने यहाँ पे कुछ लिख रहा हूँ प्रायोरिटी, ठीक है, मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ प्रायोरिटी, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट वर्ड है यहाँ पे। तो जो हमारी ज़्यादा प्रायोरिटी है ना वो पता है किसकी है, मल्टीप्लिकेशन स्लैश डिवीजन, ये दोनों की सेम है और इनकी प्रायोरिटी एडिशन और सब्ट्रैक्शन से ज़्यादा की है, ठीक है। अब इन्हीं में अगर मैं सेम प्रायोरिटी देखूं तो मैं लेफ्ट से लेकर राइट जाता हूं, और अगर मैं एडिशन और सब्ट्रैक्शन की बात करूं तो यहाँ पे भी मैं लेफ्ट से लेकर राइट ही जाता हूं, ध्यान रखना, हमने करके दिखा दिया मैंने आपको, ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट। अब अगर मैं देखूं एडिशन, तो अगर मैं बोलूं एडिशन, एडिशन के रिस्पेक्ट में सब्ट्रैक्शन सेम प्रायोरिटी पे है, मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन हायर प्रायोरिटी पे है, याद रखना। मल्टीप्लिकेशन के रिस्पेक्ट में कोई भी हायर प्रायोरिटी पे नहीं है, लेकिन डिवीजन सेम प्रायोरिटी पे है और ये दोनों लोअर पे है, एंड सो ऑन। प्रायोरिटी का गेम आपको समझ आ गया, ऑलरेडी समझा दिया था, लेकिन मैं बार बार इस पर एम्फेसाइज क्यों कर रहा हूँ अभी आप देखोगे। तो चलिए यार ट्रैवल करके देखते हैं स्ट्रिंग के अंदर। ऑब्वियसली स्ट्रिंग में ट्रैवल करूंगा मैं, और एक बार ट्रैवल करते ही उसके बाद मेरा आंसर आ जाएगा, आप ये समझना, stacks में कुछ ना कुछ करके। तो मैं पहले इधर आया, मैंने देखा क्या है, नंबर है। तो कुछ चीज़ें मैं यहाँ पे आपके सामने लिखता हूँ, कुछ चीज़ें मैं आपके सामने लिखता हूँ। अगर मेरा कैरेक्टर सी एच, ये कैरेक्टर सी एच है ना, सारे कैरेक्टर्स हैं, अगर मेरा कैरेक्टर यार कोई नंबर बन रहा है, मतलब उसकी आस्की वैल्यू देख देख के हम समझ सकते हैं जीरो से लेकर नाइन के बीच में आ रही है वो चीज़, ठीक है। अगर ऐसा सीन है तो मेरे को ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है, बिना सोचे समझे, वापस सुनना, बिना सोचे समझे मैं वैल्यू वाले स्टैक में उसको पुश कर दूंगा, ठीक है। पहला रूल ये है। दूसरा रूल बहुत इंपॉर्टेंट है यहाँ पे, अगर आपका जो कैरेक्टर है वो कोई ऑपरेटर है तो आप बिना सोचे समझे उसे ऑपरेटर के stacks में नहीं डालोगे, आप सोच समझ के उसके साथ कुछ करोगे फिर उसको stacks के अंदर डालोगे। और तीसरी चीज जो कि मैं एक काम करता हूं बीच में लिख लेता हूं, ठीक है, इसको हम तीसरी बना देंगे, ठीक है।
अगर आपके पास कैरेक्टर आपका कोई ऑपरेटर है तो आप सोच समझ के डालोगे उसे, मतलब कुछ ऑपरेशंस परफॉर्म करके ही, सोच समझ के कुछ काम करने के बाद ही उसको इंसर्ट करोगे इसमें, एकदम से नहीं करना। नंबर को बिना सोचे समझे वैल्यू में डाल देना। अब जो दूसरी चीज़ है, क्या है ये दूसरी चीज़? दूसरी चीज़ यहाँ पे है कि अगर स्टैक खाली है यार, मतलब ऑपरेटर का स्टैक, क्योंकि देखो ये अगर खाली हुआ इसमें तो हम वैसे भी डाल ही रहे हैं। अगर मेरा जो ऑपरेटर का साइज है वो ज़ीरो के बराबर है, एम्प्टी है मेरा ये स्टैक ऑपरेटर वाला, तो इस केस में आप यहाँ पे भी बिना सोचे समझे पुश कर दोगे। इस सिर्फ इस केस में याद रखना, सिर्फ इस केस में मैं पुश कर दूंगा। यहाँ पे मैं कैरेक्टर पुश नहीं करूंगा, उसका नंबर पुश करूंगा, याद रखना, ये मैंने लिख दिया है। तो चलिए यार आपको करके दिखाता हूँ कि वो जो ये सोच समझ के वाला प्रोसेस है ना, यही इंपॉर्टेंट है, इसी के नंबर है, ठीक है। मैं इधर आया नाइन, तो मैंने क्या देखा, ये नंबर है। अब कैसे चेक किया जाए कि कोई नाइन मेरा नंबर है? ये तो बेहद आसान चीज़ है यार, मैं साइड में कर ही दूंगा एक बारी में, लेकिन आपको क्या करना है, बस नाइन है जैसे, तो नाइन का सबसे पहले यार एस्काई वैल्यू निकालना है। ये नाइन एज कैरेक्टर है तो इसका एस्काई वैल्यू निकल जाएगा फिफ्टी सेवन होता है। फिर मैं बस चेक करूंगा कि फोर्टी एट से लेकर फिफ्टी सेवन तक अगर एस्काई वैल्यू है, इसका मतलब मेरे नंबर जीरो से लेकर नाइन है, और मैं लास्ट में फोर्टी एट को माइनस कर दूंगा। ये अभी दिखाऊंगा मैं, ये बच्चों की चीज़ें है। नाइन आया, नाइन पुश कर दिया, अभी के लिए बस देखो आगे बढ़ा, मैंने देखा माइनस है, माइनस तो एक ऑपरेशन है, मतलब ऑपरेंड है, ऑपरेटर है, सॉरी ऑपरेंड्स तो ये है। जब ये ऑपरेटर होता है तो मैं यहाँ सोच समझ के पुश करता हूँ, लेकिन स्टैक खाली है तो इसमें भी यहाँ ऐसे ही डाल दो। अब मैं आगे बढ़ा फाइव पे, नंबर है, बिना सोचे समझे डाल दो। फिर मैं आगे बढ़ा, ऑपरेशन है प्लस सोच समझ के डालना है, क्योंकि अब ऐसा भी नहीं है कि ये नंबर है ना, ऐसा भी नहीं है कि इसका साइज ज़ीरो है, नहीं। अब मुझे यार कुछ ना कुछ काम करना है, क्योंकि यहाँ पे मुझे क्या करना है, देखो यहाँ पे मैंने लिखा है सोच समझ के मैं इस प्लस को यहाँ डालूंगा। अब कैसे डालूंगा, यहाँ पे मुझे कुछ कुछ चीज़ें देखनी है, उसके लिए अगले पेज पे आते हैं एक बार, वो मैं आपको समझाता हूँ कि ऐसे सीन्स में, ऐसे सिनेरियो में आपको करना क्या है, वो आपको समझाता हूँ। इसको भी उठा लेते हैं, ये यार क्योंकि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाला है, इनफैक्ट इसको भी उठा लेते हैं। जो मैंने आपको प्रायोरिटी वाली बातें बताई है ना, वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। पेस्ट, ठीक है भाई, तो इसको यहाँ लिख देते हैं। अब देखना एक बात, मुझे यहाँ पे करना क्या है, मुझे यहाँ पे ये देखना है कि जब मैंने देखा ये प्लस है तो मैं एक चीज़ देखूंगा यार, स्टैक के टॉप पे क्या पड़ा है, ठीक है। मैं ये देखूंगा स्टैक यानी कि ऑपरेटर स्टैक के टॉप पे क्या पड़ा है। ध्यान देना इस बात का, अगर ये लास्ट वाली कंडीशन थी जो मैं एल्स में ले लूँगा, ठीक है, ये पहली दो कंडीशन है मेरी, ठीक है, और ये लास्ट वाली कंडीशन होगी, इसको मैं एल्स में ले लूँगा। अगर जो एल्स वाली लास्ट की कंडीशन है, यानी कि मेरा जो स्टैक का साइज़ है, ऑपरेटर का साइज़ अगर मेरा ऑफकोर्स ज़ीरो से बड़ा है, यानी कि इसमें कुछ ना कुछ पहले से है, तो मैं कुछ कुछ देखूंगा। मैं यहाँ पे देखूंगा कि अगर जो मेरे ऑपरेटर के पीक पे पड़ा है, अभी मैं सूडो कोड लिख रहा हूँ, प्रॉपर कोड नहीं लिख रहा, भावनाओं को समझना, जो मेरे पीक पे पड़ा है क्या उसकी प्रायोरिटी क्या उसकी प्रायोरिटी, बात समझना इसको, मेरे से बराबर या मुझसे ज़्यादा है? क्या उसकी प्रायोरिटी मेरे बराबर या मुझसे ज़्यादा है? अगर ऐसा है, ये देखो, अगर ऑपरेटर की पीक की जो प्रायोरिटी है, ठीक है, वो क्या है, मेरे बराबर, ग्रेटर देन इक्वल टू लिख लेता हूँ। अगर प्रायोरिटी जो पीक पे पड़ी है क्या वो ग्रेटर देन इक्वल टू है इसके जो हम इसमें इंसर्ट करना चाह रहे हैं, जो हमारा ये नंबर है कैरेट आई सी एच बोल देता हूँ मैं इसको, हर समय मैं कैरेक्टर जा रहा हूँ। अगर ऐसा है तो हमारा पहला काम क्या होगा, इस चीज को निपटाओ, ठीक है। अगर ऐसा है तो जो टॉप पे पड़ा है, टॉप पे जो पड़ा है उस काम को निपटा दो, ठीक है। एक सूडो कोड में ऐसे ही कुछ भी लिख रहा हूँ। निपटाने का क्या मतलब है, अभी मैं यहाँ प्लस पे हूँ। निपटाना हमेशा यार यहाँ पे क्या होता है कि यहाँ पे मेरी दो वैल्यूज पड़ी होगी और ये ऑब्वियस होगा, ऐसा नहीं हो सकता कि एक ये पड़ी है और यहाँ पे एक ऑपरेटर, ऐसा नहीं होगा। इसके ऊपर की दो वैल्यूज को उठाओ, जैसे इस केस में यही दो वैल्यूज है, इन दो वैल्यूज को बाहर निकाल लो, ठीक है। ऐसे ये देखो, पहले मैंने फाइव को निकाला, मैं इसको मार्क कर लूंगा value two, value two is equal to val dot pop, बाहर निकाल दिया। फिर मैं यहाँ पे वी वन नंबर रखता हूँ, इसमें मैं नाइन को भर देता हूँ, नाइन को भी मैं पॉप करके इसमें स्टोर कर देता हूँ एक बारी के लिए। ये मेरा काम है निपटाने वाला जो है यहाँ पे, ठीक है। फिर मैं क्या करूंगा, अपने इस ऑपरेशन को उठाऊंगा, ये तभी किया था जब ऐसा था मेरे पास, ये मैं समझाऊंगा आपको। फिर मैं इसको उठाऊंगा, ये मेरा क्या है माइनस, और मैं सिंपल क्या करूंगा, माइनस को भी उठा के कहीं रख लूंगा, या आप ये कह सकते हो। अब मैं इसको ऑपरेटर मान लेते हैं एक बारी के लिए, ये मेरा ऑपरेटर है या कोई भी हम नाम दे सकते हैं इसका। अब मैं यहाँ पे पुश कर दूंगा अपनी इस वैल्यू के अंदर v1 one minus we to, अगर यहाँ माइनस था तो यहाँ पे कोई भी ऑपरेशन है मैं वो पुश कर दूंगा, v1 operation v2, यानी कि इस केस में मैं 9 माइनस फाइव यहाँ पे डाल दूंगा, मतलब मैंने 4 डाल दिया। इसको कहते हैं निपटा दो। मैंने क्या किया, इन तीनों को सॉल्व करके यहाँ पे डाल दिया, खत्म। ये खाली भी हो गया बाय द वे, ठीक है। एंड फिर जब ये निपटाने वाला काम हो गया, ठीक है, जब ये काम हो गया तो आप क्या करो, जो भी ये था मेरे पास ऑपरेटर यानी कि, तो उसको पुश कर दो, ठीक है। अब करो यार इस स्टैक के अंदर op डॉट पुश, मतलब अब मैंने यहाँ पे ये प्लस पुश कर दिया, बहुत बढ़िया, ठीक है। तो आप समझ रहे होगे यार, अगर स्टैक खाली है बिना सोचे समझे पुश करो, अगर नंबर का स्टैक है बिना सोचे पुश करो, नंबर आया है। लेकिन अगर स्टैक में कुछ है तो प्रायोरिटी देखो, अगर अपने से बड़ी प्रायोरिटी का बंदा पहले ही हम हमसे नीचे बैठा है या हमसे सेम प्रायोरिटी वाला भी बैठा है तो वो पहले काम करके आएगा, ठीक है भाई। अब आगे देखते हैं, मेरा ये आगे बढ़ गया, आई जो है थ्री पे आ गया, थ्री क्या एक नंबर है, पुश कर दो सीधा। फिर हमारा ये आगे बढ़ गया, मल्टीप्लाई क्या है, मल्टीप्लाई एक ऑपरेटर है और स्टैक अभी खाली नहीं है, तो मैं ऐवे ही बिना सोचे समझे नहीं डाल सकता, तो मैं सोच विचार करूंगा, यहाँ पे देखूंगा क्या ऑपरेटर का साइज जीरो से बड़ा है पहले से, हाँ यार। क्या ऑपरेटर के जो पीक पे प्रायोरिटी है क्या जो प्रायोरिटी है इसकी, मतलब इसकी पीक पे जो पड़ी है प्लस की प्रायोरिटी क्या मल्टीप्लाई से ज्यादा या बराबर है? नहीं, कम है। तो मल्टीप्लाई बोलेगा अरे भाई हट जा तू भाई, तू तो मेरे से कम प्रायोरिटी पे है ना, तो तू पहले अपना काम नहीं निपटाएगा, मैं पुश हो जाऊंगा। तो डायरेक्टली यहाँ पे पुश कर देंगे हम मल्टीप्लाई, ये चीज़ ही नहीं चलेगी, ठीक है। ये इफ कंडीशन में थी ना, सीधा पुश, बहुत बेहतरीन। आगे बढ़ते हैं, मैं आ गया फोर पे। फोर क्या है, एक नंबर है, बिना सोचे समझे पुश। फिर मैं आगे आ गया, यहाँ पे आ गया डिवाइड पे। डिवाइड एक ऑपरेटर है, मैं देखूंगा क्या ऑपरेटर का स्टैक का साइज खाली है, नहीं, दो मेंबर है, तो मैं यहाँ पे आऊंगा, ये देखो जीरो से बड़ा है। क्या जो ऑपरेटर के पीक पे पड़ा है मल्टीप्लाई, जो मल्टीप्लाई है इसकी प्रायोरिटी क्या डिवाइड से ज्यादा है, क्या मल्टीप्लाई की प्रायोरिटी डिवाइड से ज्यादा या बराबर है? तो हम बोलेंगे हाँ बराबर है, ज्यादा तो नहीं है लेकिन बराबर है। मैंने कहा था ग्रेटर देन इक्वल टू के केस में भी अगर प्रायोरिटी सेम भी हो तो मैं पहले निपटाऊंगा मल्टीप्लिकेशन का काम। अगेन निपटाने से मेरा क्या मतलब है, यहाँ देखिए मैं सबसे पहले इसको पॉप आउट करूंगा यार, मैं दो चीज़ें बनाऊंगा, वैल्यू टू, वैल्यू टू के अंदर मैं ये पॉप करके डाल दूंगा क्योंकि एक बारी में हम एक ही एलिमेंट ले सकते हैं स्टैक में। फिर मैं यहाँ पे लिखूंगा वैल्यू वन, वैल्यू वन के अंदर मैं ये वाली वैल्यू उठा लूंगा थर्ड, ठीक है ये। एंड मैं क्या करूंगा, अगर यहाँ पे मल्टीप्लाई है तो बाहर निकालो एक बारी के लिए, वैल्यू वन इंटू वैल्यू टू। ध्यान देना यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट ऑर्डर जरूरी है, इसलिए मैं जो सबसे ऊपर था ना पहले उसको मैं वैल्यू टू कंसिडर कर रहा हूँ, समझना इस बात को बहुत जरूरी है। अब मैं यहाँ पे वैल्यू वन ऑपरेशन वैल्यू टू डालूंगा, तो वैल्यू वन है मेरी थ्री, फिर ऑपरेशन है मल्टीप्लाई, वैल्यू टू है फोर, थ्री इंटू फोर ट्वेल्व को यहाँ पे पुश कर दो, ठीक है, थ्री इंटू फोर ट्वेल्व को यहाँ पे पुश कर दो, ठीक है। ये निपटाने का काम है, मैंने निपटाने में कंसिडर कर रहा हूँ। फिर बाद में जो भी ये डिवाइड था अब डाल दो, काम हो गया डाल दो, बहुत बढ़िया, मल्टीप्लाई का हो चुका था काम, ठीक है भाई। आगे बढ़ते हैं, अब मैंने देखा सिक्स नंबर है, सोचो ही मत, पुश, खत्म। अब यार आप बोलोगे कि जो मेरा आंसर तो आया ही नहीं अभी तक, जो इसका आंसर था कैलकुलेट नहीं हुआ, अब हो जाएगा। अब हमें कोई भी मेहनत नहीं करनी। हम जो यहाँ पे तीन कंडीशन लेते थे ना कि नंबर है पुश कर दो, स्टैक खाली है पुश कर दो, वरना कुछ सोच समझ के यार प्रायोरिटी करो, ये सारी चीज़ें देखो, दिमाग लगाना पड़ता था। लेकिन अब हमें क्या करना है, जैसे ही मेरी स्ट्रिंग पूरी ट्रैवर्स हो गई, मतलब मैं आगे चले गया, ये पूरा का पूरा हो गया, अब मेरे पास दो स्टैक बचे हैं एट द एंड, तो मुझे कुछ भी नहीं करना है यार। अब देखो यहाँ पे तो लिटरली कुछ भी नहीं करना, ये तो सबसे आसान जिसको कहते हैं ना वो वाला काम होगा, ठीक है। जब हमारे पास ये वाला सीन आ जाता है कि मैंने पूरी स्ट्रिंग ट्रैवल कर ली, ट्रैवर्स कर ली, अब आपको बस देखना है कि जब तक वाइल मेरा जो वैल्यू वाला स्टैक है, तो वैल्यू का जो साइज है वो वन से बड़ा हो। अब मैं यहाँ पे जीरो से बड़ा इसलिए नहीं लिख रहा क्योंकि देखो नंबर्स कैलकुलेट होके एक बनते हैं, अगर आपने अभी तक नोटिस किया हो, हमेशा वैल्यू वाले स्टैक में से दो नंबर निकल के एक बन रहे थे, तो एट द एंड एक नंबर यहाँ पे रहेगा, वही हमारा आंसर होने वाला है यार, सिंपल सी बात है कितनी, राइट। तो जब तक ये नहीं होता तो मैं क्या करूंगा, मैं अपना काम करूंगा, मैं यहाँ पे सिर्फ काम लिख रहा हूँ।
और काम का सिर्फ एक ही मीनिंग है कि मैं हर बार सबसे पहले इसको उठाऊंगा, ये वैल्यू टू है मेरी, फिर मैं इसको उठाऊंगा, वैल्यू वन है ये मेरी, फिर मैं क्या करूंगा, ऑपरेटर को बीच में लगा दूंगा। ये तो सिंपल है, तीनों को उठा के ये जो एक्चुअली में आ रहा होगा ट्वेल्व डिवाइडेड बाय सिक्स, यानी कि टू है इस केस में, तो ये जो टू है इस टू को यहाँ पे वापस से पुश कर दूंगा। आई होप आप समझ रहे होंगे, ठीक है। फिर ये लूप खत्म हुआ, मैंने वापस से देखा, फिर इनका भी काम निपटाओ। अब हम क्या करेंगे, हम देखेंगे यार मैंने उठाया टू, मैंने उठाया फोर, वैल्यू वन, तो वैल्यू वन प्लस वैल्यू टू यानी कि सिक्स मैंने यहाँ पे पुश कर दी। अब मेरा स्टैक का साइज वन है तो लूप टूट जाएगा और एट द एंड आपको यही प्रिंट करना है, यही आपका आंसर है। सिक्स ही तो था मेरा आंसर, राइट, हम सब जानते हैं। तो चलिए यार इसका कोड करके देखते हैं ताकि आपको थोड़े थोड़े आइडिया लगते रहे, और मैं तीनों चीज़ें आपको वापस से यहाँ पे साथ ही साथ बताता रहूँगा ताकि आपको परेशानी ना हो। ये इंपॉर्टेंट कोड है, ठीक है, इसमें गलतियाँ होती है, मेरी भी होती थी। तो इधर आ जाते हैं यार, यहाँ पे लिखते हैं। सबसे पहले तो मेरे को यार दो stacks बनाने हैं। आप लिखो स्टैक इंटीजर, एक इंटीजर का स्टैक बनाओगे क्योंकि उसमें नंबर्स को डालोगे, ऑपरेटर्स का स्टैक हमारा कैरेक्टर का स्टैक होगा, तो वो शायद पहली बार बना के देखा दिखाऊंगा मैं आपको, नहीं बना चुका था बैलेंस ब्रैकेट में। तो यहाँ पे इसका नाम दे दो val is equal to new stack, यहाँ पे लिख दो न्यू स्टैक, एंड एक काम करो इसी की कॉपी पेस्ट कर लो एक बार यार, एंड यहाँ पे इसका नाम दे दो ओपी, ये हो जाएगा हमारा कैरेक्टर स्टैक। तो पूरा कैपिटल में कैरेक्टर लिखते हो, बन गए दो stacks खाली मैंने बना दिए। अब बस सिंपल आपको क्या करना है, जल्दी से एक बार फॉर लूप लगा के काम करते हैं। तो for int i is equal to zero, i less than S T R dot length, string पे ट्रवर्स करूंगा मैं सबसे पहले, ठीक है, ऐसा नहीं होता, ऐसा होता है, हाँ ठीक है, आई प्लस प्लस। सबसे पहले आप कैरेक्टर को निकाल के रख लो, ये हमेशा करते थे हम स्ट्रिंग के केस में, char C H is equal to S T R dot char at i, निकाल लिया कैरेक्टर। तो मैंने बोला था यार हमें तीन कंडीशंस देखनी है, क्या नंबर है या ऑपरेटर है, और उसके नीचे मैं वो वो देखता था निपटाने वाली जो चीज़ थी। बट सबसे पहले एक काम करते हैं, हम इसकी वैल्यू निकाल के देख लेते हैं, एस्काई वैल्यू, ठीक है। तो हम यहाँ पे लिख देते हैं int ASCII is equal to integer of this character, बहुत बढ़िया। अब मुझे यार एक बात पता होनी चाहिए कि नंबर मेरा कब होता है। अगर मेरा कैरेक्टर जीरो से लेकर नाइन है, वो एक डिजिट है। अब जीरो की जो एस्काई वैल्यू होती है, जीरो की एस्काई वैल्यू होती है यार मेरी 48, अगर आपको ना पता हो तो यार मैं बता देता हूँ। एंड हमारा जो नाइन है एज कैरेक्टर, मैं इसको एज कैरेक्टर बोलता हूँ तब आपको थोड़ा समझ आएगा। देखो zero as character and nine as character, इसकी जो हमारी वैल्यू होती है वो होती है 57, वो होती है हमारी 57, और बाकी सब इसके बीच में आते हैं। तो मैं सिंपली कह सकता हूँ कि अगर अगर मेरी एस्काई वैल्यू जो है वो ग्रेटर देन इक्वल टू 48 है, 48 है, एंड एंड जो एस्काई है वो लेस देन इक्वल टू 57 है, यानी कि वो जीरो से लेकर नाइन के बीच में है, तो डेफिनेटली जो मेरा कैरेक्टर है वो एक नंबर है। लेकिन ध्यान रखना, तो मैंने क्या बोला था, नंबर है तो मैं क्या बोलूंगा, वैल डॉट पुश अपना एक कैरेक्टर, गलत।
मेरे को तो यहाँ पे नंबर डालना है, तो आप बोलोगे ठीक है एस्काई, कोई एरर नहीं आएगा। ये भी गलत है। एक बात समझना, मान लेते हैं मेरा कैरेक्टर है नाइन, ठीक है, नाइन की एस्काई फिफ्टी सेवन होती है, तो क्या मैं फिफ्टी सेवन को पुश करूंगा? नहीं, मैं चाहता हूँ मैं नाइन को पुश करूँ। तो ये इसका भी बहुत ही ज़्यादा सिंपल जुगाड़ होता है। कभी भी आपको एज कैरेक्टर वो दे रखा हो और आपको उसको इंटीजर में कन्वर्ट करना है, तो आप बस एक काम करो, एस्काई माइनस फोर्टी एट लिख दो। इस बात को समझना यार बहुत इंपॉर्टेंट है, मैं वापस आपको बताता हूँ। मान लीजिए कि मेरा जो कैरेक्टर है, एक बारी के लिए मैं यहाँ पे मान रहा हूँ कि मेरा सी एच की वैल्यू ये बैठ रही है, मेरा कैरेक्टर है फाइव, मेरा कैरेक्टर है यहाँ पे फाइव। तो एक बात बताओ, मैंने पहले उसकी एस्काई वैल्यू निकाली, ठीक है, इंट करके, तो एस्काई वैल्यू कितनी निकल गई मेरी? एस्काई वैल्यू फाइव की मेरी होगी, जीरो की अगर फोर्टी एट है, फिर वन की हो जाएगी फोर्टी नाइन, ठीक है, मतलब पाँच ऐड कर दो ना सीधा फोर्टी एट के अंदर, तो फिफ्टी थ्री हो जाएगी इसकी। तो मैं नहीं चाहता ना कि ये नंबर भी फिफ्टी थ्री बने। अब समझना, यहाँ पे मैंने देखा क्या एस्काई फोर्टी एट और फिफ्टी सेवन से बीच में है, यस ट्रू। हमें पुश करना था फाइव एज नंबर, तो मैं इसमें से हमेशा फोर्टी एट माइनस कर दूंगा, जो भी नंबर आएगा फोर्टी एट माइनस कर दूंगा, ठीक है भाई। आई होप आपको ये चीज़ समझ आ गई, एक बार इसको हटा देते हैं, ठीक है। ये बहुत ही सिंपल सी बातें थी, इनफैक्ट ये भी बहुत सिंपल है, मैं हटा रहा हूँ, ये हम बहुत पहले बेसिक्स में पढ़ चुके हैं। तो मैंने ये पुश कर दिया, बहुत बढ़िया। अब दूसरी कंडीशन, एल्स इफ, या तो अगर मेरे ऑपरेटर का जो ये है क्या है हमारा, और ध्यान रखना एल्स इफ मेरा सिर्फ तब चलता है जब ये चीज़ नहीं चलती। तो अगर ये नहीं चला, इसका मतलब जो मेरा कैरेक्टर था वो एक नंबर नहीं था, वो एक ऑपरेटर था, दो ही चीज़ें। तो यहाँ पे हम आ गए एल्स इफ। अब हम देखेंगे क्या ऑपरेटर का जो साइज है वो ज़ीरो है क्या, क्या ऑपरेटर का जो साइज है वो ज़ीरो है क्या? अगर ऐसा है तो कुछ दिमाग नहीं लगाना हमें, आप लिख दो ऑपरेटर डॉट पुश कैरेक्टर, और यहाँ पे तो हम एज इट इज कैरेक्टर को पुश करेंगे ना, जो प्लस माइनस कुछ भी होगा एज इट इज डालेंगे, ठीक है भाई, बहुत बढ़िया। और एक काम करते हैं, थोड़ी सी लाइनें बचा देते हैं, लंबा कोड होने वाला है ना यार। जब एक ऐसा इफ एल्स की बात आती है तो हम ऐसे भी लिख सकते हैं। सिमिलरली छोटी सी कंडीशन है तो इसको हम यहाँ लिख देते हैं, ये देखो बहुत बढ़िया, ठीक है। अगर ये है तो वैल डॉट पुश, साइज जीरो है तो ये। अब तीसरी कंडीशन एल्स, एल्स का ये मतलब है कि आ, हमारा क्या कहते हैं जो कैरेक्टर था वो एक नंबर भी नहीं था, वो प्लस माइनस में से था और साइज भी जीरो नहीं है। ऐसे केस में मैंने आपको बोला था आप सबसे पहले अपना काम निपटाओगे, फिर जाके जो आपका कैरेक्टर आएगा ना उसको पुश करोगे। तो आप यहाँ पे क्या देखोगे, इसमें देखोगे कि अगर जो पहले से पड़ा है उसके टॉप पे यानी कि पीक पे, अगर ये जो पीक पे मेरा नंबर पड़ा है इसकी प्रायोरिटी बराबर या ज्यादा है, इसकी प्रायोरिटी बराबर या ज्यादा है हमारे कैरेक्टर से। अब इसकी प्रायोरिटी कैसे देखते हैं यार, उसके लिए आपको थोड़ी सी यहाँ पे दिमाग लगाना पड़ेगा। क्या आप यहाँ पे ये चीज़ देख सकते हो यार, क्या कि ऐसे लिखना, इफ में आप लिख दो अगर जो हमारा गिवन कैरेक्टर है अगर ऐसा है कि वो मेरा या तो प्लस है, ठीक है, या वो जो गिवन कैरेक्टर है वो मेरा माइनस के बराबर है, ये वो है जो मैं डालने वाला हूँ अभी कैरेक्टर, ठीक है। एंड यहाँ पे हम दूसरी कंडीशन ले लेते हैं, अगर देखो ऐसा है और यहाँ पे एंड एंड भी लिख लेते हैं साथ में, या तो इसी के साथ लिख लेते हैं या फिर ठीक है, इसी के अंदर कंडीशन डाल देंगे। अब देखो वापस से, अगर मेरा कैरेक्टर ये है और अब यहाँ पे देखो अगर जो स्टैक के पीक पे पड़ा है, ठीक है, अगर जो स्टैक नहीं ऑपरेटर के मेरे पीक पे पड़ा है, अगर वो वैल्यू भी, मैंने क्या बोला था, अगर बराबर या ज्यादा हो कोई भी नंबर आ रहा है तो पहले मेरा काम निपटेगा। लेकिन आप एक बात बताओ, अगर मेरा कैरेक्टर ही ये क्या है, प्लस माइनस है, तो जो भी स्टैक में पहले से पड़ा होगा वो चारों में से कोई एक होगा, प्लस माइनस मल्टीप्लाई डिवाइड। तो प्लस और माइनस के साथ तो अगर मैं एक बात बताऊं आपको, सारी चीजें या तो उनके बराबर है या उनसे ज्यादा ही है ना, ठीक है। तो मेरे को इनफैक्ट ये लिखने की जरूरत नहीं है कि क्या ये पहले से माइनस है या मल्टीप्लाई है, कुछ भी नहीं है। हमेशा जब मेरा ऊपर का कैरेक्टर ये आ रहा हो ना, तो पहले मैं अपना काम निपटाऊंगा पहले वाला। बहुत बढ़िया, ठीक है। तो यहाँ पे मेरे को लिखना है वर्क। अब इस काम में वो करना क्या था, बड़े ध्यान से समझना, इस काम में मेरे को करना क्या है। सबसे पहले मैं निकालूंगा int v two is equal to val dot pop. मैं अपने वैल्यू वाले स्टैक में से दो एलिमेंट्स को निकालता हूं, ऑपरेटर में से एक एलिमेंट को, फिर उनका ऑपरेशन करके वापस से पुश करता हूं। तो v two is equal to val dot pop, फिर मैं लिखूंगा int v one is equal to again val dot pop, ठीक है, लिख दिया। फिर अब मेरे को यहाँ पे क्या करना है, सिंपल मेरे को देखना है कि भाई अगर जो ऑपरेटर के पीक पे पड़ा है, अगर जो ऑपरेटर के पीक पे पड़ा है उसकी वैल्यू अगर है मेरी, चार कंडीशंस हो सकती है यहाँ पे, प्लस माइनस मल्टीप्लाई डिवाइड, चारों को देख लेते हैं। अगर वो मेरा पहले से यहाँ पे क्या है यार, माइनस मेरा पहले से पड़ा है, तो आपको क्या करना है, आपको वैल्यू के अंदर अब पुश करना है। दो तो निकाल चुका हूं ना, आप वैल्यू में पुश कर दो क्या, v one minus v two, ठीक है। एल्स if लिख लेते हैं सब में, देखो एक दो तीन चार। अगर वो मेरा जो ऊपर से पहले से पड़ा है प्लस है तो ये काम कर दो, ठीक है। अगर जो पहले से पड़ा है वो मल्टीप्लाई है तो ये काम करके रिटर्न कर दो, ठीक है। और अगर जो पहले से पड़ा है वो डिवाइड है तो यार ये काम करके दे दो। वेरी वेरी सिंपल। जब ये काम कर दिया तो एक और काम करना था, मैंने आपको बोला था वैल्यू वाले स्टैक में से दो चीज़ें हटा दी है मैंने, ये भी हटानी ज़रूरी थी, मैंने अभी तक हटाई नहीं है, पहले से ही देख लिया। तो मैं क्या करूँगा, ऑपरेटर में से पॉप कर दूंगा अपना जो भी ये नंबर था, ठीक है, यही वाला, इन चारों में से कोई एक होगा, ठीक है भाई, बहुत बढ़िया। एंड बाद में लास्टली लास्ट काम मेरा क्या रहेगा यहाँ पे, ऑपरेटर डॉट पुश कैरेक्टर। मैंने आपको ये बोला था ना कि अगर मेरा कैरेक्टर ये है तो पहले अपना वर्क करो फिर बाद में पुश करो। यहाँ पे इनफैक्ट लिख देता हूँ, अब मैंने पुश किया, ठीक है, पहले अपना वर्क निपटाया, पहले थोड़ा, फिर पुश किया, ठीक है भाई, बहुत बढ़िया। लेकिन अगर मैंने यहाँ पे क्या बोला कि ये कैरेक्टर जो ऊपर से आ रहा था मेरे पास, अगर वो प्लस माइनस हुआ तो मैं ये काम कर रहा हूँ। अगर ऐसा हुआ कि जो ऊपर का मेरा कैरेक्टर है वही यार मेरा या तो मल्टीप्लाई हो या फिर वो कैरेक्टर मेरा क्या हो यार यहाँ पे डिवाइड हो, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पे दिखाता हूँ, वापस आ जाते हैं एक बार। जब मैं इधर आया था, ठीक है, एक बार इस कोड को पूरा कर लेते हैं ना फटाफट, वापस से आपको दिखाता हूँ, कॉपी, और ठीक है, ये देखो यहाँ पे मैं पेस्ट करके दिखाता हूँ, ये ले लेते हैं फटाफट, एक बार स्टैक के ऑपरेशंस करके दिखाते हैं। ये वैल्यू है, ये मेरा ओपी है, तो मैंने नाइन यहाँ पे पुश कर दिया, माइनस यहाँ पे पुश कर दिया, फाइव यहाँ पे पुश कर दिया। अब जब प्लस आया, जब कैरेक्टर, ये कैरेक्टर है सारे, ठीक है, जब ये कैरेक्टर मेरा प्लस हो गया, जब ये कैरेक्टर मेरा प्लस हो गया तो मैंने पहले काम निपटाया, तो मैंने नाइन माइनस फाइव फोर यहाँ पे लिखा, इसको उड़ा दिया एंड फिर अपने कैरेक्टर को प्लस कर दिया। ये तो आप समझ गए हो, ठीक है। अब हम आए थ्री पे, थ्री मैंने यहाँ डाल दिया, फिर मैं आया मल्टीप्लाई पे। अब जब मैं मल्टीप्लाई पे हूँ, यानी कि वो कैरेक्टर की वैल्यू अगर मल्टीप्लाई है, तो मल्टीप्लाई पे जब भी हूँ तो मैं नीचे क्या देखूंगा यार, जो चीज है अगर मेरे या मेरे से बराबर की प्रायोरिटी पे है तो तो मैं काम करूंगा, लेकिन अगर मेरे या मेरे बराबर की प्रायोरिटी पे नहीं है तो मैं काम करूंगा ही नहीं। जैसे यहाँ पे सिर्फ प्लस है तो मैं इसको डायरेक्टली पुश कर दूंगा, ठीक है। अब हम इधर आ गए फोर पे, फोर यहाँ डाल दिया। फिर मैंने देखा डिवाइड, अब डिवाइड से बराबर प्रायोरिटी का है तो मैं काम करूंगा, ठीक है। तो इधर आ जाते हैं, अगर ऊपर की चीज मल्टीप्लाई या डिवाइड है तो यहाँ पे मैं क्या देखूंगा, यहाँ पे मैं ऐसी कुछ चीजें देखने वाला हूँ, ठीक है। यहाँ पे तो आप हमेशा काम करोगे वर्क, जब प्लस माइनस था तो हमेशा ही वर्क कर रहे थे, क्योंकि मैंने आपको समझाया था प्रायोरिटी कम मतलब बराबर या ज़्यादा ही होगी, लेकिन मल्टीप्लिकेशन के केस में कम भी हो सकती है। तो यहाँ पे बस मैं चेक करूंगा क्या जो स्टैक के, क्या जो ऑपरेटर वाले स्टैक के पीक पे पड़ा है, क्या जो पीक पे पड़ा है या तो वो ये है क्या वो पहले से भी मल्टीप्लाई है एक, ठीक है, या वो कोई पहले से क्या कहते हैं डिवाइड है, OP dot peek equal to equal to, या तो पहले से डिवाइड है। अगर ऐसा है तो मैं वर्क करूंगा पहले, ठीक है, ठीक, तो मैं अपना काम निपटाऊंगा, फिर मैं लास्ट में पुश करूंगा। पहले मैंने वर्क कर दिया, फिर मैं लास्ट में उस क्या कहते हैं कैरेक्टर को अपना पुश करूंगा। लेकिन अगर ऐसा नहीं है तो एल्स के केस में आप डायरेक्टली क्या कर सकते हो यार, डायरेक्टली अपने इस स्टैक के अंदर पुश कर दो अपना कैरेक्टर, दैट्स इट। अब एक बार वर्क देख लेते हैं, वर्क क्या है। वर्क तो वही है, वर्क यही था, इसको उठा लो। इनफैक्ट वर्क में तो कोई दिक्कत ही नहीं है, कॉपी पेस्ट, ठीक है यार, ये भी बिल्कुल सेम कैरेक्टर तो मेरे को पुश करना ही है, ठीक है, कोई फर्क नहीं है। ये देखो जब हमारा क्या कहते हैं पीक अगर ये है, पीक ये है, तो सिंपल मैं देख सकता हूँ। लेकिन हाँ एक चीज़, अब क्योंकि यहाँ पे मैंने एक कंडीशन लगा दी, ऊपर कोई कंडीशन नहीं थी, और कंडीशन में मुझे दे रखा है कि मल्टीप्लाई या डिवाइड ही है, तो ऑफकोर्स ये दोनों तो आएंगे ही नहीं ना कभी, तो मैं इनको हटा भी सकता हूँ, इनकी ज़रूरत ही नहीं होगी, ठीक है। लिखने से कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, लेकिन इनको हटा देते हैं, ठीक है भाई, बहुत बढ़िया, काम वाम कर लिया, सब कुछ हो गया, आगे बढ़ते हैं। ये हमारी थर्ड कंडीशन थी, देखो इसलिए मैं कह रहा था बड़ा बड़ा कोड बनेगा मेरा। पहले बन गया इफ एल्स इफ एल्स. अब इसके बाद मेरा पूरा लूप ट्रैवर्स हो जाएगा, लेकिन मेरा लास्ट जो काम था वो क्या था उसको देखते हैं एक बार। इधर आ जाते हैं येलो पे, ठीक है, इधर जब मेरा फॉर लूप फिनिश हो गया तो अब मेरे को अपना वैल्यू वाला स्टैक, वैल्यू का जो स्टैक है वो एम्प्टी भी करना है, इसका साइज वन बनाना है, इनफैक्ट इसका साइज मुझे वन बनाना है क्योंकि ताकि सारा काम हो जाए। तो मैं बस एक चीज लिखूंगा वाइल, जब तक मेरे वैल्यू का साइज वन से बड़ा है तो कुछ ना कुछ काम करते रहो। काम कौन सा करना है, अगेन आप पहले ये उठाओगे क्या, int v two is equal to val dot pop, ठीक है। फिर आप लिखोगे int value one is equal to val dot pop, निकाल दिए दो एलिमेंट्स, बहुत बढ़िया। अब आप चार कंडीशन देखोगे कि कुछ भी हो सकता है, ठीक है। तो चारों कंडीशन देखोगे, ये वाली उठा लेते हैं, ये देखो कॉपी पेस्ट, कि भाई अगर ऐसा सीन है, ऊपर माइनस पड़ा है ऑपरेटर के, तो वैल में ये डाल दो, ये डाल दो, ये डाल दो, ये डाल दो, एंड ऑफ कोर्स ये काम करने के बाद इन चारों में से कोई एक काम होगा तो आप ऑपरेटर में से पॉप भी करना है आपको, ठीक है। बस आपको यहाँ पे ये करना है, ऑपरेटर में आप कुछ पुश नहीं करोगे, आप दोनों में से चीज़ें खाली कर जा, करते जा रहे हो और कुछ नहीं कर रहे। ये जैसे ही हो गया, एट द एंड स्टैक का साइज वन हो जाएगा, तो आप लास्ट में प्रिंट करा सकते हो स्टैक का साइज। यहाँ पे लिख दो अपने वैल डॉट पीक नंबर का स्टैक का साइज। एक बार रन करते हैं कोड को, आंसर देखते हैं, हमारा सिक्स आना चाहिए अगर मैंने कुछ ऐसा लिखा है तो। रन करते हैं, आंसर इज सिक्स, बहुत बढ़िया। जैसे आप कुछ और चेंज कर लेते हैं, नाइन की जगह अगर मैंने एट लिखा होता तो आंसर क्या आता, ये देखो three into five four twelve, twelve divide by six two, फिर यहाँ पे टू आ गया, फिर पहले एट माइनस फाइव थ्री हो जाएगा, थ्री प्लस टू फाइव आना चाहिए आंसर मेरा, ठीक है। तो चलिए देखते हैं, तो आप देख सकते हैं फाइव। तो ये कोड बिल्कुल सही काम कर रहा है एंड ये बिल्कुल परफेक्ट है। एक बार यार प्लीज रिवाइंड करके थोड़ा सा इसको समझना कि मैंने प्रोसेस समझाया कैसे है, ठीक है। अब थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, इसी क्वेश्चन को थोड़ा और मॉडिफाई कर देते हैं, थोड़ा और बेहतरीन बना देते हैं, ठीक है। इधर लिखते हैं इसी क्वेश्चन को यार, यहाँ आ जाते हैं, Evaluation ही कर रहे थे इनफैक्ट हम infix की यहाँ पे अभी तक। तो अगर मैं लिखूँ वापस से, मान लीजिए मेरा स्ट्रिंग है, मेरा स्ट्रिंग है कुछ ऐसा नाइन माइनस फाइव, ठीक है, फिर आ गया यार प्लस थ्री, फिर आ गया यार मेरा इंटू फोर, फिर मेरा यहाँ पे आ गया यार डिवाइडेड बाय सिक्स, ठीक है, ये स्ट्रिंग दे रखी है। अब अगर इसमें एक और चेंज होता कि यहाँ पे ब्रैकेट लगा होता, ब्रैकेट्स कितने मर्जी हो सकते हैं और राउंड ब्रैकेट होंगे पैरेंथेसिस, तो यार इसकी तो वैल्यू बदल जाएगी ना पूरी यार। पहले अलग आंसर आ रहा था, पहले इसका आंसर सिक्स आ रहा था, अब देखना गलत आंसर आएगा। हमेशा मेरा अब जो प्रायोरिटी है ना वो थोड़ी और बढ़ जाएगी। प्रायोरिटी नंबर वन होती है ब्रैकेट, ठीक है, यहाँ पे ऐसे लिख देता हूँ, प्रायोरिटी नंबर वन होती है ये वाले ब्रैकेट जो होते हैं। प्रायोरिटी नंबर टू होता है हमारा division multiplication, priority number three होता है एडिशन सब्ट्रैक्शन। लेकिन यहाँ पे बस छोटा सा काम होगा मेरा, क्योंकि जो ब्रैकेट है वो तो सुप्रीम प्रायोरिटी पे है, मतलब ब्रैकेट के अंदर जो भी है वो सबसे पहले सॉल्व होगा। जैसे अगर मान लो मेरे को इसका आंसर निकालना होता तो मैं पहले ब्रैकेट को निपटाऊं, चाहे बाद में कुछ भी दे रखा हो, पहले ब्रैकेट को निपटाऊंगा। ब्रैकेट के अंदर हो सकता है सिर्फ एक चीज ना हो, फाइव प्लस थ्री ना हो, हो सकता है ब्रैकेट के अंदर ही पूरा का पूरा nine into eight divide by ये सारी चीजें हो, तो पहले मैं उसको निपटाऊंगा, ठीक है भाई। फाइव प्लस थ्री एट आ गया, फिर यहाँ पे लिखो into four divided by six. अब मैं क्या करूंगा, एट इंटू फोर करूंगा पहले, यानी कि कितना हो गया यार थर्टी टू डिवाइडेड बाय सिक्स। फिर मैं क्या करूंगा, नाइन माइनस थर्टी टू और सिक्स को डिवाइड करूंगा, अब ये आ जाएगा फाइव इंटीजर में, तो एट द एंड मेरे को आंसर मिल जाएगा फोर। आई होप आप समझ रहे होंगे। लेकिन डिवाइड मतलब ब्रैकेट के केस में क्या करना है, सबसे पहले एल्गोरिथम समझा देता हूँ। जो हमारा कोड है उसमें छोटा सा चेंज करना है। अगेन मैं दो stacks ही बनाऊंगा, कोई डिफरेंस नहीं है।
कुछ कुछ चेंजेस है बस। ये मेरा वैल्यू का स्टैक है, ये मेरा ऑपरेटर का स्टैक है। अगेन मैं वही काम करूंगा, अगर मुझे अगर मुझे नंबर मिल रहा है पुश कर दो, ठीक है। फिर मैं इधर आया, ऑपरेटर मिल रहा है, स्टैक खाली है, चाहे कुछ भी हो, पुश कर दो। यहाँ पे एक और कंडीशन क्या लग जाएगी, बड़े ध्यान से सुनना, कि अगर अब जैसे मैं इधर आ गया ब्रैकेट पे, ठीक है, मेरा ये वाला काम तो हो गया, नाइन माइनस, अब फाइव, मैं इस पे आ गया ब्रैकेट पे, ब्रैकेट एक कैरेक्टर है अलग से, समझना, नाइन एक कैरेक्टर है, ये एक कैरेक्टर है, ये एक कैरेक्टर है, ये कैरेक्टर है, ये कैरेक्टर है, ये ये एक कैरेक्टर है, फिर ये भी एक कैरेक्टर है, फोर एक कैरेक्टर है, डिवाइड है, सिक्स एक कैरेक्टर है। तो एक और कंडीशन यार यहाँ पे आ जाएगी कि भाई साहब अगर, मतलब उसी के अंदर ऐड हो जाएगी, या तो देखो अगर मेरा स्टैक खाली है, मैंने क्या बोला था, ऑपरेटर का स्टैक अगर खाली हो, सेकंड कंडीशन में मैंने ये, अगर ऑपरेटर का स्टैक खाली हो, यहाँ पे मैं एक और कंडीशन लगा दूंगा, और और या फिर मेरा जो ऊपर कैरेक्टर है ना वो मेरा है ओपनिंग ब्रैकेट, तो इन दोनों ही केसेस में बिना सोचे समझे पुश कर दो। बस एक ये केस ऐड कर दिया इसमें और और के साथ, ठीक है। या तो खाली होता था तो बिना सोचे करता था, खाली नहीं होता था तो कुछ निपटाता था, लेकिन अगर ओपनिंग ब्रैकेट आ रहा है ना कहीं पे भी, बिना सोचे समझे पुश। बहुत बढ़िया, तो यहाँ पे मैंने डाल दिया। अब मैं आ गया इधर फाइव पे, फाइव क्या है नंबर, बिना सोचे समझे पुश। फिर मैं आ गया इधर प्लस, सोच समझ के पुश करना पड़ेगा मेरे को प्लस के अंदर। यहाँ पे बट एक ध्यान देना है मेरे को, क्या मैं क्या बोलता था कि अगर प्लस अगर प्लस प्लस में ये होता था कि मैं पहले का काम इनफैक्ट निपटाता था हमेशा, प्लस और माइनस जब मिल रहा है और स्टैक खाली नहीं है, तो जैसे अगर ये नहीं होता तो मैं पहले ये निपटा के आता। लेकिन यहाँ पे एक एक्सेप्शन होगा ऑफकोर्स, अगर प्लस मेरे को मिल रहा है ना तो मैं पहले ये वाला काम निपटाऊंगा, लेकिन अगर यहाँ पे मुझे ओपनिंग ब्रैकेट दिख रहा है तो मैं ऐसे ही पुश कर दूंगा। ये एक और कंडीशन लगने वाली है, बड़े ध्यान से सुनना, ठीक है। अगर टॉप पे भी ओपनिंग ब्रैकेट पड़ा है तो भी मैं सीधा पुश कर दूंगा, ठीक है। तो उसको भी यहीं पे डाल देंगे इनफैक्ट उस चीज को कि जस्ट अगर टॉप पे मेरा ओपनिंग ब्रैकेट पड़ा है पुश। बहुत बढ़िया, तो मैंने क्या किया, यहाँ पे प्लस को पुश कर दिया, समझना। फिर आ गया थ्री, थ्री को तो बिना सोचे समझे डालना है। फिर आ गया क्लोजिंग ब्रैकेट। क्लोजिंग ब्रैकेट का पता है क्या रूल है, जैसे ही आपको दिखता है ना क्लोजिंग ब्रैकेट, तो आप क्या करोगे, जब तक आपको ओपनिंग ब्रैकेट नहीं दिख जाता पीक पे, आप काम को निपटाते रहोगे। मतलब मैंने क्या किया, मैंने थ्री को निकाला वैल्यू टू, मैंने फाइव को निकाला वैल्यू वन, मैंने इसको टॉप को निकाला प्लस थ्री, ये बन रहा है मेरा आठ, यहाँ पे डाल दिया आठ। फिर मैंने देखा क्या टॉप पे ये पड़ा है, पड़ा है तो रुक जाओ, रुक गए, फिर ये निकाल दो, निकाल दिया, ठीक है, ये निकाल दिया। एंड ये पुश नहीं करना, ठीक है, ये पुश नहीं करना होता। आगे बढ़ो, मैं आ गया मल्टीप्लाई पे, तो मल्टीप्लाई पे हूँ, मल्टीप्लाई की प्रायोरिटी माइनस से ज़्यादा होती है एज इट इज। फिर मैं आ गया फोर पे बिना सोचे समझे, फिर आ गया मैं डिवाइड पे, डिवाइड की प्रायोरिटी बराबर होती है तो काम करो, एट इंटू फोर यहाँ डाल दो थर्टी टू।
ऑफ कोर्स इसको निकालो एंड डिवाइड को यहाँ डाल दो। अब नंबर आ गया सिक्स, बिना सोचे समझे डाल दिया, खत्म हो गया मेरा स्टैक। एंड इसके बाद आपको वही सेम काम करना है जो वाइल वाला था ना, उसमें तो कोई एक्सेप्शन है ही नहीं, क्योंकि एट द एंड जब मैं एंड तक आ जाऊंगा ना तो यहाँ पे कोई भी ओपनिंग क्लोजिंग ब्रैकेट पड़ा नहीं होगा, ठीक है। तो चलिए आ जाते हैं, मैं आपसे कहना क्या चाहता हूँ उस पर आते हैं थोड़ा सा, ठीक है। कि जैसे यहाँ पे मेरा था नाइन लिखते हैं, एक बार रन करते हैं कोड को, सिक्स आएगा ना आंसर। अब कुछ चेंज होगा आंसर। अगर मान लीजिए एक्चुअली में हमारा कुछ ऐसा सीन होता कि जो फाइव इंटू थ्री है उस पर मैं ब्रैकेट लगा देता, तो सॉल्व कैसे होती चीज़ें, सोचते हैं एक बार। फाइव प्लस थ्री हो गया एट, ठीक है। तो ये कुछ ऐसा बन रहा है एक बारी के लिए कि भाई नाइन माइनस एट आ गया मेरा, फिर आ गया मल्टीप्लाइड बाय फोर, फिर आ गया डिवाइडेड बाय सिक्स। तो इसके बाद मैं क्या करूँगा, फिर मैं ये एट इंटू फोर करूँगा, तो इसको एक बार हटा देते हैं, ये हो जाएगा मेरा क्या बत्तीस। फिर मैं क्या करूँगा, thirty two divide by six करूँगा तो फाइव, तो एट द एंड आंसर मेरे को नाइन माइनस फाइव कितना मिल जाएगा, फोर। तो मेरा फोर आना चाहिए इंस्टेड ऑफ सिक्स, क्योंकि मैंने एक ब्रैकेट लगा दिया। चलिए देखते हैं ब्रैकेट से क्या करना है, कैसे करना है। अगेन सेम चीज़ रहेगी, कोड बिल्कुल सेम है, मैंने एस्का ही निकाल दिया, यहाँ तक बिल्कुल सेम है, नंबर है पुश कर दो। अब यहाँ देखना एल्स इफ, ठीक है, इसमें कुछ चेंजेस आएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे अगर मेरा ऑपरेटर का साइज जीरो है पुश कर दो, या फिर एक आध और चीज़ है, दो चीज़ें है प्रिसाइजली मैं बोलूंगा, या फिर अगर मेरे क्या बोलते हैं यहाँ पे जो कैरेक्टर था वही मेरा ओपनिंग ब्रैकेट है यार, इसने बोला कि मैं ओपनिंग ब्रैकेट हूँ, तो भी पुश कर देना है, सोचना ही नहीं है, OP dot push C H. या फिर अगर मेरा जो स्टैक के पीक पे पड़ा है, ठीक है, अगर ऑपरेटर के सॉरी पीक पे मेरा पहले से सबसे ऊपर की बात कर रहा हूँ और मैं अगर पीक पे ही पड़ा है एक ओपनिंग ब्रैकेट, ठीक है, तो भी जो भी चीज आ रही है उसे पुश कर दो ऑपरेटर को। ये भी मैंने देखा, ये जरूरी था। ये तीसरा केस था जो मैंने अभी देखा, जैसे ऊपर मेरा प्लस था, यहाँ पे अगर एक ओपनिंग पड़ा है और कुछ नहीं है, डालते रहो, ठीक है, सीधा डाल दो, तो कोई दिक्कत नहीं है, ये काम हो गया। अब बात करते हैं इसकी यार, एल्स में हम क्या करेंगे यार यहाँ पे, ठीक है, एल्स, तो एल्स में मैंने क्या देखा यार कि अगर मेरे ये वाले ऑपरेटर आ रहे थे यानी कि प्लस माइनस, तो मैं प्रायोरिटी वाले गेम खेल रहा था, तो ये सारी चीजें बिल्कुल ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, इनके साथ मैं ऐसे ही करते रहूंगा। तो यहाँ पे यार ये देखो, अगर मेरे पास पहले से यार प्लस माइनस है तो मैं वही वाले काम करने वाला हूँ यार कि ये जो भी मैंने एल्स इफ कंडीशन पे देखा था सारी चीजें ठीक थी, लेकिन मैं ना यहाँ पे एक और कंडीशन लगाने वाला हूँ। क्या लगाऊंगा, बड़े ध्यान से सुनना यार। एक तो ये जो एल्स है ना, ये पता है मेरा क्या देख रहा है, ये ये देख रहा है कि कहीं ऐसा भी तो हो सकता है कि इस एल्स कंडीशन के अंदर देखो ओपनिंग ब्रैकेट का मैंने देख लिया, नंबर्स का मैंने देख लिया, अब बचे मेरे पास प्लस माइनस डिवाइड मल्टीप्लाई और क्लोजिंग ब्रैकेट। क्लोजिंग ब्रैकेट की भी मेरे को कंडीशन लगानी पड़ेगी ना यार, तो एक काम करते हैं, क्लोजिंग ब्रैकेट की कंडीशन इस एल्स से पहले लगा देते हैं, ठीक है। यहाँ पे एक और चीज लिख लेते हैं, एल्स इफ अगर जो ऊपर कैरेक्टर पड़ा है, अगर जो ऊपर कैरेक्टर पड़ा है C H equal to equal to, अगर वो हो रहा है क्लोजिंग ब्रैकेट, और ध्यान रखना इसमें मेरे को स्टैक खाली भरा चेक नहीं करना, कुछ ना कुछ हमेशा होगा। अगर क्लोजिंग आ रहा है तो ओपनिंग पहले आया होगा, ठीक है। तो मुझे क्या करना है, वाइल, बड़े ध्यान से समझना, जब तक अपने ऑपरेटर स्टैक के पीक पे ये नहीं आ जाता not equal to an opening bracket, तो आप काम करते रहो, हटाते रहो चीजों को, हटाते रहो, काम करते रहो, हटाते रहो, काम करते रहो, तब तक आपको क्या करना है यार, वर्क करना है, सिंपल, जब तक ये पीक पे ये नहीं आ जाता। तो वर्क में मेरा क्या होता है, वही सेम काम होता है यार, कुछ सोचना ही नहीं है, ठीक है। इनफैक्ट उठाते हैं ना, वर्क हमेशा हमारा सेम ही रहता है यूजुअली, ठीक है। ये रहा वर्क, हमेशा हमारा ये रहेगा, ये लो, मतलब वैल्यू टू ली मैंने, वैल्यू वन ली, जो भी मेरा आ रहा है ऑपरेटर, हो सकता है कुछ भी हो, मुझे नहीं पता, प्लस माइनस मल्टीप्लाई डिवाइड, वो सारी चीज़ें करके आ जाओ, ऑपरेटर के उससे हटा दो, ठीक है, बहुत बढ़िया। अब जब मैंने वर्क कर लिया, वर्क मेरे को करते जाना है, फिर जब ओपनिंग ब्रैकेट आ गया फाइनली सारी चीज़ें होके, तो आप क्या करो, पॉप कर दो, उस ओपनिंग ब्रैकेट को भी हटा दो, ठीक है। तो ओ पी डॉट पॉप, इसका क्लियर मीनिंग एक ही है कि मैंने ओपनिंग ब्रैकेट, मैंने यहाँ से ये, ये जो ये है यार, ये हटा दिया एंड बाकी की चीज़ें सारी सॉल्व कर दी, बहुत बढ़िया। एंड फाइनली क्या हमें पुश करना है क्लोजिंग ब्रैकेट? नहीं, कुछ नहीं करना, कुछ करना ही नहीं, आगे बढ़ो सीधा। तो अब एक बार देखते हैं इस क्वेश्चन को सॉल्व करके देखते हैं। आई होप जो मैंने आंसर लिखा था वही आना चाहिए। वापस से देखते हैं एक बार, आंसर कुछ ऐसा आना चाहिए यार, कॉपी पेस्ट, सबसे पहले फाइव फाइव प्लस थ्री सॉल्व होगा यानी कि एट, फिर एट इंटू फोर सॉल्व होगा यानी कि थर्टी टू, फिर ये सॉल्व होगा यानी कि फाइव, फिर ये सॉल्व होगा यानी कि फोर, ठीक है। फोर आंसर आना चाहिए इंस्टेड ऑफ सिक्स, पहले सिक्स आ रहा था अगर ब्रैकेट नहीं थे तो, ठीक है। तो देखते हैं रन करके, तो आप देख सकते हो फोर, बिल्कुल सही है। तो अगेन यार मैंने यार ज़्यादा चेंजेस यहाँ पे नहीं किए है, बस चेंज ये है कि जो ये साइज खाली था तो भी मैं बिना सोचे समझे पुश करता था। अब मैं ये देखूंगा अगर कैरेक्टर के टॉप पे ही, मतलब मेरा कैरेक्टर जो डलने वाला है ओपनिंग ब्रैकेट है, बिना सोचे समझे पुश कर दो, और अगर टॉप पे मेरा ओपनिंग ब्रैकेट पड़ा है तो भी जो नंबर है वो भी बिना सोचे समझे पुश कर दो, ठीक है। फिर अब बस यहाँ एल्स if में मैंने एक कंडीशन लगा दी कि अगर क्लोजिंग ब्रैकेट है तो पहले सारा काम निपटाओ, ओपनिंग ब्रैकेट को भी उड़ा दो, ठीक है। फिर बाद में हमने ये जो ये तो सेम है, इसमें तो कोई चेंजेस किए ही नहीं है, ठीक है भाई। अब आगे बढ़ते हैं यार, अपना अगला क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। मतलब infix Evaluation हमने देख ली, अब हम पढ़ने वाले हैं prefix के बारे में, postfix के बारे में, और कैसे ये सारी चीज़ें करनी है उनके बारे में। तो यार infix expressions के बारे में हमने पढ़ लिया और हमने इवैल्यूएट भी करके देख लिया कि यार ह्यूमन रीडेबल चीज़ जो infix होती है वो करते कैसे, ठीक है, यूजिंग टू stacks. अब आज जो हम बात करने वाले हैं अगले दो expressions के बारे में ना, इनका नाम है prefix और postfix, प्री और पोस्ट। अब एक्चुअली में होता क्या है, प्री इन पोस्ट। अगर आपने यार मेरी रिकर्जन की वीडियो देखी है, मैंने सी प्रोग्रामिंग में पढ़ाई थी, इनफैक्ट अगर मुझसे नहीं पढ़ा, रिकर्जन आपने तमीज़ से पढ़ रखा है, तो रिकर्जन के अंदर ना एक ट्री होता है जिसका नाम होता है यूलर्स टू ट्री, ठीक है। यहाँ पे लिखता हूँ, ऐसे कुछ करके कुछ चीज़ होती थी, यूलर्स टूर ट्री। तो इसके अंदर भी मैंने आपको प्री इन पोस्ट ऐसा वाला एक क्वेश्चन सॉल्व करवाया था, ठीक है। नहीं किया तो आप सी प्रोग्रामिंग में रिकर्जन की वीडियो देख सकते हो, बहुत बेहतरीन तरीके से वो चीज़ समझाई गई थी, ठीक है। अब prefix पता है क्या होता है? मान लीजिए मेरे पास एक एक्सप्रेशन है ए प्लस बी, तो ये क्या है? ये मेरा infix expression है जो नॉर्मल है। ए प्लस बी मेरा infix है। अब यहाँ पे ए और बी आर आपके नंबर्स ही है, ठीक है। यहाँ पे लिख देता हूँ where A comma B belongs to यहाँ पे जीरो से लेकर या जीरो वन टू से लेकर नाइन, वो मैंने बस लिखा यहाँ पे ए बी है। तो अगर infix कभी भी कुछ ऐसा हो कि भाई वैल्यू वन, इनफैक्ट मैं वैल्यू वन लिख लेता हूँ यहाँ पे, या ए बी लिख लेते हैं, ये मेरी फर्स्ट वैल्यू है, प्लस मतलब एक ऑपरेशन आया बीच में, प्लस की भी जरूरत नहीं है, first value operation second value. कभी भी ऐसा सीन हो, इसको अगर आपको बात करनी है prefix, तो prefix क्या होता है बड़े ध्यान से समझना, आपको रटने की भी जरूरत नहीं है, बट prefix का मतलब होता है पहले आपका ऑपरेशन आएगा फिर वैल्यू वन वैल्यू टू। मतलब अगर मेरे को इसको prefix में कन्वर्ट करना हो तो प्लस ए बी, ये इसका prefix conversion है। और अगर मेरे को postfix में कन्वर्ट करना हो तो postfix यार कुछ ऐसा होता है कि मैं सबसे पहले वैल्यू वन लिखूंगा, फिर वैल्यू टू लिखूंगा और फिर यहाँ पे लिखूंगा लास्ट में बिल्कुल अपना ऑपरेशन। बहुत बढ़िया, ठीक है, यहाँ पे लिख देते हैं ए बी प्लस, सही, राइट। अभी हम बात करते हैं prefix की। अब यार ये तो आप बोलोगे यार बहुत सिंपल नहीं है, मतलब हमेशा मेरे को पहले ऑपरेशन को रखना है फिर वैल्यू वन फिर वैल्यू टू, ये इतना सिंपल नहीं है जैसा आपको लग रहा है। एक बार बात करते हैं कि एक्सप्रेशन को मैं लाके दिखाता हूँ आपके सामने, और थोड़ा सा आपको फिर कठिन लगेगा वो कि यार ये काम क्या हो रखा है मेरा, जिसकी हम तब से बात कर रहे थे ना इस एक्सप्रेशन की, क्या था ये नाइन माइनस फाइव, इसी को उठा के इसी पे काम करते हैं थोड़ा। तो ये मेरा एक्सप्रेशन है, मान लीजिए अगर ये गिवन एक्सप्रेशन जो infix में है, जो ह्यूमन रीडेबल है, जो मुझे समझ आ रहा है, अगर मेरे को इसको prefix में कन्वर्ट करना है तो हम पता है यहाँ पे क्या काम करेंगे। देखो जो हम infix की कैलकुलेशन के लिए करते थे ना, Evaluation के लिए, काइंड ऑफ वही काम करना है हमें टेक्निकली स्पीकिंग। मतलब सबसे पहले हम देखेंगे मल्टीप्लाई डिवाइड दिख रहा है, यही तो होता था उसमें भी इंटरनली, मैंने देखा थ्री इंटू फोर, तो ये क्या है, यहाँ पे मैं मार्क कर देता हूँ three into four, this is nothing but value one operation value two. अब मैं इसको रिप्लेस कर दूंगा किससे, operation value one value two से। समझ आ गया, ठीक है भाई, रख लेते हैं यहाँ पे। तो ये कुछ ऐसा बन रहा है नाइन माइनस फाइव, सब कुछ एज इट इज रखो, बट यहाँ पे लिख दो मल्टीप्लाई थ्री फोर। अब आप सोच रहे हो कि यार इस बात का कोई सेंस तो बन ही नहीं रहा है कि प्लस है मल्टीप्लाई है, मैं जानता हूँ सेंस नहीं बन रहा, बट ये आपको काफ़ी कुछ सिखा के जाएगी ये prefix वाली चीज़, बाद में काम आती है ट्रीज के अंदर। ठीक है भाई, तो ये तो सॉर्ट हो गया अपना। अब यहाँ पे हम लिख लेते हैं वापस से डिवाइड बाय सिक्स। अब ध्यान रखना ये जो सॉर्ट हुआ है ना, ये अपने आप में एक एक्सप्रेशन है। बेसिकली ये समझ लो कि थ्री इंटू फोर जो ट्वेल्व होता था ना, फिर ट्वेल्व डिवाइड बाय सिक्स होता था, ट्वेल्व की जगह बस ये कुछ कन्वर्ट होके कुछ और बन गया है, आप ये मान लीजिए एक बार के लिए। ठीक है भाई, सही समझ गया यार मैं, ये इंटू है, थ्री फोर है, ये एक चीज़ है अपने आप में। अब मुझे क्या करना है, मुझे समझ आ रहा है ये वैल्यू वन है, ऑपरेशन वैल्यू टू, तो इसको किस में चेंज करना है मुझे, ऑपरेशन वैल्यू वन वैल्यू टू, यानी कि नेक्स्ट स्टेप कुछ ऐसा होगा, नाइन माइनस फाइव को एज इट इज रखो, प्लस एज इट इज रखो, इसको थोड़ा स्विच कर दो, पहले अपना ऑपरेशन लाओ ऑपरेटर, फिर वैल्यू वन लाओ जो कि ये पूरी है, फिर अपनी वैल्यू टू लाओ जो कि सिक्स है। अब अपने आप में खुद से ये जो चीज़ है ये एक चीज़ बन गई है, मतलब कि ये एक वैल्यू बन गई है। आप इसको वैल्यू वन वैल्यू टू वाला वैल्यू समझो, इसको हम वैल्यू स्टैक के अंदर डालेंगे। ठीक है, यहाँ पे दो ही स्टैक बनाने हैं मेरे को यहाँ पे भी, बहुत बढ़िया। अब मैं देखता हूँ कि यार एक नम वैल्यू है मेरे पास, value operation value operation value, ये पूरी वैल्यू है, डिवाइड अब ऑपरेशन नहीं बचा। तो मैं देखूंगा यार कि ये दोनों चीज़ें हैं मेरे पास, दो ऑपरेशन, तो मैं लेफ्ट से लेकर राइट तक जाऊंगा ऑब्वियसली। ठीक है, तो मैं इसको सॉल्व करूंगा, ये वाली चीज़ ये बची है अभी, तो इसको जब मैं सॉल्व करूंगा तो कुछ ऐसा बन जाएगा, पहले वैल्यू मतलब ऑपरेशन वैल्यू वन वैल्यू टू, और ये अपने आप में एक चीज़ बन गई, प्लस यहाँ पे ये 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 ऐसे करके ये अपने आप में एक चीज़ है। तो वैल्यू प्लस वैल्यू यानी कि प्लस वैल्यू वैल्यू, तो यहाँ पे पहले प्लस लिया आओ, फिर अपना पहला एक्सप्रेशन लिखो, फिर अपना दूसरा एक्सप्रेशन लिखो। यार आई होप आपको ये चीज़ समझ आ रही है। ये मतलब मैं मान रहा हूँ कि ये इलॉजिकल है, टेक्निकली स्पीकिंग ये बहुत इलॉजिकल लग रहा है कभी भी प्लस माइनस, लेकिन ये इंपॉर्टेंट है अंडरस्टैंडिंग के पर्सपेक्टिव से बाद में जाके। ठीक है, तो आप बस जो मैं कह रहा हूँ उन स्टेप्स को फॉलो करो, यहाँ पे समझो, इसको समझने की कोशिश मत करो, बस जो स्टेप्स है स्टेप्स को समझने की कोशिश करो। ठीक है भाई, तो ये मेरा यार फाइनल आंसर आ गया। अब जब ये एक सिंगल वैल्यू बन गई ना at the end value stack में, तो मुझे ये रिटर्न करना है, आप ये समझ लीजिए। ठीक है, मेरे को ये रिटर्न करना है। तो ठीक है यार, इस क्वेश्चन को फटाफट सॉल्व करते हैं stacks की मदद से, और ये बिल्कुल सिमिलर रहने वाला है हमारे पुराने stacks की तरह। इनफैक्ट ये तो हद से ज़्यादा आसान रहने वाला है, आपको मैं समझाता हूँ मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। तो यहाँ आ जाते हैं, मैं अगेन दो stacks बनाने वाला हूँ यहाँ पे, पहला स्टैक और दूसरा स्टैक। एक स्टैक का नाम मैं अभी भी वैल्यू रखूँगा और इस स्टैक का नाम मैं अभी भी ऑपरेटर ही रखूँगा। ओनली डिफरेंस बीइंग, अब जो मेरा वैल्यू का स्टैक है उसमें मैं इंटीजर स्टोर नहीं करूंगा। मैं आपको समझाता हूं ऐसा क्यों, मतलब वो नंबर्स आएंगे यहाँ पे, लेकिन यहाँ पे जो स्टोरिंग का टाइप होगा स्टैक ऑफ कैरेक्टर या स्टैक ऑफ कैरेक्टर भी नहीं रखूंगा, यहाँ पे मैं स्टैक ऑफ स्ट्रिंग रखने वाला हूँ। आप समझना मैं ऐसा क्यों कर रहा हूँ, अभी बताता हूँ। सबसे पहले अपना एक्सप्रेशन ले आते हैं पूरा का पूरा, इसको उठा लिया हमने। इनफैक्ट ये वाला लाते हैं ना, ये जो ब्रैकेट वाला था, क्योंकि अब हम ब्रैकेट का भी इस्तेमाल करेंगे और हम जानते हैं क्या होता है उसमें। ठीक है भाई, उठा लेते हैं, रख देते हैं, सही है भाई।
अब मैं पूरी स्ट्रिंग में ट्रैवल करूंगा। सबसे पहले मैं इधर आया, नाइन क्या है, नंबर है। चेक मेरे को जरूर करना है कि ये नंबर है या फिर नहीं है, ठीक है, चेक करना है। फिर मैं क्या करूंगा, इस नाइन को अगर नंबर है तो यहाँ पे पुश कर दूंगा, लेकिन एज अ वैल्यू पुश नहीं करूंगा, एज अ स्ट्रिंग पुश करूंगा, ठीक है। समझाता हूं क्यों। यहाँ नाइन आ गया, मैं आगे आया, मैंने देखा माइनस, माइनस क्या है, ऑपरेटर है, लेकिन स्टैक तो खाली है, तो बिना सोचे समझे माइनस डाल दो, बहुत बढ़िया। फिर मैं आ गया इधर opening bracket, again opening bracket के केस में बिना सोचे समझे मैं यहाँ पे डाल दूंगा, सेम एल्गोरिथम लगेगा ऑलमोस्ट, डाल दिया। फिर मैंने देखा यार यहाँ पे तो फाइव है, नंबर है, वैल्यू में डालो ना यार, सोच क्यों रहे हो। फिर मैंने देखा प्लस है, तो यहाँ पे मैंने पर ऊपर देखा ओपनिंग ब्रैकेट पड़ा है, तो बिना सोचे समझे डालना है, समझना इस बात को। वैसे देखते हैं हम, लेकिन अगर ओपनिंग ब्रैकेट ऊपर है, यहाँ पे प्लस है, डाल दो यार, डाल दिया, बहुत बढ़िया। यहाँ पे देखा थ्री नंबर है, डाल दिया। फिर मैं आया यहाँ पे, क्या है यार ये, ये एक क्लोजिंग ब्रैकेट है। क्लोजिंग ब्रैकेट यार मुझसे ये कहता था कि जब तक आपको ओपनिंग ब्रैकेट नहीं दिख जाता, काम करो, निपटाने वाला काम करो। यहां से दो वैल्यू उठाओ, यहां से एक उठाओ, मर्ज करके एक चीज बनाओ। लेकिन बस यहाँ पे एक डिफरेंस क्या आ जाएगा कि जैसे ही मैंने देखा क्लोजिंग ब्रैकेट है, अरे अरे तो काम करो। काम कैसे करना है गौर से देखना। यहां मैं सेलेक्ट करूंगा इसको, यहां मैं सेलेक्ट करूंगा इसको, वही सेम काम है, लेकिन द ओनली डिफरेंस बीइंग मैंने दो चीजें यहां से पॉप की बिल्कुल, और ऐसे ही पॉप करूंगा जैसे पहले करता था कि वैल्यू टू को थ्री बनाऊंगा और वैल्यू वन को मैं पॉप करके फाइव बनाऊंगा, नो डिफरेंस, सब कुछ same. The only difference being, अब मैं क्या करूंगा, मैं एक और कैरेक्टर बना दूंगा जिसका नाम सी रख दो या कुछ भी रख दो यार, ठीक है, एक्स रख दो, जिसके अंदर मैं इसका पीक डालूंगा, यानी कि प्लस डाल दिया यार, एक्स में मैंने प्लस डाल दिया, बहुत बढ़िया, उड़ा दिया यहां से भी। अब बस मैं ये नहीं करने वाला कि v1 one plus we to, ना, अब मुझे क्या करना है यार, मुझे करना है x यानी कि प्लस we one क्या है थ्री, वी टू क्या है फाइव। मेरे को ऐड वैड नहीं करना, मेरे को स्ट्रिंग के अंदर अपेंड करना है। मतलब मैं एक एम्प्टी स्ट्रिंग बनाऊंगा, पहले उसमें ये डालूंगा, फिर उसमें वैल्यू वन डालूंगा, फिर उसमें वैल्यू टू डालूंगा। वैल्यू वन ये है, वैल्यू टू ये है, बहुत ही बढ़िया। तो मैंने देखा, मैंने ये तीन चीज़ें निकाली तो मेरे को ऐसा कुछ समझ आ रहा है, plus five three plus fifty three नाम की एक स्ट्रिंग इसके अंदर डाली है। स्ट्रिंग ये एक नंबर नहीं है, ना ही ये कैरेक्टर है, तो आपको मेक श्योर करना है यहाँ पे आप स्ट्रिंग को डालोगे। बहुत सही, ठीक है भाई। अब आ जाते हैं यार इधर। तो एक और बात, जैसे ही मेरा मैंने देख लिया कि अब टॉप पे ये पड़ा है तो मैं इसको भी उड़ा दूंगा, और हमारे क्लोजिंग ब्रैकेट का भी जो काम है वो खत्म हो गया, ठीक है। अब मैंने देखा मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई क्या है, ऑपरेटर। ऑपरेटर क्या ऐसे ही पुश हो जाएगा यहाँ पे? नहीं, हाँ हो जाएगा, नहीं नहीं, क्यों? मैं यहाँ पे ये देखूंगा अगर ऑपरेटर है ना तो ऐसे ही पुश तो नहीं करूंगा, मैं देखूंगा स्टैक का पीक क्या है। मैंने देखा माइनस है, माइनस की जो औकात है, माइनस का जो प्रेसिडेंस है, माइनस का जो लेवल है वो मल्टीप्लाई से कम होता है, तो मैं इसको पुश कर दूंगा, ठीक है भाई। फिर मैंने देखा फोर पुश, फिर मैंने देखा डिवाइड, जब मैं ऑपरेटर पे आता हूँ, मैं इधर आता हूँ, मैंने देखा यहाँ पे तो मल्टीप्लाई है, ये तो सेम प्रेसिडेंस का है, ये तो सेम लेवल का है, सेम हायरार्की का है, तो एक काम करो, काम निपटा दो। काम कैसे निपटाएंगे अभी देखते हैं। अब अगेन मैं एक काम करूंगा, मैं वैल्यू टू निकालूंगा, वैल्यू वन निकालूंगा, अपना कैरेक्टर निकालूंगा, यानी कि ऑपरेटर, यहाँ पे मैं ओ लिख देता हूँ इसकी जगह। ऑपरेटर के अंदर मैं इसको पॉप करके ये लगा दिया, ठीक है भाई। वैल्यू टू में मैंने क्या डाल दिया, वैल्यू टू के अंदर मैंने फोर डाली, एक स्ट्रिंग है, इंटीजर में नहीं बनाऊंगा, ध्यान से सुनना। फिर प्लस फाइव थ्री एक स्ट्रिंग है, ये मेरा होगा वैल्यू वन। अब मुझे लिखना कैसा है, मेरे को इस फॉर्मेट में लिखना है, वैल्यू वन ऑपरेटर वैल्यू टू, एक नई स्ट्रिंग बनानी है, फिर उसको अपेंड कर देना है, उसको पुश कर देना है। वैल्यू वन क्या है, फोर है यार, वैल्यू टू क्या है, प्लस फाइव थ्री, और ऑपरेटर क्या है, सॉरी ये तो आपका नॉर्मल एक्सप्रेशन होता है ना, ये तो नॉर्मल है, आपको इसकी जगह आपको ये लिखना था ऑपरेटर वैल्यू वन वैल्यू टू। तो ऑपरेटर क्या है, स्टार है, तो स्टार को लिख दिया। वैल्यू वन क्या है, प्लस फिफ्टी थ्री है, वैल्यू टू क्या है, फोर है, लिख दिया यार। तो ये चीज़ बन गई मेरी कुल मिला के, ठीक है। इसको हटा देते हैं एक बार। अब आ जाते हैं हम इधर, हम इधर थे कहीं, कहाँ थे, यहाँ पे थे। डिवाइड का भी काम हो गया था हमारा, हाँ बिल्कुल हो गया था, ठीक है। हाँ डिवाइड को डालना था क्योंकि हमने मल्टीप्लाई का सारा काम कर दिया, अब एट द एंड डिवाइड को पुश कर दिया, ठीक है भाई। अब हम इधर आए, सिक्स, सिक्स क्या है यार, वैल्यू है, यहाँ डाल दिया। अब पूरा का पूरा ये खत्म हो गया मेरा। तो अगेन जब मेरा खत्म हो जाता था स्टैक, तो मैं अपना वर्क करूंगा। वर्क क्या होता है यार, again this is value two, बाहर निकालो जब तक स्टैक की वैल्यू वो नहीं हो जाती, स्टैक का साइज वन। फिर मैं sorry this is value two, this is value two, फिर वैल्यू वन में मैं ये डालूंगा, ये बड़ी सी चीज़, ये पूरी वैल्यू समझो इसको एक बारी के लिए, और अपने ऑपरेटर के अंदर मैं डालूंगा ये क्या है यार, ये डिवाइड है। अब मैं अगेन किस फॉर्मेट में लिखूंगा, ऑपरेटर वैल्यू वन वैल्यू टू, याद रखना। ऑपरेटर क्या है यार, यहाँ पे मेरा, यहाँ पे मेरा ऑपरेटर है डिवाइड, तो डिवाइड लिखा। वैल्यू वन क्या है, मल्टीप्लाई प्लस फाइव थर्टी फोर, और यहाँ पे लिख दिया सिक्स, बहुत बढ़िया, हो गया डन, खत्म। अब अभी तक ये खाली ही नहीं है, अभी तक साइज बड़ा है वन से, वापस से काम निपटाओ। अब मैं वापस से उठाऊंगा वैल्यू टू के अंदर डाल दूंगा ये सारी चीज़ डाल दी। फिर मैं वापस से यार वैल्यू वन के अंदर उठाऊंगा यार ये सारी चीज़ डाल दी, नाइन हो गया। मैं ऑपरेटर के अंदर उठाऊंगा ये वाली चीज़ माइनस, एंड मैं अगेन इस फॉर्मेट में लिखूंगा operator value one value two which is prefix. Postfix में का मैं आपको होमवर्क दे दूंगा आई बिलीव, क्योंकि सेम सा ही क्वेश्चन है बिल्कुल, ठीक है। तो अगेन मैंने ऑपरेटर लिखा, ऑपरेटर क्या है, माइनस है। वैल्यू वन इस केस में मेरा क्या है यार, वैल्यू वन मेरा नाइन है, वैल्यू टू क्या है मेरा यार, divide multiply plus five three four six. I hope यार ये चीज़ आपको समझ आ गई होगी। जब ये यहाँ का साइज वन बचा है इसको प्रिंट करा दो। तो चलिए यार फटाफट इसका कोड लिखते हैं और देखते हैं कि हम सही कर रहे हैं या फिर गलत कर रहे हैं, ठीक है। सेम कोड यार मैं यहाँ पे टेपने वाला हूँ ऑलमोस्ट, ठीक है। बार बार हम वापस से पूरे के पूरे कोड्स तो लिखने नहीं वाले क्योंकि चीज़ें सेम है। तो यहाँ पे हमारा क्वेश्चन क्या बनेगा यार, infix हमें गिवन होगा, हमें infix to prefix निकालना है, डॉट Java, एक नई फाइल बना दी मैंने, ठीक है। तो इधर वापस आ जाते हैं एक बार infix में यार। infix के अंदर एक चीज़ को कॉपी कर लेते हैं अपनी स्ट्रिंग को, इनफैक्ट इस कोड को कॉपी कर लेते हैं पूरा, उठा लिया क्योंकि ये मेरे को रखना ही है एट द एंड, ठीक है। कुछ कुछ चेंजेस करने होंगे इसमें, अच्छे खासे चेंजेस, ठीक है। यहाँ पे मैं लिखता हूँ P S V M and यहाँ पे आ गया मेरा कोड, बहुत बढ़िया। तो कोड के अंदर देखो ये जो हमें एडिशनल स्ट्रिंग दे रखी है, ठीक है, इसका नाम हम एस टी आर की जगह आई बिलीव हम इसका नाम रख देते हैं infix, ठीक है, इसका हम नाम रख देते हैं infix, और मुझे कुछ ना कुछ स्ट्रिंग दे रखी होगी गिवन। फिर मैं दो स्टैक बनाऊंगा, लेकिन इस बार जो ये वाला स्टैक है ना मेरा पहला, ये स्ट्रिंग वाला होगा, और हो सकता है यस आप सोचोगे स्ट्रिंग तो अपने आप में एक data structure की तरह है, एरे की तरह है, तो यस इसमें भी डाल सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है इसमें, ठीक है भाई। स्ट्रिंग बिल्डर भी डाल सकते हो आप, वो थोड़ा ज़्यादा एफिशिएंट रहेगा। एनीवेज कैरेक्टर ओपी लिख दिया। अब एस टी आर की जगह आप infix लिख दो एक तो हर जगह, ठीक है, infix, क्योंकि मैंने नाम बदल दिया है। और मैं अगेन सेम काम करूंगा, मैं सेम काम ये करने वाला हूँ, मैं पूरा देखो ट्रैवल करना ही है आई से लेकर लेंथ माइनस वन तक, ठीक है भाई, बहुत सही। अब मेरे को यहाँ पे क्या क्या चीज़ें चेंजेस करने हैं वो देखना आप। ये एरर क्यों आ रहा है छोटा सा, चलिए इस एरर को रेक्टिफाई करते हैं पहले तो। अच्छा हाँ, एरर तो इसलिए आ रहा है ना कि वो वैल्यू ही अलग है। एनीवेज तो यहाँ देखते हैं सबसे पहले हम क्या निकालेंगे यार, character C H is equal to infix dot caret I, that is true, ठीक है। अब मैंने क्या किया, एस्काई को बना दिया उसकी एस्काई वैल्यू, क्योंकि मेरे को चेक तो करना है। अब मैं चेक करूंगा क्या जीरो से नाइन के बीच में है, अगर ऐसा है तो मेरे को पुश क्या करना है, बड़े ध्यान से देखना। मुझे एक स्ट्रिंग पुश करनी होगी, क्यों? क्योंकि वैल्यू मेरा एक स्ट्रिंग डेटा टाइप का है, तो मुझे एक स्ट्रिंग पुश करनी है। तो मैं जो भी मेरा कैरेक्टर आ रहा है, जैसे इधर आओ, जब मैं यहाँ नाइन पे था और मैं नाइन को पुश कर रहा था यहाँ पे, पहले मैंने चेक किया क्या ये नंबर है तो यहाँ पुश करूंगा, नंबर नहीं है तो यहाँ पुश करूंगा। लेकिन यहाँ पे मेरे को नाइन एज इंटीजर पुश नहीं करना, मेरे को क्या पुश करना है, मैंने बस चेक कर लिया क्या उसकी एस्काई वैल्यू लाई करती है नहीं करती है। फिर जो वो कैरेक्टर है ना उसको एज इट इज स्ट्रिंग बना के कर दो। अब स्ट्रिंग कैसे बनाया जाता है ये देखिए यार, काफ़ी ज़्यादा सिंपल है। आप यहाँ पे हरदम एक चीज़ ये बना सकते हो, क्या एस्काई निकाल ली ना मैंने, तो यहाँ पे आप सिंपल ये डालोगे, इसको हटाओ। अगर मेरा ऐसा सीन हो रहा है कि मेरा नंबर है, मेरा जो कैरेक्टर है वो एक्चुअली जीरो से लेकर नाइन में है, यहाँ लिख देता हूँ जीरो से लेकर नाइन वाला सीन हो रहा है मेरा, ठीक है। ये हट जाना यार, इसका ये क्यों आ गया हमारा, तो यहाँ देखिए यार ये है जीरो से लेकर जीरो टू नाइन, सही, बहुत सही। अब मेरा नंबर आ गया जब, तो मैं क्या करूंगा, जो मेरा कैरेक्टर सी एस था मैं उसको एक बार स्ट्रिंग में बना दूंगा। अब मेरे को टाइप कास्ट करने की जरूरत नहीं है, आप सिंपली एक नई स्ट्रिंग डिक्लेयर करो, स्ट्रिंग एस नाम दे दो, string S is equal to, आप यहाँ पे सिंपल एक बात लिखो, एम्प्टी स्ट्रिंग, ये लिखना जरूरी होता है, सीधा कैरेक्टर में टाइप कास्ट नहीं हो जाएगा। फिर यहाँ पे अपना कैरेक्टर लिख दो, बात खत्म। एंड फिर क्या करो, वैल्यू के अंदर अपने स्टैक में पुश कर दो इस स्ट्रिंग को। तो ये चेंजेस आपको करने होंगे, ठीक है। तो ये भी डन हो गया, आगे बढ़ते हैं, ये तो सिंपल है। अब यहाँ पे मैं देखता हूँ अगर साइज जीरो है, जो ऊपर कैरेक्टर पड़ा है ओपनिंग ब्रैकेट है, या अगर सॉरी कैरेक्टर जो आ रहा है वो ओपनिंग ब्रैकेट है, या फिर स्टैक के जो ऊपर पड़ा है वो ओपनिंग ब्रैकेट है, तो मैं सीधा पुश कर दूंगा और यहाँ पे कोई चेंजेस मेरे को नहीं करने। अब दिक्कत आती है एल्स इफ में, अगर कैरेक्टर ऊपर वाला है क्लोजिंग ब्रैकेट है जो आ रहा है ऊपर से, तो मुझे क्या करना है, मुझे जब तक ओपनिंग ब्रैकेट वो नहीं हो जाता, क्या कहते हैं, जब तक मेरा स्टैक का पीक ओपनिंग ब्रैकेट नहीं हो जाता तो मैं काम करते रहूंगा। तो देखो सेम मैं वर्क करूंगा, लेकिन वर्क में यहाँ पे इशू क्या आएगा, ये इंट वी टू नहीं उठाऊंगा मैं, स्ट्रिंग वी टू उठाऊंगा, स्ट्रिंग, ये जो वैल्यू है इस बार स्ट्रिंग में होगी, ठीक है, और यहाँ पे भी स्ट्रिंग होगी, ठीक है, स्ट्रिंग वी वन होगी, ठीक है। अब मैं ये सारी चीज़ें ऑफकोर्स देखने वाला हूँ, ये मैं ऐसे नहीं देखूंगा माइनस है या प्लस है, क्योंकि मेरे को उनका कुछ देखना ही नहीं है, मुझे कैलकुलेट तो करना ही नहीं है, मुझे बस एक काम करना है। देखो ये बात समझो मेरी, ये मुझे मैं कैलकुलेट कर रहा हूँ, मुझे कैलकुलेट करना ही नहीं है, ठीक है। तो इसको बाहर हटा देते हैं। मुझे हमेशा चाहिए कि जो मेरा ऑपरेटर है, इनफैक्ट ऑपरेटर को भी निकाल लेते हैं ऐसे में, यहाँ पे लिख लेते हैं कैर ऑपरेटर, ऑपरेटर का नाम ओ दे देते हैं, कैर ओ, जो मैं O V one V two कह रहा था ना आपको, ये देखिए तीनों चीज़ें निकाल दी, पॉप कर दी सीधा। अब मेरे को सिंपल एक स्ट्रिंग बनानी है और वो फिर अपने वैल्यू के अंदर डालनी है, और स्ट्रिंग इतनी आसान है बनानी, ये देखो आप लिखो स्ट्रिंग, इसका नाम दे दो कुछ और, टी दे दो, स्ट्रिंग टी या कुछ भी दे दो। स्ट्रिंग टी होगी मेरी O V one V two. तो क्योंकि ये पहले वाली चीज़ें वी टू और वी वन अपने आप में स्ट्रिंग है, तो मैं सिंपल पता है क्या लिख सकता हूँ, string T is equal to, यहाँ पे लिख दो यार अपना O plus V one plus V two. And of course Java के अंदर ये कैलकुलेट हो सकता है। कैसे? Java देखेगा कि यार ये तो कैरेक्टर है, तुम इसको स्ट्रिंग में डालने की कोशिश कर रहे हो ना, Java पहले इसको कैलकुलेट करेगा, वो देखेगा कि यार ये कैरेक्टर है, ये तो यार स्ट्रिंग है, ठीक है, मिला के स्ट्रिंग बन गया। फिर आगे ये है अपेंड ये कर दो, ठीक है, बहुत बढ़िया। एंड जैसे ये हो गया तो आप लिखोगे वैल डॉट पुश स्ट्रिंग, बहुत बढ़िया, ये हमारा वर्क है। अब जब तक ये होता रहता है चलता रहेगा, फिर मैं लास्ट में ये हटा दूंगा अगेन, सब कुछ सही है हमारा। अब एल्स पे आ जाते हैं, जब वो प्रायोरिटी वाली मेरी चीज़ें हो रही थी, एक बात बताओ, प्रायोरिटी वाली चीज़ें तो होगी, लेकिन अगेन इश्यूज क्या आएंगे यहाँ पे, यही जो मेरा वर्क है ना यार, वर्क बहुत ज़्यादा सिंपल है। वर्क के अंदर again same to same copy paste करते हैं चीज़ें, वर्क में हमेशा यही होगा। जो ये चार पांच चीज़ें लिखी है ना मैंने, ये देखो V two V one, irrespective मेरा मल्टीप्लाई है प्लस प्लस है क्या है, प्रायोरिटी लगेगी उनकी, ठीक है, प्रायोरिटी तो हम लगा रहे थे, लेकिन कुछ कैलकुलेशंस नहीं करनी। तो कंट्रोल सी, यहाँ पे आ जाते हैं, यहाँ पे लिख लेते हैं ये सारी चीज़ें, वी सारा मैं वर्क कर लूँगा पहले, वर्क मेरा ऐसे हो रहा है इस बार, और again O P dot push C, सब कुछ सही है। एंड इनफैक्ट यहाँ पे भी कॉपी पेस्ट कर लेते हैं यार यहाँ पे, ठीक है, ये देखो सेम काम, कोई आपको मेहनत करनी ही नहीं है, बहुत सही। अब एक बार लास्ट में देख लेते हैं, यही सेम मेरे को चेंजेस करने थे कुछ। अगेन देखो यहाँ पे भी कैलकुलेशंस करनी ही नहीं है ना यार, इवन ओ पी डॉट पॉप हमें करना ही नहीं है, मैं इसलिए हटा रहा हूँ क्योंकि मैं पहले ही कर चुका हूँ ओ पी डॉट पॉप। एक बार देख लेते हैं, मैंने दो दो बार तो नहीं कर दिया ना। अब एक बार रन करा के देखते हैं। सबसे पहले तो यार इसको प्रिंट करा लेते हैं अपनी infix को, तो यहाँ पे लिख देते हैं साउट infix, ठीक है, साउट infix, एंड लास्ट में जो वैल्यू के पीक पे पड़ा होगा वो मेरा prefix होगा। तो एक काम करते हैं उसको भी बाहर निकाल के रख लेते हैं ना यार। मैं लिखता हूँ string prefix, string prefix is equal to, और लास्ट में स्टैक से पॉप करा देता हूँ, वैल डॉट पॉप, क्यों ही रखना है स्टैक के अंदर वापस से, हो गया भाई, बहुत सही। एंड यहाँ पे हम prefix ही प्रिंट करा देंगे यार। अब एक बार दोनों को प्रिंट करा के देखते हैं, आई होप आ जाना चाहिए। एक बार एक काम करते हैं, यहीं की यहीं इस prefix को निकाल के थोड़ा सा देखते हैं ना यार अपने रफ में, अगर सही आ रहा है हम चेक करना चाहेंगे क्योंकि। तो सबसे पहले देखते हैं अपना infix, infix कुछ ऐसा है। अब इसका मेरे को बनाना है prefix, तो एक बार इसको वापस से कॉपी करके prefix बनाने की कोशिश करते हैं। यहाँ पे लिख देते हैं, तो prefix के काम में अगेन क्या होगा, ये वाली चीज़ें पहले ब्रैकेट वाली चीज़ें सॉर्ट होगी, ठीक है। तो ब्रैकेट के अंदर है five plus three, value one operator value two, तो मैं इसको कर दूंगा plus five three, fifty three नहीं है, फाइव थ्री है, ठीक है। और इन ब्रैकेट्स को हटा दूंगा, ब्रैकेट्स बाद में हट जाते हैं। बहुत बढ़िया। And this is an expression of its own, इसलिए हम एक काम करते हैं सेग्रीगेट कर देते हैं ताकि आपको आइडिया रहे, ठीक है, कि ये एक वैल्यू है, ये पूरी एक वैल्यू है। अब मैं देखता हूँ कि सबसे ज़्यादा मेरे को दिख रहा है मल्टीप्लाई, तो मैं इसके ऊपर काम करूँगा। तो मैं इसको रिप्लेस करके क्या लिखने वाला हूँ, ये है प्लस फिफ्टी थ्री स्टार फोर, तो मैं लिखूंगा स्टार, फिर यहाँ पे क्या लिखने वाला हूँ यार मैं, यहाँ पे लिखूंगा प्लस फिफ्टी थ्री और फिर मैं लिखूंगा फोर, और ये अपने आप में एक चीज़ बन गई, ठीक है। फिर मैं ये चीज़ करने वाला हूँ यार, तो इसकी जगह में मैं सिंपल ये लिखूंगा, इस पूरे की जगह मैं लिखूंगा यहाँ पे ले आऊँगा बस इसको, इसको हटा दिया, समझ लीजिए, राइट। एंड लास्ट में अगेन मैं यहाँ पे ये हमारा ऑपरेटर है, जी सॉरी ये है मेरी ऑपरेटर, ये है मेरा वैल्यू टू और ये नाइन मेरा वैल्यू वन है इस केस में। तो मैं बस एक काम करता हूँ, इस ऑपरेटर को हटा के आगे लगा देता हूँ, ऑपरेटर वैल्यू वन और वैल्यू टू। तो आई थिंक मेरा कुछ ऐसा आंसर आना चाहिए, माइनस नाइन फिर डिवाइडेड बाय फिर है multiply plus five three four six. चलो चेक करते हैं यार। और पहली बात तो इसको रन करना है क्योंकि गलत आंसर आएगा वरना। रन किया तो आप देख सकते हो यस एब्सोल्युटली सेम है। इनफैक्ट ये देख लिए, ये देख लीजिए, अगर मैं कॉपी पेस्ट करता हूँ बिल्कुल सेम है, यस, तो हमारा आंसर बिल्कुल सही आ गया है। आई होप यार आपको prefix समझ आ गया है। ये अगर नहीं आया ना एक बार वापस से देखना, थोड़ा सा ट्रिकी है। और एक चीज़ मैं रिकमेंड करूंगा, अगर आप अभी तक पेन पेपर पे इस चीज़ को सॉल्व नहीं कर रहे हो तो आपको कभी समझ नहीं आएगा। तो it is very much recommended, सिर्फ कोड मत करना, इस चीज़ को सॉल्व भी करके देखना, ठीक है। तो हमने देख लिया कैसे क्या होता है prefix. अब एक काम करते हैं यार, आपको थोड़ा सा मैं एक होमवर्क टाइप सा देता हूँ, या होमवर्क भी क्या ही देना है, बेसिकली हमें तो यहाँ पे सिर्फ कुछ चीज़ें चेंज करनी है ना, तो फटाफट करके दिखाऊंगा, सोचना आपको खुद है कि मैं कर कैसे रहा हूँ। Evaluation हमने कर ली, हम बात करते हैं postfix expressions की। तो postfix क्या होता है कि कभी मेरे को अगर वैल्यू वन ऑपरेटर, ठीक है, ओ वैल्यू टू दे रखा है, ये infix है मेरा, तो मैंने आपको बताया था prefix था मेरा क्या, ऑपरेटर वैल्यू वन वैल्यू टू, और जो postfix है, पोस्ट का मतलब बाद में लगाना, तो इसका मतलब भी है वैल्यू वन वैल्यू टू ओ। तो ये आपको काम करना है, दैट्स इट। जैसे मैं एक एग्जांपल भी लिख ही लेता हूँ आपके सामने ताकि आपको थोड़ी सी आ, समझ आ जाए चीज़ें। जैसे अगर मैं करता हूँ nine minus five plus three, अगर ये मेरा infix है, और याद रखना यार postfix और prefix में ब्रैकेट्स नहीं आएंगे वरना दिक्कत आ जाएगी, ठीक है।
आपको कुछ ऐसा सीन दे रखा है, तो सबसे पहले मैं ब्रैकेट को सॉल्व करूंगा, ठीक है। अब इसमें सॉल्व कैसे करूंगा, this is value one operator value two, तो मैं बस इसमें ये चीज लिख दूंगा value one operator value two की जगह कि भाई यहाँ पे आ गया value one value two operator, और ये अपने आप में एक चीज है, अपने आप में एक वैल्यू है एक तरीके से। अब यहाँ पे वापस लिखो मल्टीप्लाई फोर ये और सिक्स। अब मैं करने वाला हूँ ये, एक बार हाईलाइट कर लेते हैं ना यार। अब मैं करूँगा ये, इनका काम करूँगा वैल्यू ऑपरेटर वैल्यू। तो अगेन इसमें मैं क्या करूँगा यार, सबसे पहले लिखूंगा वैल्यू वन, फिर वैल्यू टू, फिर ऑपरेटर, और अपने आप में ये एक वैल्यू बन चुकी है। बहुत सही, इधर आ जाते हैं। लास्ट में यार मैं इसको सॉल्व करूंगा यार, ठीक है भाई, बोरिंग सा है ये तो थोड़ा सा, लेकिन कर लेते हैं। तो ये है हमारा क्या, value one operator value two. तो of course I will write value one, फिर उसके बाद I will write value two and then operator, right. अब इसमें हमारे पास तीन चीज़ें बच गई है, ये अपने आप में एक वैल्यू बन गई है, तो आप लिखोगे of course this is value one, this is value one operator and value two. तो आप लिखोगे नाइन, फिर five three plus four star six divided by minus. This is your final answer of the postfix. ये है postfix. तो आई थिंक आपको यहाँ पे कुछ करना ही नहीं है, हम जो सेम कोड लिख रहे थे सेम टू सेम कोड लिखना है, बट जब मैं स्ट्रिंग को पुश करा रहा था, स्ट्रिंग को कैलकुलेट कर रहा था, तो मैं जिस ऑर्डर में लिख रहा था ना, बस उस ऑर्डर को चेंज करना है। करके दिखाऊं? चलो करके दिखाता हूँ यार, ठीक है, करके दिखाता हूँ यहाँ पे यार। सबसे पहले तो लिख लेते हैं, postfix निकालना है ना मेरे को यार, तो postfix के लिए हम एक काम करेंगे, एक नया वो बना लेते हैं, क्या कहते हैं, फाइल, एंड इसका मैं नाम रख लेता हूँ infix to infix to postfix, infix to postfix dot Java, and copy paste करते हैं अपने infix वाले कोड को, बिल्कुल सोचना ही नहीं है कुछ, कॉपी पेस्ट सीधा, ठीक है। उठाओ इसको और यहाँ पे ले लो यार इसको, कंट्रोल सी एंड then यहाँ पे आ जाओ postfix we, command we, ठीक है। सेम टू सेम आपको यहाँ पे काम करना है, लेकिन बस डिफरेंस क्या रहेगा, अगर मेरा infix ये है, अगर मेरा infix ये है तो मेरा postfix कुछ ये बनेगा, मैंने बना के लिख रखा है नाइन फाइव थ्री, फिर है मेरा plus four star six divide minus, this will be the postfix. And एक बार देख लेते हैं कि ये आ भी रहा है या नहीं आ रहा है। बस चेंज आपको इतना सा करना है, सिर्फ इतना सा, ये सारी चीज़ें सेम है, कोई डिफरेंस नहीं है। बस यहाँ पे जब आप, एक सेकेंड, जब आप यहाँ पे ये चीज़ कर रहे थे ना, ये भी सेम कैलकुलेट करनी है, बट जब स्ट्रिंग टी बना रहे हो ना, तो बस ऑर्डर चेंज कर दो। इस ओ को एक काम करो, इसको ऐसे लिखना है आपको, O V one V two की जगह आप लिखोगे V one plus V two plus O, ठीक है, दैट्स इट, ज़्यादा मेहनत नहीं है। तो यही सेम चीज़ आपको हर जगह कॉपी पेस्ट करनी है, कॉपी जहाँ पे भी है ऐसे स्ट्रिंग, ये रहा O V one V two की जगह V one V two O, O V one V two की जगह V one V two operator, यहाँ पे भी होगा O V one V two की जगह V one V two operator, that's it. And एक काम करते हैं, इसका हम नाम रख लेते हैं postfix, ठीक है, इस बार। और यहाँ पे भी हम लिख रहे हैं postfix. एक बार रन करते हैं कोड को, फटाफट देखते हैं आंसर सही आ रहा है नहीं आ रहा है। आएगा ऑफकोर्स, आ गया, ये देखो same to same, same to same. तो आई होप आप समझ रहे होंगे, इसमें तो इतनी मेहनत ही नहीं थी, कोड में दो तीन चीज़ें बदली है मैंने, ठीक है, लॉजिक समझ आना चाहिए। आगे बढ़ते हैं, कुछ अब क्वेश्चन सॉल्व करते हैं जो कि ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। हमने infix को इवैल्यूएट करना सीख लिया, हमने infix से prefix कन्वर्ट करना सीख लिया, हमने infix से postfix कन्वर्ट करना सीख लिया। अब हम देखेंगे कुछ अलग क्वेश्चंस, जैसे कि यहाँ आ जाओ, यहाँ आ जाओ, prefix को postfix में कैसे कन्वर्ट किया जाए, prefix को postfix में कैसे कन्वर्ट किया जाए, और infix को, ये तो हमने देख लिया in fact, conversion of infix to postfix done, यहाँ पे लिख लेते हैं डन, और infix to prefix भी हमने डन कर लिया था, यहाँ पे मैंने लिखा नहीं कहीं लेकिन डन कर लिया था, ठीक है। Infix से तो दोनों कर लिए, infix expression to postfix and यहाँ पे हम कर लेते हैं क्या कहते हैं infix to prefix, दोनों कर लिए थे हमने, ठीक है। इनफैक्ट ये जो मैंने यहाँ पे ये लिखा है ना Evaluation ऑफ prefix expression, ये Evaluation नहीं हो रही है, इसको हम यहाँ पे लिख लेते हैं infix to prefix, infix to prefix and then यहाँ पे था infix to postfix, ठीक है। Evaluation उसकी पता है कैसे हो सकती है, अगर आपको कोई postfix expression दे रखा है, क्या आप उसको इवैल्यूएट कर सकते हो? करा जा सकता है इवैल्यूएट उसको भी, लेकिन इट इज़ रिकमेंडेड कि पहले आप उसको infix में कन्वर्ट कर दो, ठीक है। अब यहाँ पे आ जाते हैं prefix, prefix to postfix है और postfix to prefix भी है, ये आपको प्रैक्टिस में दे दिया जाएगा। और क्या क्या क्वेश्चन है, prefix से infix, यानी देखो उल्टा, जब आप मान लो आपको इवैल्यूएट करना है एक्चुअली में, तो आप एक काम कर सकते हो ना, पहले आप इससे ये कर लो फिर इवैल्यूएट कर लो, फिर आपको आसान लगेगा, ठीक है। तो करते हैं फटाफट यार इन क्वेश्चंस को, स्टार्ट करते हैं अपनी कन्वर्जन्स को, राइट।
तो यार अभी तक हमने क्या देख लिया, हमने infix expression की Evaluation देख ली है और हमने infix से लेकर prefix की conversion और infix to postfix की भी conversion, ये तीनों चीज़ें देख ली है। अब हम यार postfix के साथ भी यही करेंगे और prefix के साथ भी यही। क्या मतलब यार, यहाँ देखिए, मान लीजिए मुझे पहले से एक स्ट्रिंग दे रखी है जिसके अंदर जो एक्सप्रेशन ना वो infix नहीं है, वो पहले से postfix है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे मैं लिखता हूँ nine five three plus four multiplied by six divide minus, right. तो मेरे को एक postfix expression पहले से दे रखा है। अब मुझे इसकी वैल्यू कैलकुलेट करनी है, वैल्यू कैलकुलेट करनी है। आप सोचोगे यार कैसे करोगे, जब infix दिया था तो stacks का यूज करके थोड़ा मेहनत लगी थी वैल्यू कैलकुलेट करने में, लेकिन निकल निकल जरूर गई थी। उसमें हमने प्रायोरिटी और बहुत सारी चीज़ें देखी थी, अगर ओपन ब्रैकेट आता है, क्लोज ब्रैकेट आता है, बहुत सारी चीज़ें।
अब यार अच्छी बात पता है क्या है, अगर कभी भी आपको postfix दे रखा हो या फिर इवन अगला हम करेंगे अगर prefix दे रखा हो, तो इनकी Evaluation या I would say इनकी conversion भी इतनी ज़्यादा आसान होती है यार, मतलब हद से ज़्यादा आसान होती है। अभी मैं आपको समझाता हूँ कि है क्या। इनफैक्ट अगर आप खुद से इसको कन्वर्ट करने की कोशिश करोगे, ये एक्चुअली में ये था nine minus five plus three का ब्रैकेट था ये, into four divided by six, इसका ये infix अगर था तो इसको पोस्ट में कन्वर्ट करके ये बन रहा था, राइट। तो हम वापस से इससे इसमें कैसे जाए, बड़ा मुश्किल नहीं होगा सोचना कि क्या पहले मल्टीप्लाई हुआ है क्या नहीं हुआ है, नाइन फाइव थ्री कुछ ऐसा अजीब सी चीज़ें आ रही है। मुश्किल नहीं है, ये बहुत बहुत ज़्यादा आसान है, ठीक है। सबसे पहले मैं आपको सिर्फ स्टैक से इसको करके दिखाता हूँ कि एक ही स्टैक काम आएगा यहाँ पे। कमाल की बात है ना यार, एक ही स्टैक काम आने वाला है यहाँ पे, बहुत ही बेहतरीन बात है यार ये तो, ठीक है। तो हम बना लेंगे स्टैक, एंड स्टैक का हम नाम पता है क्या रखेंगे, वैल्यू, इसके अंदर इंटीजर्स डालेंगे। हम क्या करेंगे, अगर postfix की बात हो रही है, बड़े ध्यान से सुनना, अगर postfix की बात हो रही है तो मेरा ऑर्डर कुछ ऐसा रहेगा, मतलब मैं अपने स्ट्रिंग में ऐसे ट्रवर्स करूंगा। आप बोलोगे नॉर्मली ऐसे ही तो करते हैं, हाँ, तो मैं नॉर्मल तरीके से ट्रवर्स करूंगा स्ट्रिंग के अंदर। मैं ट्रवर्स करता हूँ, सबसे पहले मैं देखता हूँ नाइन, कभी भी वैल्यू दिख रही है पुश, फिर मैं आया फाइव पुश, फिर मैं आया थ्री, स्टैक में पुश कर दिया। फिर जैसे ही मैं ऑपरेटर देखता हूँ कोई भी, अब याद रखना postfix और prefix में ब्रैकेट्स नहीं होते कभी भी, जो पहले से गिवन होते हैं या कन्वर्ट होते हैं, इनमें चार ही चीजें होती है, प्लस माइनस मल्टीप्लाई डिवाइड, ये सारे क्या है ऑपरेटर्स। अब जैसे ही यहाँ पे ऑपरेटर दिखाना, आपको सिंपल एक काम करना है, ज्यादा सोचना भी नहीं है आपको यहाँ पे। क्या आपको सबसे पहले इसको पॉप करना है, ऊपर के दो को पॉप कर दो, अगेन पहले का नाम वैल्यू टू दे दो, फिर आप फाइव का नाम वैल्यू वन दे दो, वापस से पॉप कर दो। एंड आपको कुछ भी नहीं करना है, आपको बस ये जो भी ऑपरेशन दे रखा है वैल्यू वन ऑपरेशन वैल्यू टू, जो आंसर आएगा उसको यहाँ पे पुश कर देना है। जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पे थ्री और ऊपर प्लस दे रखा है, सॉरी फाइव वैल्यू वन लिखूंगा, फाइव प्लस थ्री यानी कि एट, तो यहाँ पे एट पुश हो जाएगा। कितना सिंपल है, अभी देखना कितना इतना हद आसान क्वेश्चन बन जाएगा ना हमारा, ठीक है। एक ही स्टैक से काम बन जाएगा और कोई इफ एल्स कोई कंडीशन ही नहीं लगानी आपको, छोटी छोटी लगेगी बस। अब हम आ गए फोर पे, हमने क्या देखा नंबर है, पुश कर दो। फिर हम आ गए यार मल्टीप्लाई पे, हमने देखा ऑपरेटर है, तो अगेन आपको दो काम करने हैं। जैसे ही आपको ऑपरेटर जैसी चीजें दिख जाती है तो आप क्या करोगे यार, वैल्यू टू में उठा लोगे यार, वैल्यू टू के अंदर उठा लोगे ये, इसको बाहर से उठा लो, पॉप कर लो, फिर वापस से एट को पॉप कर लो, और आपको कुछ नहीं करना, वापस value one operation value two, value one है एट, ऑपरेटर है मेरा मल्टीप्लाई, ठीक है, यहाँ पे multiply four which is thirty two, which is thirty two, तो यहाँ पे डाल दो थर्टी टू। बहुत बेहतरीन। अब हम आ गए यार कहाँ पे, सिक्स पे। सिक्स क्या है, एक नंबर है, पुश।
फिर मैं आ गया इस पे, ये क्या है, डिवाइड। डिवाइड में अगेन एक ऑपरेटर है, तो मैं क्या करूंगा, पहले सिक्स को उठाऊंगा यार बाहर, अपने इसमें रखूंगा, किसमें यार, वैल्यू टू में। फिर मैं थर्टी टू को पॉप करूंगा। फिर मैं क्या करने वाला हूँ यहाँ पे, वैल्यू वन ऑपरेशन वैल्यू टू, यानी कि थर्टी टू और ऑपरेशन सिक्स है, डिवाइडेड बाय सिक्स, जो कि आंसर मेरे को दे देगा फाइव पॉइंट समथिंग, लेकिन इंटीजर कंसिडर हो रहा है तो फाइव ही आंसर आएगा और वो पुश हो जाएगा। फिर मैं लास्टली इस पे आ गया माइनस पे, तो बस ये क्या है, एक ऑपरेटर है, ये एक ऑपरेटर है। तो आपको अगेन कुछ नहीं करना, बहुत सिंपल काम है। फाइव को करो पॉप, नाइन को करो पॉप, एंड क्योंकि माइनस है तो नाइन माइनस फाइव यानी कि फोर को करो पुश, दैट्स इट। ये लूप खत्म हो गया और यही आपका आंसर है, यही आपका आंसर है। अब यहाँ पे ना तो हमें ऐसा करना पड़ा जैसे infix में हमने दो स्टैक लिए थे, ठीक है, भतेरी कंडीशन लग रही थी, प्रायोरिटीज लग रही थी, यहाँ पे bracket opening bracket closing bracket के बारे में सोचना पड़ रहा था हमें, कितनी दिक्कत वाली बातें थी। प्लस जब ये दोनों स्टैक हमारे ये पूरा ट्रवर्स हो भी जाता है, उसके बाद stacks के अंदर भी अगर कुछ पड़ा है तो एक और वाइल लूप लगाता था मैं, तो बड़ा कोड होता था। लेकिन यार postfix, इसलिए तो यार ये postfix prefix होते हैं क्योंकि इनकी ऐसे Evaluation बहुत ज़्यादा सिंपल है अगर मैं करके ट्राई करूँ। एंड ये आंसर एक्चुअली में फोर ही है, मैं आपको कंफर्म करके बताता हूँ। अगर जो मेरे को postfix क्या दे रखा है, postfix है नाइन फाइव थ्री, फिर है प्लस फोर, फिर यहाँ पे है मल्टीप्लाइड बाय सिक्स, फिर डिवाइड माइनस, ये है पोस्ट, ये जो हमने निकाल के रखा था, ठीक है। एक्चुअली हमें infix ये दे रखा था, यहाँ पे लिखा है मैंने nine minus five plus three multiplied by four divide by six. अब एक बार इस infix को कैलकुलेट करो, ये तो ह्यूमन रीडेबल चीज़ है, तो ये हो जाएगी नाइन माइनस, सबसे पहले ब्रैकेट को सॉल्व करो एट, फिर multiplied by four divided by six. अब ये दोनों की ज़्यादा प्रायोरिटी है माइनस से, तो लेफ्ट टू राइट चलेगा, पहले मल्टीप्लाई होगा, यानी कि ऑफकोर्स अब आप देख सकते हो nine minus this is what thirty two divided by six, and obviously यहाँ पे पहले ये सॉल्व होगा, तो this is nine minus five which is four. तो आप देख सकते हो बिल्कुल सही है। तो आपको कुछ भी नहीं करना है। अगर मैं वापस से आपको समझाऊं, इससे तुच्चा कोई काम ही नहीं हो सकता है, ठीक है। अब मैं बड़ा सा स्टैक बना के आपको वापस से एक बार बता देता हूँ ताकि आपको दिक्कत ही ना हो, लेकिन अब थोड़ा सा ज़्यादा मैं ओरली ये बात करूंगा, ठीक है। एक वैल्यू स्टैक है, सिर्फ इंटीजर ही डलेगा इस पर। मैं यहाँ से लेकर यहाँ ट्रैवल करता हूँ, मैंने देखा नाइन पुश, मैंने देखा फाइव पुश, मैंने देखा थ्री पुश, मैंने देखा प्लस, अच्छा तो एक काम करो इन दोनों को पॉप कर दो, ये आपकी वैल्यू वन है, ये वैल्यू टू है, तो फाइव प्लस थ्री एट पुश कर दो। फिर मैं आ गया फोर पुश, फिर मैंने देखा मल्टीप्लाई, तो एक काम करो ऊपर के दो को पॉप कर दो, eight into four thirty two insert कर दो। फिर मैंने देखा सिक्स पुश, फिर मैंने देखा डिवाइड, दो को पॉप कर दो, thirty two divide by six five को पुश कर दो। फिर मैंने देखा माइनस, तो एक दो को पॉप कर दो और nine minus five four push कर दो। This is your answer, that's it. इसका फटाफट कोड लिखते हैं कि evaluation of postfix, postfix बोल रहा हूँ मैं बार बार, expressions वेरी सिंपल है। इधर आ जाते हैं कोड पे अपने, एंड यहाँ पे लिखते हैं stacks new Java class, and यहाँ पे लिखते हैं postfix evaluation, postfix evaluation dot Java, ठीक है। infix में तो यार मेहनत कितनी थी यार, ये देखो infix डॉट Java, ये infix से conversion में देखो बताओ दिमाग ही खराब हो गया था। दो स्टैक बनाओ, एस का ही वैल्यू भी, मतलब ये सब तो निकालेंगे हम, फिर ये सारा काम करो यार, मतलब ये तो परेशानी थी यार, बहुत परेशानी थी। बाद में एक और लूप लगाना पड़ता था। लेकिन जैसे कि आप अब यहाँ पे देखोगे postfix Evaluation में कोई मेहनत नहीं है, पी एस वी एम, ठीक है, शुरू हो जाते हैं। मान लीजिए मेरे को एक स्ट्रिंग दे रखी है, string S T R is equal to, उठा लेते हैं इसको, ये वाली यही स्ट्रिंग मुझे दे रखी है which is a postfix, ठीक है, ये चीज़ दे रखा है मेरे को। इनफैक्ट इसको यहाँ लिख देते हैं, ठीक है, ओहो दिक्कत हो रही है। String S T R is equal to, इधर आ जाते हैं, ये एक postfix expression है इसलिए postfix ही दे रहा हूँ, बहुत बढ़िया। अब मेरे को इसकी वैल्यू निकालनी है जो कि मैं जानता हूँ कि फोर ही है इसकी वैल्यू। तो सबसे सिंपल काम है, आपको सबसे पहले एक बनाना है स्टैक, एंड आपको इंटीजर का स्टैक बनाना है। देखो उसकी हेडर फाइल भी इंक्लूड हो गई, स्टैक इंटीजर एस टी या वैल कुछ भी लिख लो यार, वैल्यू का stack is equal to new stack, ठीक है। आपको बस कुछ नहीं करना, आपको लूप लगाना है स्ट्रिंग पे, for int i is equal to zero, i less than S T R dot length, ठीक है, और आई प्लस प्लस। हर समय आप कैरेक्टर को निकाल लो पहले, char C H is equal to S T R dot char at I, ठीक है, ये तो काम करना है। अब आपको बस देखना है, अगर नंबर है तो पुश, ऑपरेटर है तो पॉप, ठीक है, दो पॉप होके वापस से पुश, ठीक है। तो यहाँ पे आप क्या देखोगे कि नंबर है या नहीं। अब नंबर को कैसे चेक करते थे, वही एस्काई वैल्यू वाली बात करते थे हम। तो हम सबसे पहले एस्काई निकाल देंगे, int ASCII is equal to int of C H, and check कैसे करेंगे कि नंबर है या नहीं है, मैं लगाऊंगा अगर, अगर मेरा जो एस्काई है वो ग्रेटर देन इक्वल टू यार फोर्टी एट है, ग्रेटर देन इक्वल टू फोर्टी एट है, और साथ ही साथ जो एस्काई है वो लेस देन इक्वल टू फिफ्टी सेवन है, यानी कि वो जीरो से लेकर नाइन के बीच का एक नंबर है। तो ये एक नंबर है, नंबर है तो सीधा वैल डॉट पुश, मेरे को यहाँ पे नंबर पुश करना है, ध्यान रखना स्ट्रिंग पुश नहीं करनी। तो मैं लिखूंगा एस्काई, मैं बार बार नहीं बताऊंगा इस बात को, एस्काई माइनस फोर्टी एट, क्योंकि एक्चुअल नंबर डालना है मेरे को यहाँ पे, ठीक है। और एल्स के केस में, एल्स का क्या मतलब है यार, एल्स का क्लीन, एक और चीज़ यार, आजकल ना यार कुछ लोग ऐसे भी एल्स लिखते हैं, इनफैक्ट यही एक तरीका है, ये ज़्यादा बेटर लगता है। एनीवेज, ठीक है, तो एल्स के अंदर हम क्या देखेंगे, अगर नंबर नहीं है तो इसका मतलब ऑपरेटर ही होगा मेरा, और तो कुछ हो नहीं सकता। तो ऑपरेटर के केस में मैं क्या करता हूँ, बिना सोचे समझे मैं दो पॉप करूंगा हमेशा। तो सबसे पहले लिख लो यार इंट वैल्यू टू, पहले वैल्यू टू आएगी is equal to pop val dot pop. फिर मैं लिखता हूँ int value one is equal to val dot, यहाँ पे आप लिख दो पॉप, ठीक है, वेरी वेरी सिंपल। अब आपको बस ये देखना है कि भाई साहब ऐसा है कि अगर जो मेरा कैरेक्टर है क्या उसकी वैल्यू यार ये प्लस के बराबर है, अगर ऐसा है कि प्लस के बराबर है तो वैल्यू के अंदर पुश कर दो क्या, v one plus v two, ठीक है, वरना आप चारों कंडीशन लगा लो यहाँ पे, एक दो तीन चार, ठीक है। अगर मेरा माइनस है तो v one minus v two डाल दो, वी वन मल्टीप्लाई डाल दो अगर ये मल्टीप्लाई है तो, अगर ये डिवाइड है तो v one divide by v two को इंसर्ट कर दो। बहुत सिंपल, कोई काम ही नहीं है, यही करना है एट द एंड आपको, ठीक है। अब ये आप करोगे जब लूप खत्म हो जाएगा तो स्टैक में एक ही एलिमेंट बचेगा, आपको सोचना ही नहीं है कुछ, एंड एट द एंड आप उसको प्रिंट करा सकते हो। ये देखो साउट, आप लिख लो वैल डॉट पीक, तो आप देखोगे आंसर इसका क्या आएगा, फोर आएगा। रन करते हैं, देखिए फोर, बहुत ही बेहतरीन है ना। तो ऐसे आप बहुत सारे postfix expressions को लिख सकते हो एंड बहुत ज़्यादा यार ये सिंपल है यहाँ पे। अब जल्दी से बात करते हैं prefix की Evaluation क्या होगी, फिर उसके बाद हम postfix को कन्वर्जन्स करेंगे prefix infix में, और prefix की भी कन्वर्जन्स करेंगे। तो आ जाते हैं यहाँ पे। अब यहाँ पे देखना यार, ये भी मैं आपको बता देता हूँ, पहले तो आपको एक हिंट दे देता हूँ। अगर मेरे को कोई prefix दे रखी है, फॉर एग्जाम्पल prefix expression को यहीं से उठा लेते हैं, infix to prefix, तो दिस इज द prefix, ठीक है, देखो दिस इज द prefix, तो यहाँ पे लिख लेते हैं माइनस नाइन, ठीक है, मुझे एक prefix है दे रखी है minus nine divided by multiply plus, इसको अच्छे से लिख लेते हैं, मल्टीप्लाई प्लस फाइव थ्री फोर सिक्स। बहुत बढ़िया। अब इधर आ जाते हैं, मान लीजिए ये मुझे एक prefix expression दे रखा है, तो मेरे को इसकी वैल्यू निकालनी है। अब इसकी वैल्यू वो होगी जो इसके infix की वैल्यू आ रही होगी मेरी, ठीक है, जो मर्जी है। infix भी लिख लेता हूँ, infix एक्चुअली इसका वही था, ठीक है, वही एग्जाम्पल लिया था मैंने, nine minus five into three, ठीक है, एंड फिर हमारा पास यहाँ पे multiplied by four divided by six, ये इसका prefix आया था। अब मान लीजिए कि मुझे यही दे रखा है स्ट्रिंग के अंदर, तो मेरे को वैल्यू कैसे निकालनी है, राइट। अब ये भी इतना ही आसान है जितना पहला वाला आसान था मेरा, मेहनत आपको करनी ही नहीं है इसमें, ठीक है। ये स्ट्रिंग है, अगेन आपको क्या काम करना है, बस यहाँ पे एक डिफरेंस ये है, postfix में मैं लेफ्ट टू राइट जाता था नॉर्मल ऑर्डर में, यहाँ पे मैं उल्टा लूप चलाऊंगा, ध्यान रखना, वेरी इंपॉर्टेंट वेरी इंपॉर्टेंट, ऐसे सीधा लूप चला के काम नहीं बनेगा इसमें, तो उल्टा लूप चलाने वाला हूं मैं यहाँ पे, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। एंड वही मैं सारा बिल्कुल सेम काम करने वाला हूँ, ज़्यादा मेहनत नहीं करनी, सेम काम करूंगा, ठीक है। मतलब सेम काम से मेरा मतलब एक ही स्टैक बनाना है मेरे को, वैल्यू मैं उल्टा चलूंगा यहाँ से, बस मेरे को यहाँ पे कुछ चीज़ें अलग रखेगी रखनी है, वो देखना। मैंने देखा सिक्स नंबर है पुश, मैंने देखा फोर नंबर है पुश, मैंने देखा थ्री पुश, मैंने देखा फाइव अरे पुश, फिर मैंने देखा प्लस, प्लस क्या है, एक ऑपरेटर है, तो अगेन मैं यहाँ पे दो चीज़ें पॉप करने वाला हूँ और फिर उनका ऑपरेशन पुश करने वाला हूँ, लेकिन डिफरेंस यहाँ पे एक चीज़ रहेगी, बड़े ध्यान से समझना यार। जब मैं इसकी बात कर रहा था, कहाँ गया ये, अच्छा मैंने हटा दिया। तो जो मैं दो चीज़ें पॉप करता था तो मैं सबसे ऊपर वाले पॉप को क्या बोलता था, वैल्यू टू। लेकिन यहाँ पे ध्यान रखना, हमारा जो वैल्यू वन है वो ये होगा ऊपर वाला, क्योंकि मैं उल्टा चल रहा हूँ। तो ये चीज़ आपको हमेशा ध्यान रखनी है। और वैल्यू टू, इसका लॉजिक मत सोचना इतना, वरना सोच लेना, वैसे तो आ जाना चाहिए आपको। वैल्यू टू मेरी ये होगी, ठीक है। तो बड़े ध्यान से सुनना, क्योंकि मैं उल्टा चल रहा हूँ, तो जो ऊपर वाली पॉप हो रही है वो वैल्यू वन है इस बार। हमेशा वैल्यू टू होती थी ना, बस जैसे आपने ये देखा, फिर आपने देखा क्या है प्लस, तो एक काम करो वैल्यू वन यानी कि फाइव प्लस थ्री एट को यहाँ पे डाल दो, तो यहाँ पे मैंने एट को डाल दिया, बहुत बढ़िया, ठीक है। अब आ जाते हैं इधर, मैंने देखा मल्टीप्लाई, तो अगेन मैं दो वैल्यूज को उठा लूंगा, एट को उठाया वैल्यू वन बनेगी मेरी, फोर को उठाया वैल्यू टू बनेगा, ऑपरेशन मेरा मल्टीप्लाई है तो एट इंटू फोर बत्तीस को मैं यहाँ पुश कर दूंगा, थर्टी टू पुश हो गया, बहुत बढ़िया। अब मैं आ गया इधर डिवाइड, तो अगेन मैं ऊपर के दो को उठाऊंगा यार, पहले थर्टी टू को उठाया, ठीक है, फिर सिक्स को उठाया, फिर क्या किया मैंने, ये है तो वैल वन यानी कि val one divide by val two, thirty two divide by six five, five को मैंने यहाँ पे इंसर्ट कर दिया। अब मैं आ गया इधर यार नाइन पे, नाइन क्या है, नंबर है, पुश, ठीक है। फिर मैं आ गया यार यहाँ पे, ये है मेरा माइनस, माइनस क्या ऑपरेशन है, तो इन दोनों को पॉप कर लो। ऑफ कोर्स ऊपर वाले को वैल्यू वन बनाओ, नीचे वाले को वैल्यू टू, और नाइन माइनस फाइव फोर इसमें पुश कर दो। आप देख सकते हो अगेन लूप मेरा खत्म हो गया और आंसर भी आ गया। तो कितना ज़्यादा सिंपल यार, बहुत ज़्यादा सिंपल आंसर है इसका। तो यार आई वुड रिकमेंड यार ये जो क्वेश्चन है ये आप खुद ही सॉल्व करना। चलो मैं कर देता हूँ वैसे, चलो कोई बात नहीं, मैं इसको सॉल्व कर लेता हूँ क्योंकि सेम ही क्वेश्चन है, ठीक है। बट आई वुड से यार प्लीज़ पॉज करो वीडियो को और खुद ट्राई करो। अगर मेरा सॉल्यूशन देखोगे सिर्फ तो मज़ा नहीं आएगा, मैं क्योंकि मेथड तो आपको समझा चुका हूँ, प्लीज़ खुद ट्राई करो प्लीज़, वरना आपसे यार कुछ होगा नहीं आगे, समझना इस बात को, ठीक है। तो मैं लिख देता हूँ prefix, ठीक है, Evaluation डॉट Java. कुछ नहीं करना आपको इसमें यार, लिटरली कुछ नहीं करना, मतलब कॉपी पेस्ट करनी है चीज़ें। पी एस वी एम लिख दो, ठीक है। यहाँ से आ जाते हैं postfix का सारी चीज़ें उठा लेते हैं इनफैक्ट। ये लो यार कॉपी infix में, क्योंकि मैं अच्छे से करके नहीं दिखाऊंगा, ये आपको खुद देखना है। Prefix Evaluation, पेस्ट, ठीक है, सब कुछ कॉपी पेस्ट कर दिया मैंने, स्टैक भी आ गया, देखो हमारा सारी चीज़ें आ गई, कोई दिक्कत ही नहीं है। लेकिन ये एक्सप्रेशन बदल देते हैं, ये एक postfix expression था तो इसकी जगह हम infix लिख लेते हैं, माइनस नाइन, फिर है divided by multiply plus five three four six, ठीक है, ये है मेरा प्लस, ठीक है। तो this is the infix evaluation, इसका आंसर फोर आना चाहिए। तो अगेन सेम मैंने एक स्टैक बनाया, बस मैं यहाँ पे अब क्या करूंगा, उल्टा ट्रैवल करूंगा स्ट्रिंग को, तो प्लीज इस बात को समझना।
I greater than equal to zero. N की जगह आप लिख दो यार S T R dot length, ठीक है, एन मेरी ये है, और यहाँ पे लिख देंगे आई माइनस माइनस। उल्टा लूप चला रहा हूँ मैं स्ट्रिंग के ऊपर। फिर मैंने अगेन ये देखा अगर नंबर है तो देखो सेम काम है, पुश करना है, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अब यहाँ पे आपको बस एक चीज चेंज करनी है, एल्स में बड़े ध्यान से समझना, जो पहला पॉप हो रहा है ना वो एक्चुअली इस बार वैल्यू वन है, दूसरा पॉप वैल्यू टू है, तो बस ये चेंज है, दैट्स इट। अब आपका आंसर फोर ही आएगा। रन करते हैं इसको यार, चलिए रन करते हैं, तो आप देख सकते हो बिल्कुल सही है, ठीक है। तो ज़्यादा चेंजेस नहीं है, सेम टाइप का कोड है और बहुत ज़्यादा आसान है। अब आगे बढ़ते हैं, हल्का सा जो टफ चीज़ मैं, टफ तो नहीं बोलूँगा यार अब मैं, क्यों? क्योंकि infix से जो conversion थी उनमें फिर भी दिमाग लग रहा था, postfix से conversion और prefix से conversion में इतना दिमाग नहीं लगेगा, ठीक है। तो करते हैं एक बार। सबसे पहले अगर मुझे prefix दे रखा है, ठीक है, तो उसको मेरे को postfix में कैसे कन्वर्ट करना है, तो आ जाते हैं देखते हैं। मान लेते हैं मेरा prefix का expression जो गिवन है वो यही है, माइनस नाइन, फिर डिवाइडेड बाय मल्टीप्लाई, फिर है प्लस फाइव थ्री फोर सिक्स, ठीक है। एक बात का ध्यान रखना हमेशा, अगर आपने नोटिस किया हो prefix में यूजुअली सारे नंबर्स एंड में होते हैं और ऑपरेटर्स यहाँ पे होते हैं यूजुअली, एक आध तो आ जाएगा। और पोस्ट के अंदर, पोस्ट कहाँ गया यार, पोस्ट के अंदर यूजुअली नंबर्स आगे होते हैं और expressions थोड़े थोड़े पीछे होते हैं, ठीक है। तो ये जनरल एक वो है तरीका है, हालांकि कोई कंपलसरी बात नहीं है, ठीक है, यूजुअली। अब बात करते हैं अगर ये prefix है तो इसको मेरे को postfix में, इसको मेरे को postfix में कन्वर्ट कैसे करना है, इसको postfix में कन्वर्ट कैसे करना है। सेम काम आपका आप करोगे, बहुत ज़्यादा सिंपल काम है। यहाँ पे आप एक ही स्टैक बनाओगे, एक ही स्टैक बनाओ, इसका नाम आप वैल्यू रख दो, लेकिन वैल्यू स्ट्रिंग रख दो क्योंकि ये एक स्ट्रिंग वाला स्टैक होगा, ठीक है। यहाँ पे आप लिखोगे स्टैक, एक स्टैक बनाओगे स्ट्रिंग का, क्योंकि एट दी एंड ये मेरे को क्या निकाल के देगा, मेरे को अगर prefix से postfix बनाना है, मेरे को वैल्यू नहीं निकालनी इसकी जो फोर है, नहीं, मेरे को इसको बनाना है postfix, ठीक है, जो कि ये था, मेरे को इसको बनाना है ये, ठीक है, ये मेरे को प्रिंट करा के देना है नाइन फाइव थ्री, उल्टा जो भी है postfix है मेरा, यहाँ से प्रिंट करा के देना है। तो कैसे देंगे यार, अब आप देखना बहुत ज़्यादा सिंपल है, इसमें भी कोई हाई फाई चीज़ें यहाँ पे नहीं हो रही है, कोई रॉकेट साइंस नहीं है, कुछ नहीं है। अगेन मैंने यहाँ पे prefix to postfix लिख दिया ना यार पहले, चलो कोई बात नहीं, postfix to prefix भी हम कर सकते हैं, वो भी कर लेंगे। लेकिन कभी भी prefix का अगर काम हो रहा है तो ध्यान देना हम उल्टा ही चलेंगे। Prefix से कुछ भी हो, चाहे यहाँ postfix हो infix हो, काम अगर prefix का है, prefix को इवेल्युएट करना है या उसको कन्वर्ट करना है, तो मैं उल्टा चलने वाला हूँ वापस से। अब देखना मैं वापस क्या करूंगा, मैंने देखा सिक्स क्या है, नंबर है, पुश कर दो। लेकिन ध्यान रखना एज स्ट्रिंग पुश करेंगे मैं, ठीक है। यहाँ पे मैं लिखूंगा नहीं अगली बार, मेरे को सिक्स को एज स्ट्रिंग पुश करना होगा, ठीक है। इसको एज अ नंबर नहीं डालूंगा मैं, एज अ स्ट्रिंग डालूंगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने डाल दिया सिक्स, स्ट्रिंग की तरह है। फिर मैं आया फोर पे, नंबर है पुश, फिर मैं आया थ्री पे, नंबर है पुश, फिर मैं आया फाइव पे, नंबर है पुश, ठीक है। वही सेम काम हो रहा है Evaluation वाला ही ऑलमोस्ट, लेकिन ये इस बार नंबर्स नहीं है, यहाँ पे स्ट्रिंग्स है, बट एज नंबर्स है। अब मैंने यहाँ पे देखा प्लस, प्लस क्या है, ऑपरेटर है। तो देखो जब infix को, सॉरी prefix को मैं इवेल्युएट करता था तो मैं क्या कहता था, इसको मैं बाहर निकालता था, ठीक है। इस बार भी हम एक काम करेंगे, हम बाहर तो निकालेंगे, तो मैं क्या करूंगा, वैल्यू वन जो कि इंट नहीं होगी, स्ट्रिंग वैल्यू वन होगी, ठीक है। तो वैल्यू वन के अंदर मैं क्या डालूंगा यार, वही अपना फाइव, एंड ऑफकोर्स ये वैल्यू वन है, ये वैल्यू टू है, क्योंकि मैं prefix की बात कर रहा हूं, वरना उल्टा होता है। फिर मैंने क्या किया, इसको भी निकाल दिया, मैंने अपनी वैल्यू टू बनाई, ये तो देखो पॉप कर दिया ना मैंने। फिर मैंने थ्री को भी पॉप कर दिया, वैल्यू टू के अंदर डाल दिया, बहुत सही, ठीक है। थ्री को पॉप करके वैल्यू टू के अंदर डाल दिया। यहाँ पे मैं क्या देख रहा हूँ यार, मेरा जो ऑपरेटर है वो कितना है, मेरा आया था प्लस, तो एक बार के लिए लिख लेते हैं, ऑपरेटर मेरा प्लस है। तो मैं यहाँ पे पता है करने क्या वाला हूँ, बड़े ध्यान से सुनना, क्योंकि मेरे को ये मैं फाइव प्लस थ्री को नहीं डाल दूंगा यहाँ पे, मेरे को Evaluation नहीं करनी है, conversion करनी है। अब एक बात बताओ, अगर मेरे पास वैल्यू वन है, वैल्यू टू है, ऑपरेटर है, हमें इससे postfix बनाना है at the end. Postfix होता क्या है इन जनरल? Postfix होता है value one, value two, operator, right. Infix क्या होता है, value one, operator, value two. Prefix क्या होता है, operator, value one, value two, ठीक है। समझना, एक बात समझना, we one we to ही है हमारे पास एट दी एंड. देखो वी वन वी टू जैसी ही चीजें होती है हमारे पास, यहाँ पे लिखता हूँ वी वन वी टू, ऐसे ऑर्डर में आते हैं। Infix का मतलब बीच में घुसेड़ दो, ठीक है, V one V two. Prefix का मतलब ऑपरेटर को यहाँ लिखो, V one V two. Post का मतलब ऑपरेटर को लास्ट में लिखो। तो अगर हमारे पास तीनों चीजें हैं भाई, तो एक काम करो, एक स्ट्रिंग बनाओ इन तीनों से मिलके। मैं यहाँ पे एक स्ट्रिंग बनाऊंगा, क्या, वी वन, समझना postfix है, वी वन वी टू ऑपरेटर, यानी कि five three plus as a string मैं ये बनाऊंगा यहाँ पे फाइव थ्री प्लस, एंड इसको इंसर्ट कर दूंगा क्योंकि स्ट्रिंग है तो हो सकती है। समझना इस बात को, आई होप आपको समझ आ रहा होगा। हटा देते एक बार इसके लिए इसको, एंड आ जाते हैं इस पे। अब मैं आया प्लस हो गया, यहाँ पे ट्रैवल हो गया। अब मैं आ गया मल्टीप्लाई पे, अगेन क्या है, ऑपरेटर है, तो मैं क्या करूंगा, इसको उठा के वैल्यू वन पॉप करा, वैल्यू टू, ऑपरेशन है मेरा मल्टीप्लाई, तो अगेन मेरे को क्या काम करना होगा, वैल्यू वन वैल्यू टू और बाद में ऑपरेशन, क्योंकि postfix है। इसको एज अ स्ट्रिंग उठा के मेरे को रख देना है यहाँ पे। बहुत बढ़िया, बहुत ही ज्यादा बढ़िया। अब आगे देखते हैं, अब हम आ गए डिवाइड पे, ठीक है। अब हम कहाँ आ गए यार, डिवाइड पे। तो मैं अगेन क्या करूंगा, क्योंकि डिवाइड एक नॉन नंबर है, नंबर नहीं है, ऑपरेटर है, तो मैं इसको उठा के रखूंगा वैल्यू वन में, इसको उठा के रखूंगा वैल्यू टू में, ऑपरेटर है डिवाइड, तो मैं यहाँ पे क्या लिखूंगा, सबसे पहले वैल्यू वन वैल्यू वन, फिर मैं लिखूंगा वैल्यू टू, फिर मैं लिखूंगा ऑपरेटर। बहुत बढ़िया, ठीक है, बहुत बढ़िया। इसको हटा देते हैं, इधर आ जाते हैं। फिर हम आ गए यहाँ पे नाइन पे। नाइन क्या है? नंबर है, पुश, सोचना ही नहीं है, नंबर है, पुश। फिर मैं आ गया माइनस पे, माइनस क्या है? ऑपरेटर है। तो आप करो दो चीज़ों को पॉप, ये मेरी वैल्यू वन बन गई, ये मेरी वैल्यू टू बन गई इतनी बड़ी सी, ठीक है, और मेरा ऑपरेटर ये है, ठीक है। स्टैक को थोड़ा चौड़ा बना देते हैं अब। अब अगेन मेरे को क्या करना है, मेरे को लिखना है वैल्यू वन, ठीक है, उसमें अपेंड कर दो किस स्ट्रिंग को, सॉरी वैल्यू वन ये था, आई एम सो सॉरी, मेरे को लिखना है वैल्यू वन, फिर अपेंड कर दो इसमें वैल्यू टू को, और लास्ट में लगा दो ऑपरेटर। तो आप जानते हो यही था मेरा postfix, लास्ट में ये बच गया, ये लूप खत्म हो गया, इस चीज को प्रिंट करा दो, दैट्स इट। prefix से postfix बनाना कितना ज्यादा आसान है यार, ठीक है। अब ऐसे ही postfix से आप prefix बना सकते हो, लेकिन वो काम आप खुद करना है यार, ठीक है। अब ये आपका होमवर्क रहेगा, क्योंकि अगर ये आपसे नहीं हुआ इसका मतलब आपको चीज़ें समझ नहीं आ रही है, आपको वापस से देखने की जरूरत है। होमवर्क क्या है, postfix से आपको prefix बनाना है। अगेन सेम काम है, एक ही स्टैक से काम करना है, बट यहाँ पे आपको ध्यान रखना है जब आप पॉप कर रहे हो चीज़ें, अगेन आप पहले सबसे पहले postfix से prefix बना रहे हो ना, तो जो भी एक्सप्रेशन आपको दे रखा है आप उसमें सीधा चलोगे, उल्टा नहीं चलोगे। Rule number one. Rule number two, अगर कोई नंबर आ रहा है पुश करो सीधा, ठीक है, और as a string, string in बनाना है मेरे को, स्टैक पुश करना है, और जैसे ही मेरा कोई ऑपरेटर आ रहा है तो दोनों चीज़ों को मेरे को पॉप करना है, लेकिन ऊपर वाला वैल्यू टू होगा, नीचे वाला वैल्यू वन, क्योंकि डिफरेंस है, ठीक है। सीधा चल रहा हूँ मैं, उल्टा चलने में अलग डिफरेंस होता है, ठीक है। आ जाते हैं इधर, इसका कोड करके देखते हैं फटाफट यार। कोड बिल्कुल सेम टू सेम होगा। stacks में आ जाते हैं, यहाँ पे लिखते हैं यार प्री टू पोस्ट, ठीक है, डॉट Java. तो यहाँ पे एक काम करते हैं, जो हमारा prefix Evaluation है ना, सेम टू सेम इसको हमें उठाना है, ठीक है, सेम टू सेम इसको हमें उठाना है। पहले लिख लेता हूँ P S V M, prefix evaluation को ले आओ। जैसे prefix को इवैल्यूएट करना था, अब मेरे को बस इवैल्यूएट नहीं करना, उसे कन्वर्ट करना है। तो कोई बड़ी चीज़ नहीं है यार, यहाँ आ जाते हैं, देखते हैं। मुझे अगेन ये देखो prefix expression मुझे यहाँ पे दे रखा है, तो मैं स्टैक स्ट्रिंग बनाऊंगा। यहाँ पे बस ये ध्यान रखना है आपको, स्टैक स्ट्रिंग बनाना है मेरे को, ठीक है। अब मैंने क्या किया, मैं लूप अगेन उल्टा ही चलाऊंगा, क्योंकि prefix से कुछ जा रहा हूँ, सब कुछ सही है। अगेन मेरे को ये अभी भी देखना है कि जो कैरेक्टर है क्या वो एक्चुअली में एक नंबर है, मतलब उसका एस्काई वैल्यू से। अगर नंबर है तो आप एक काम करो, पुश कर दो, लेकिन पुश क्या करना है आपको, आपको पुश वो कैरेक्टर ही करना है, आपको ये कैरेक्टर ही पुश करना है एज स्ट्रिंग। तो एक काम कीजिए, अगर मैं सी एच भी लिखूंगा तो एरर ही आएगा यहाँ पे। आप अगर ये लिखोगे C H plus empty string तो सही हो जाएगा, समझ रहे हो ना। जैसे अगर सिक्स आया तो उसको बस इसमें ऐड कर दो, ठीक है, किसमें, स्ट्रिंग में। ऐसे आप कर सकते हो इस चीज़ को आराम से, ठीक है भाई, बहुत ही बढ़िया। आप इनफैक्ट टाइप कास्ट भी कर सकते हो आई बिलीव, ठीक है। अगर आप लिखते हो स्ट्रिंग, हाँ ये देखो, और यहाँ पे लिख दोगे सी एच, तो अच्छा नहीं, स्ट्रिंग के साथ टाइप कास्टिंग नहीं हो रही है, ठीक है, ऑल राइट। एनीवेज वो हमारे इंट और कैर वाली बातें होती है, फिर मैं ज़्यादा दिमाग लगा रहा था। तो यहाँ पे देखिए यार कैर प्लस हमारा सी एच प्लस क्या आ गया, ये बहुत बढ़िया। अब एल्स की कंडीशन में वो क्या देखना था यार, यहाँ पे इंट वैल्यू वन नहीं होगी मेरी, यहाँ पे स्ट्रिंग की वैल्यू होगी, ये भी क्या होगी, स्ट्रिंग की वैल्यू होने वाली है। अब यहाँ पे अच्छी बात पता है क्या है, क्योंकि मैं कन्वर्ट कर रहा हूँ किसी चीज में तो मुझे फर्क ही नहीं पड़ता, क्योंकि मैं यहाँ पे कुछ प्लस माइनस तो करूंगा ही नहीं, तो इन सबको हटाओ, मुझे बस देखना है कि यार मेरा ऑपरेटर कौन सा है, और ऑपरेटर मुझे पता है क्या है, ठीक है। इनफैक्ट वापस से भी हम लिख सकते हैं char O P is equal to C H, यही तो मेरा ऑपरेटर था, बार बार लिखने की जरूरत नहीं थी लेकिन फिर भी मैंने लिख दिया। तो मेरे पास तीनों चीजें आ गई है। अब मेरे को prefix to postfix करना है। postfix में हमेशा क्या होता है, वैल्यू वन, वैल्यू टू, ऑपरेटर। तो यहाँ पे मैं एक नई स्ट्रिंग बनाऊंगा, मैं यहाँ पे लिखूंगा string T is equal to V one, ठीक है, प्लस वी टू प्लस यहाँ पे लिख दो ओ पी, ठीक है, या सी एच सीधा सी एच लिख सकते थे, इसकी जरूरत ही नहीं थी, ये बस आपको एक्सप्लेनेशन के लिए ताकि आसान रहे, ठीक है। और क्योंकि ये दोनों स्ट्रिंग्स है तो चाहे कुछ भी आप एंड में ऐड करो वो भी स्ट्रिंग बन जाता है टोटल। तो बहुत बढ़िया है, देखो ये बन गया मेरा string. And at the end आपको एक काम भी करना है कि भाई अपने वैल्यू में फिर पुश भी करनी है ना वो चीज़ यार, ऐसे ही थोड़ा ना, इस स्ट्रिंग को पुश कर दो, टी स्ट्रिंग को मैंने पुश कर दिया, दैट्स इट। अब एक बार रन करके देखते हैं इस कोड को, रन किया तो आप देख सकते हो बहुत बढ़िया, ये देखो ये आंसर आया है, चाहे तो आपको दिखा देता हूँ, ये देखो again yes this is postfix, this is prefix, ठीक है। कितना ज़्यादा सिंपल है यार, इसमें मतलब मेहनत है ही नहीं इनफैक्ट। अब आपका होमवर्क है कि आप इसका उल्टा करोगे, ये तो प्री टू पोस्ट है, आप पोस्ट टू प्री करने वाले हो, ऑलमोस्ट सेम ही है। हम आगे बढ़ते हैं, हम अगला क्वेश्चन करते हैं जो कि है conversion of a prefix to infix. Conversion of a prefix to infix. एक काम करते हैं, इसको हम होमवर्क रखेंगे, इसको हम होमवर्क रखेंगे। हम यहाँ पे लिख लेते हैं ये, हम यहाँ पे लिख लेते हैं कि आपको सॉल्व करना है ये, क्या सॉल्व करना है आपको, आपको सॉल्व करना है यहाँ पे postfix से आपको, आपको postfix गिवन है, आपको कन्वर्ट करना है postfix to infix. Post to pre तो आपके लिए होमवर्क है, ठीक है। तो अब ये समझाऊंगा तो थोड़ा आइडिया लग जाएगा आपको, टेंशन नहीं होगी इतनी। तो सबसे पहले एक postfix expression लिखते हैं यहाँ पे नाइन फाइव थ्री, फिर plus four into six divided by, और ये अगेन बिल्कुल सेम काम है। जब हमने यार इस postfix वाले की जो स्ट्रिंग थी, जब हमने इसकी Evaluation की थी तो वो क्या किया था, Evaluation के टाइम मैंने एक स्टैक बनाया था बस, जिसका नाम वैल रख दिया था। और मैं क्या कर रहा था, अगर नाइन आया तो पुश, फाइव आया तो पुश, थ्री आया तो पुश, फिर जब प्लस आया तो थ्री और five pop, five plus three eight add, फिर फोर आया तो मैंने क्या किया पुश, फिर मल्टीप्लाई आया तो फोर और एट निकल गए, बत्तीस आ गया, फिर सिक्स आया पुश, फिर डिवाइड आया सिक्स और ये thirty two divide by six five यहाँ पे पुश हो गया, फिर माइनस आया ये और ये उड़ गए, nine minus five four, at the end रह गया। ऑलमोस्ट यहाँ पे मेरे को सेम काम करना है, बस यहाँ पे आप देखना फर्क ये है, ऑफकोर्स यहाँ पे क्योंकि मेरे को ये कन्वर्ट करना है और ये चीज़ प्रिंट करनी होगी infix, तो मैं स्ट्रिंग का स्टैक बनाऊंगा।
ठीक है, स्टैक ऑफ स्ट्रिंग, वही सेम काम करूंगा यहाँ पे, स्टैक ऑफ स्ट्रिंग। अगेन मैं यहाँ पे देखूंगा क्या ये नाइन है, नंबर है, पुश कर दो, एज अ स्ट्रिंग पुश करो। फाइव है तो पुश कर दो, थ्री है तो पुश कर दो। फिर जैसे ही प्लस आ गया रुक जाओ, एक काम करो यहाँ पे आप लिखो स्ट्रिंग स्ट्रिंग वैल्यू टू, क्योंकि postfix है ना तो ये ऊपर की वैल्यू टू है, ये वैल्यू वन है। इवन infix में भी यही काम होते हैं, बस prefix में वो आता था, ठीक है, उल्टा, क्योंकि मैं उल्टा चलता था तो उसमें भी सीधा चलता तो ऐसा नहीं होता। स्ट्रिंग वैल्यू टू के अंदर डाल दो यार, पॉप करके ये ले आओ, ठीक है, पॉप करके ले आओ अपनी ये, और फिर आप यहाँ पे लिखो स्ट्रिंग वैल्यू वन और इसमें उठा के ले आओ एक और, बस ये आपको काम करना है। और ऑफ कोर्स आपका जो कैरेक्टर ओपी है, कैर ओपी है, वो आपका प्लस था अभी, तो आपको कुछ नहीं करना, आपको एक्चुअली में ऐसा नहीं करना कि भाई फाइव प्लस थ्री, ठीक है, फाइव प्लस थ्री करके यहाँ रिटर्न नहीं करना, नहीं, मुझे infix प्रिंट कराना है वो ऑपरेशन जो है। अब यहाँ पे ना एक छोटा सा वो इशू है बस, मतलब इशू तो नहीं है, लेकिन आप ये चीज़ प्लीज़ समझना कि मैं क्यों करूँगा ये चीज़, ठीक है। Infix में कभी भी अब जैसे मेरे को क्या करना है, फिर infix का मतलब होता है मेरा, infix का मतलब होता है वैल्यू वन ऑपरेटर वैल्यू टू। तो आप ये सोचोगे ठीक है, हमने लिखा वैल्यू वन प्लस थ्री, फिर हम यहाँ पे ये ऐड कर देते हैं five plus three as a string, ठीक है, एज अ स्ट्रिंग मैंने ऐड कर दिया, सब कुछ सही है। लेकिन आपको यहाँ पे हमेशा एक और चीज़ करनी पड़ेगी, क्या, जो भी आपका ये बन रहा है ना, कभी भी बन रहा है, तो उसमें ना दोनों तरफ ब्रैकेट जरूर लगा लो, फिर उसको पुश करना, समझना मेरी बात, ये ज़रूरी है, क्योंकि हर बार प्रायोरिटी, जैसे जब हम ब्रैकेट से आ रहे होते हैं postfix पे, एक बात समझना, infix से postfix पे, तो तब तो मैं ब्रैकेट्स हटा देता हूँ postfix के अंदर, लेकिन वो वापस कैसे लाए जाएंगे, तो इसमें एक्स्ट्रा ब्रैकेट्स भी आ जाएंगे कुछ, इसलिए हमें हर समय ब्रैकेट्स रखने हैं ताकि वो प्रेफरेंस मेरी रहे, ठीक है। तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा, फाइव प्लस थ्री की जगह जो भी चीज़ मेरी बन रही है, ज़्यादा मेहनत नहीं है, फाइव प्लस थ्री की जगह मैं ये डाल दूंगा, ठीक है, सोचना ही नहीं है ज़्यादा। बहुत बढ़िया, आगे बढ़ते हैं यार, इनको हटाते हैं। अब मैं सीधा चल रहा था ना, नाइन हो गया, फाइव हो गया, थ्री हो गया, प्लस हो गया, अब मैं आया फोर पे, फोर क्या है, नंबर है, पुश कर दो, ठीक है। फिर मैं आया मल्टीप्लाई पे, क्या है, ऑपरेटर है, ठीक है, तो मल्टीप्लाई ऑपरेटर है। फिर आपने ऊपर वाला पॉप किया, इधर रख दिया, फिर एक और पॉप किया, इधर रख दिया, एंड अगेन अब जो आप चीज़ पुश करने वाले हो वो क्या होने वाली है यार, वैल्यू वन ओपी वैल्यू टू, और वो भी ऐसे bracket value one OP value two. तो यहाँ पे मैं लिखूंगा ब्रैकेट वैल्यू वन कितनी है, bracket five plus three bracket close, OP कितना है मल्टीप्लाई, और हमारा वैल्यू टू क्या है फोर, ब्रैकेट क्लोज। तो ये मैंने पुश कर दिया, बहुत ज़्यादा सिंपल। आगे बढ़ते यार, इसको हटाते हैं। अब अब मैं आ गया यार यहाँ पे सिक्स पे, नंबर है तो पुश कर दिया। फिर मैं आ गया यहाँ पे डिवाइड पे, ऑपरेटर है तो एक काम करो यार, अगर ऑपरेटर है तो ये मेरा वैल्यू टू हो गया, ये उठा के यहाँ पे आ गया वैल्यू वन, एंड मेरा ऑपरेटर था डिवाइड। तो अगेन मुझे क्या काम करना है, मुझे सबसे पहले लिखना है ब्रैकेट, फिर वैल्यू वन को उठा लो, वैल्यू वन अपने आप में ये है, वैल्यू वन अपने आप में ये है फाइव प्लस थ्री फिर मल्टीप्लाइड बाय फोर, ये वैल्यू वन है अपने आप में, और फिर ऑपरेटर क्या है, डिवाइड है, और वैल्यू टू क्या है, सिक्स है, ब्रैकेट क्लोज। समझ रहे हो ना यार, थोड़ा बड़ा स्टैक बनाना पड़ेगा मेरे को, चौड़ा स्टैक थोड़ा, बहुत बढ़िया। आगे बढ़ते हैं, इसको हटाते हैं। अब लास्ट मेरा रह गया सिर्फ, यहाँ पे आ गया माइनस, क्या है, ऑपरेटर है, ऑपरेटर है तो यार इसको उठाओ यहाँ रखो, तो फिर नाइन को उठाओ यहाँ रखो, ऑपरेटर है मेरा माइनस, तो अगेन आप लिखोगे ब्रैकेट, फिर आप लिखोगे वैल्यू वन, वैल्यू वन है नाइन, फिर आप लिखोगे ऑपरेटर माइनस, फिर आप ये पूरी की पूरी चीज़ लिख दोगे उठा के, जो कि यहाँ पे ले आते हैं, फिर आप लिखोगे वैल्यू टू एंड फिर आप बंद कर दोगे, ठीक है। तो this will be the final answer. अब अगेन आपने ये सोचा होगा यार एक्चुअली में जो हमारा infix था पहले वो तो ये था सिर्फ nine minus five plus three, अगर आपको याद हो, into four divide by six, yes, and इस infix का conversion यही है, लेकिन ये भी सही है, इस infix का conversion भी यही है। एट द एंड अगर आप देखोगे तो इसमें भी सबसे पहले ये फाइव प्लस थ्री सॉल्व हो रहा है, ये एट बन रहा है, फिर एट द एंड ये एट इंटू फोर सॉल्व हो रहा है, ठीक है, होना वही था। तो इसलिए हम यार यहाँ पे ब्रैकेट्स फिर भी लगा देते हैं, क्योंकि अगर हम ब्रैकेट नहीं लगाते ना तो यार कुछ ऐसा होता, नाइन माइनस, अगर ब्रैकेट नहीं लगाते तो ये देखो five into three multiplied by four divided by six, जबकि ये गलत हो जाता, इसमें पहले यार हमारा क्या होता, थ्री इंटू फोर सॉल्व होता, ये नहीं होता, तो इसलिए ब्रैकेट लगाना जरूरी है। तो एक बार लिखते हैं postfix to infix, again very very simple यार, वही postfix to prefix वाली बातें ही हो रही थी ऑलमोस्ट मेरी, ठीक है, जो हमने नहीं किया। तो यहाँ पे आ जाते हैं new Java class post to in, ठीक है, dot Java, very very simple. तो यहाँ पे एक काम करते हैं, public static void main and अपना postfix वाला ले आते हैं यार, postfix evaluation, copy paste करना है यार इसको, ठीक है। जैसे मैंने postfix को इवैल्यूएट किया था पोस्ट टू इन, तो ये वापस ले आओ, ये मुझे एक postfix expression दे रखा है। तो अगेन मैं एक स्टैक बनाऊंगा, लेकिन स्टैक बनाऊंगा यार मैं, ओ सॉरी, स्टैक बनाऊंगा मैं यार यहाँ पे स्ट्रिंग का, ठीक है, स्टैक बनाऊंगा स्ट्रिंग का, वही नॉर्मल अपना लूप चलाऊंगा, कैरेक्टर निकालूंगा, एस्काई वैल्यू निकालूंगा, लेकिन डिफरेंस बीइंग यहाँ पे मैं ये चीज़ नहीं पुश करने वाला, यहाँ पे मैं डालूंगा ये अपना वही जो कैरेक्टर था प्लस ये, अगर कैरेक्टर में जीरो था तो बस स्ट्रिंग एज अ स्ट्रिंग डालना है मेरे को, एल्स में अगेन यहाँ पे आप लिख दोगे यार स्ट्रिंग, यहाँ पे भी आप लिख दोगे यार स्ट्रिंग, और ये सारी चीज़ों को हटाओ, इनकी ज़रूरत नहीं है। आपने स्ट्रिंग वैल्यू टू निकाला, वैल्यू वन निकाला, अब एक बार कैरेक्टर ओपी भी निकाल लेते हैं यार। कैरेक्टर ओपी हमारा वही कैरेक्टर ही था, ज़्यादा कुछ मेहनत नहीं करनी। और आपको क्या करना था, infix बनाना है। Infix होता है वैल्यू वन ऑपरेटर वैल्यू टू, तो आप एक नई स्ट्रिंग बना दो, string T is equal to या कोई भी नाम, अब यहाँ पे लिखो again value one plus operator plus value two, बस आपको ये चेंज करना है। एंड फिर आपको क्या कर देना यार, अपने क्या कहते हैं स्टैक के अंदर इसको पुश कर दो। बहुत ही बढ़िया, अब देखना आंसर बिल्कुल सही आएगा, infix आंसर आ जाएगा यहाँ पे, ये देखिए infix.
ठीक है, लेकिन इसमें एक दिक्कत है, मैंने ब्रैकेट्स नहीं डाले। तो ब्रैकेट्स के लिए हमेशा हम क्या करेंगे, जब हम स्ट्रिंग बना रहे होंगे ना तो हम एक काम कर लेंगे, इधर ही आ जाएंगे सबसे पहले तो ना यार, कि एक यहाँ पे या एज अ स्ट्रिंग भी कर सकते हो, कैरेक्टर डाल दिया, फिर यहाँ पे लिख दो प्लस, एंड एंड में भी आप ये लिख सकते हो यार ऐसे। ठीक है, अब देखना, अब बिल्कुल सही आएगा आंसर, हर जगह ब्रैकेट लग जाएंगे। और ठीक है, तो this is the infix expression for this postfix. I hope आपको ये चीज़ें समझ आ रही होगी। अब आपका होमवर्क क्या है यार, यहाँ पे postfix to infix तो मैंने कर दिया, आपका होमवर्क है prefix. आपका क्या होमवर्क है यार, prefix से आपको infix पे जाना है। तो अगेन सेम काम है, prefix की Evaluation मैंने आपको दिखा दी थी, उसी में चेंजेस करने हैं यार, कोई बड़ी बात नहीं है। ठीक है, तो यार आगे बढ़ते हैं। आज के लेक्चर में हमने जो है postfix, ठीक है, अभी तक prefix और हमने क्या कहते हैं infix, ये तीनों चीज़ें क्या है अच्छे से अच्छे से देख लिया, अच्छे से देख लिया, राइट। अब मैं आपको दो यहाँ पे बोनस क्वेश्चंस कराने वाला हूँ, ठीक है, जो कि मैंने स्टार्टिंग में प्रॉमिस किया था वीडियो के अंदर। तो जो भी यार ये नहीं देख रहा वो अपना लॉस करा रहा है बेसिकली। तो यार आगे बढ़ते हैं और बोनस क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं। जो पहला क्वेश्चन है मेरा यार, पहला क्वेश्चन है मेरा यहाँ पे सेलिब्रिटी प्रॉब्लम। ठीक है, पहला क्वेश्चन है यार सेलिब्रिटी प्रॉब्लम। यार काफ़ी लोगों को ना ये पता ही नहीं लग पाता कि ये एक स्टैक का क्वेश्चन है, मेरे को भी नहीं पता लगा था। ऑल्दो जब मैंने इसको सॉल्व किया तो और भी अच्छे तरीके से सॉल्व कर लिया, लेकिन स्टैक से ही इसको सॉल्व करने में मज़ा आता है। सेलिब्रिटी प्रॉब्लम यार क्या कहती है, तो इसके लिए एक काम करते हैं, एक बार इंटरनेट पे जाते हैं और उस क्वेश्चन को रीड करते हैं ताकि आपको आइडिया लगे कि एक्चुअली में सेलिब्रिटी है क्या। ठीक है, तो आ जाते हैं एक बार यार अपने, आई बिलीव हमारा जीएफजी पे था सेलिब्रिटी, ठीक है, प्रॉब्लम, क्रिकेट लीग नहीं यार, द सेलिब्रिटी प्रॉब्लम। ठीक है, तो एक बार आते हैं यार, सॉल्व करते हैं इसको, आपको समझाता हूँ कि इस क्वेश्चन में है क्या। यहाँ पे आ जाते हैं यार क्वेश्चन समझने की उस पे आते हैं। मैं भी डार्क मोड डार्क मोड कर रहा हूँ। तो यार मेरे को ऐसा क्वेश्चन कुछ दे रखा है, इसको Java पे ले आते हैं सबसे पहले तो, राइट, कि अगेन मेरे को एक फंक्शन दे रखा है इंट सेलिब्रिटी, राइट, और मुझे बेसिकली क्या करना है, एक तो मेरे को यार यहाँ पे टू डी एरे दे रखा है, टू डी एरे है, ठीक है, कैपिटल एम नाम से एक टू डी एरे है, और यहाँ पे दे रखा है मेरे को एन, ठीक है, एन क्या है यार मेरा, एन मेरा इसका साइज है, मुझे एक स्क्वायर मैट्रिक्स दे रखी है यहाँ पे। अब एक बार क्वेश्चन पढ़ते हैं यार, a celebrity is a person who is known to all but does not know anyone at a party. ठीक है, फॉर एग्जाम्पल यार ऐसा सीन है कि आप मान लीजिए जैसे मैं हूँ, ठीक है, तो मेरे घर पे चार लोग हैं, मैं, मेरी मम्मी, मेरे पापा और मेरी बहन, ठीक है, और मान लेते हैं यार एक पांचवा इंसान है जो कि एक सेलिब्रिटी है, ठीक है, मान लेते हैं शाहरुख खान। अब यार हम चारों ऑफकोर्स शाहरुख खान को जानते हैं और शाहरुख खान हम में से किसी को नहीं जानता, तो वो एक सेलिब्रिटी हुआ, ठीक है। अब ऐसा मतलब वैसे ट्रू नहीं है, हो सकता है हम जानते होते, बट इन जनरल इस क्वेश्चन का मतलब है सेलिब्रिटी वो इंसान है जो किसी को भी नहीं जानता, अपनी चौड़ में है, और सारे लोग उसको जानते हैं, तभी वो सेलिब्रिटी है।
लेकिन अगर ऐसा हुआ कि जैसे फॉर एग्जाम्पल अब जैसे अलग सर है, अलग सर भी एक सेलिब्रिटी है हमारे यहाँ पे, राइट। अब मैं अलग सर को जानता हूँ, लेकिन मेरे घर वाले अलग सर को नहीं जानते हैं। मतलब मेरे घर, सॉरी, मैं और मेरे घर वाले हम सब अलग सर को जानते हैं क्योंकि वो सेलिब्रिटी है, ठीक है। लेकिन अलग सर मेरे घर में से मुझे जानते हैं और किसी को नहीं, तो क्या वो सेलिब्रिटी हुए इस क्वेश्चन के हिसाब से? नहीं हुए वो सेलिब्रिटी। वो सेलिब्रिटी तब होते जब वो मुझे नहीं जानते, ठीक है। तो ये आप बात समझना, इसका बेसिकली मीनिंग ये था यहाँ के सेलिब्रिटी का, ठीक है। तो देखो आपको क्या दे रखा है यार यहाँ पे, अगर आपको एक पार्टी में जा रहे हो जहाँ पे एन लोग हैं, ठीक है, तो आपको बताना है कि यार उस पार्टी में कोई सेलिब्रिटी है या नहीं है। अब इसका आंसर ये भी हो सकता है कि सेलिब्रिटी कोई भी नहीं है, सब एक ना एक को जानते ही है किसी ना किसी को, ठीक है। तो यहाँ पे क्या दे रखा है मेरे को, एक square matrix N cross N size का मुझे दे रखा है, उसका नाम है कैपिटल एम, ठीक है। ये बस मुझे क्या बता रहा है, it is use to represent people at the party such that if an element of row I and column J is set to one, it means कि दोनों एक दूसरे को यार जानते हैं, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखना एक चीज यार, यहाँ मतलब आई जे को जानता है। तो अब एक बार देखते हैं यार कि क्या सीन है। पहली बात, एक तो यहाँ पे एक दो वो देखते हैं हम मैट्रिक्स। अगर मुझे दे रखा है कुछ ऐसा zero one zero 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 zero, और कोई बड़ा केस नहीं है क्या इनके पास, चलो इसी को उठा लेते हैं। मैं आपको एक टेस्ट केस दिखाता हूँ। मान लेते हैं मेरा n is equal to three है, यानी कि तीन लोग हैं वहाँ पे, और मेरा जो मैट्रिक्स है वो कुछ ऐसा दे रखा है मुझे, मैट्रिक्स कुछ ऐसा दे रखा है ज़ीरो वन ज़ीरो और ज़ीरो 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 और ज़ीरो वन ज़ीरो, ठीक है। ये मुझे मेरा मैट्रिक्स दे रखा है यहाँ पे, बहुत बढ़िया, सही है। अब इसको टू डी आर ए के फॉर्म में ही लिखते हैं ना यार, ताकि आपको बढ़िया लगे थोड़ा, मुझे तो बढ़िया लग ही रहा है ये। हम्म तो ये मेरे को दे रखा है मैट्रिक्स। अब इस मैट्रिक्स का ना मैं आपको मतलब समझाता हूँ। ये मान लेते हैं मेरा जीरोथ रो है, मतलब ये जीरोथ पर्सन है, ये फर्स्ट पर्सन है, ये सेकंड पर्सन है, और ये मेरे कॉलम्स है। अब कॉलम्स क्या डिनोट करते हैं समझाता हूँ। ये क्या लिखा है मैंने, जीरो। जीरो का मतलब जीरोथ पर्सन अपने आप को नहीं जानता। ये अपने आप को जानने की बात कुछ नहीं है, बेसिकली ये रिडंडेंट है। ये जो डायगोनल होगा ये मेरा हमेशा जीरो होगा, क्योंकि मैं खुद को जानता हूँ नहीं जानता हूँ एक वैलिड क्वेश्चन नहीं है इस क्वेश्चन के हिसाब से, वो नॉनसेंस चीज़ है इस क्वेश्चन के हिसाब से। तो मैं आ जाता हूँ इधर, जो जीरो है क्या वन को जानता है? हाँ, इसलिए यहाँ पे वन टिक हो रखा है। जो जीरो है क्या वो टू को जानता है? नहीं, जीरो का मतलब नहीं, इस जीरो का मतलब, ठीक है। तो क्या जीरो एक सेलिब्रिटी हुआ? नहीं। क्यों? सेलिब्रिटी यार वो होता है जो किसी को भी नहीं जानता। तो वन में भी अगर ये होता ना तो ये सेलिब्रिटी होता। अब आ जाते हैं हम इस पे, वन पे। क्या वन जीरो को जानता है? इसको नहीं जानता। क्या जो वन है वो टू को जानता है? नहीं जानता। तो ये एक सेलिब्रिटी है, जो जितने भी बाकी लोग हैं उनको किसी को भी नहीं जानता तो सेलिब्रिटी है। इसको तो आप रिडंडेंट समझो, इसकी तो हमें कोई ज़रूरत ही नहीं है। इनफैक्ट इसका कलर बदल देता हूँ, ये हमेशा जीरो होंगे, आपको इनसे लेना देना ही नहीं है।
अब आ जाते हैं, जैसे वन एक सेलिब्रिटी है, यहाँ पे लिख लो वन इज सेलिब्रिटी। अब आपको कुछ स्पेशल समझाऊंगा यहाँ पे। यहाँ पे आ गया टू, क्या टू जीरो को जानता है? नहीं। क्या टू मेरा वन को जानता है? हाँ। क्या टू मेरा टू को जानता है? क्या टू मेरा टू को जानता है? नहीं, वो तो नहीं होगा। तो क्या टू एक सेलिब्रिटी है यहाँ पे? नहीं। टू क्या है? एक सेलिब्रिटी नहीं है। क्यों? क्योंकि टू मेरा यार क्या है यार, टू मेरा सेलिब्रिटी इसलिए नहीं है क्योंकि वो वन को जानता है। अगर वो वन को नहीं जानता होता तो वो एक सेलिब्रिटी होता। अच्छा, अब आपके दिमाग में क्वेश्चन आ रहा होगा यार हमें तो यहाँ पे सेलिब्रिटी निकालना है, मतलब अगर वन इंडेक्स है तो मेरे को इसका आंसर होगा वन, रिटर्न वन। अब आप ये सोच रहे होगे ना यार एक से ज़्यादा सेलिब्रिटी भी तो हो सकते हैं। एक बार सोच के देखो, थोड़ा सा विचार करो, ऐसा कभी हो सकता है कि यार एक से ज़्यादा सेलिब्रिटी हो? जवाब है बिल्कुल भी नहीं। एक बार यहाँ पे सिचुएशन क्रिएट करने की कोशिश करते हैं। हमने देखा जो वन है, जब सारी रो मेरी जीरो होगी तो सिंपल मीनिंग है कि सेलिब्रिटी है। बेसिक अगर मैं आपको बताऊं, किसी भी नंबर की अगर सारी चीज़ें मेरी यहाँ पे जीरो है तो वो एक सेलिब्रिटी है। तो अगर इस कोड का आपको एक सस्ता सा आंसर निकालना है तो आप क्या कर सकते हो, पूरे मैट्रिक्स में ट्रैवल कर लो, तो आपका n cross n time complexity आ जाएगा, यानी कि ओ ऑफ एन स्क्वायर आपकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी आ जाएगी। यहाँ पे पूरे मैट्रिक्स में ट्रैवल करो, आपको पता लग जाएगा सेलिब्रिटी कौन है। बहुत सिंपल, पूरे मैट्रिक्स में ट्रैवल करो, आपको पता लग जाएगा सेलिब्रिटी कौन है। काफी सिंपल बात नहीं है यार ये। हाँ, मगर पूरी रो मेरी जीरो सेट हो रखी होगी, इसका मतलब वो सेलेब है, राइट। अब बात आ जाती है इस पे कि क्या दो सेलिब्रिटी हो सकते हैं या मल्टीपल। इधर आ जाते हैं तो टू क्या है, जीरो को नहीं जानता, ठीक है, अच्छी बात है, नहीं जानता तो ही सेलिब्रिटी बनता है। एक बार एक काम करते हैं, इसकी जगह जीरो लिख देते हैं। अब यहाँ पे क्या लिखा है, जो टू है वो यार वन को नहीं जानता, जो टू है वो वन को नहीं जानता। तो आप सोच रहे हो कि यार अब टू जो है, टू तो किसी को भी नहीं जानता, तो टू भी एक सेलिब्रिटी होना चाहिए, टू इज सेलेब। नहीं, रॉन्ग। इनफैक्ट अब वन भी सेलिब्रिटी नहीं रहा। सेलिब्रिटी की दो कंडीशंस थी, वापस आ जाते हैं यहाँ पे। सेलिब्रिटी की दो कंडीशंस थी, सिर्फ ये नहीं है कि इसकी पूरी रो मेरी जीरो है। मतलब अगर कोई सेलिब्रिटी है, पहली बात तो वो किसी को भी नहीं जानता। ये जो नंबर है डिनोट करता है वन क्या इसको जानता है, इसको जानता है, इसको जानता है, वो किसी को भी नहीं जानता, point number one. Point number two, कोई और मतलब सारे इसको जानते हैं। सेलिब्रिटी वो होता है ना जिसको सब जानते हैं पर वो किसी को नहीं जानता। तो वन इसलिए भी सेलिब्रिटी है क्योंकि देखो जीरो भी वन को जानता है और जो बचे हुए जितने भी लोग हैं टू, टू भी वन को जानता है, ठीक है, जीरो भी वन को जानता है और टू भी वन को जानता है। तो जो कंडीशंस है वो आपकी बेसिकली ये हो गई कि कोई भी रो नंबर जिसका ये पूरी की पूरी रो मेरी जीरो है और जो पूरा का पूरा इसका ही कॉलम है, वन का कॉलम है, वो पूरा वन है एक्सेप्ट वन इटसेल्फ, वो तो हमेशा ही जीरो होगा, इसका इसलिए कलर भी मैंने अलग रखा था, ठीक है, वो तो हमेशा ही मेरा जीरो होगा। तो ये सारे वन होने चाहिए और यहाँ पे सारे जीरो होने चाहिए। अगर मान लेते हैं टू सेलिब्रिटी होता तो यहाँ पे सारे जीरो होते और यहाँ पे सारे वन होते, ठीक है। तो अगर मैं टू को सेलिब्रिटी बनाने की कोशिश करूं ऐसे कि भाई टू किसी को नहीं जानता, तो टू फिर भी सेलिब्रिटी नहीं है। इनफैक्ट अब वन भी सेलिब्रिटी नहीं रहा, क्योंकि वन को सब नहीं जानते, टू नहीं जानता, ठीक है। तो ये क्वेश्चन है हमारा। अब यार अगेन इस क्वेश्चन में बेसिकली दे क्या रखा है, यहाँ देखो, can you optimize it to order of n time complexity. आप सोचोगे कैसे यार, जब मेरा जो पूरा एरे है उसमें एन क्रॉस एन एलिमेंट्स है, ये तो ऑब्वियस सी बात है, तो अगर मैं हर एलिमेंट पे ट्रैवर्स करता हूं तो O of n square time complexity तो वहीं लग गई, तो वो हमें नहीं करना। तो इसका क्या मतलब है, हमें पूरा एरे ट्रैवल करने की जरूरत ही नहीं है, हमें पूरा एरे ट्रैवल करने की जरूरत ही नहीं है। अब इसको हम पता है कैसे सॉल्व करेंगे, यूजिंग stacks. अब मैं आपको समझाता हूं कि कैसे करना है ये क्वेश्चन, बेहद आसान क्वेश्चन है, ठीक है, बेहद आसान। यूजिंग stacks आपको ऑर्डर ऑफ एन में सॉल्व करना होगा। आपको क्या करना है, सबसे पहले यार, यार आप एक एम्प्टी स्टैक बनाने वाले हो, आप बना दोगे एक एम्प्टी स्टैक जिसका आप नाम रख दो यार कुछ भी, जैसे मैंने नाम रख दिया एस टी। अब इसमें आप क्या करोगे यार, जितनी भी आपको इंडेक्स दे रखा है, कोई भी इंडेक्स दे रखा है इन जनरल, जैसे आपको अगर नंबर एन दे रखा है, एन इज इक्वल टू थ्री, तो ऑब्वियसली जो इंडिसेस है वो जीरो वन टू ही है। तो आप क्या करो, एक बार इसमें सब कुछ पुश कर दो, एक बार इसके अंदर सब कुछ पुश कर दो, ठीक है। ये काम किया हमने, तो हम, हम आ जाते हैं इधर, हमने यहाँ पे लिख दिया यार जीरो वन टू, जैसे इसमें तीन ही चीजें थी तो मैंने तीनों को पुश कर दिया यहाँ पे, बहुत बढ़िया। अब मुझे पता है क्या देखना है, एक बात समझो यार, सेलिब्रिटी कोई भी इंसान पता है कब होता है, जब जैसे मान लो टू है, अगर टू सेलिब्रिटी है तो मैं टू को वन के साथ कैसे कंपेयर करूंगा, मैं देखूंगा एक तो जो टू है वो मेरे वन को ना जानता हो, और, और एक और चीज, जो मेरा वन है वो टू को जानता हो, जैसे ये वाला जो एलिमेंट है बेसिकली, ये देखना आप समझना, टू वन को नहीं जानता हो, ठीक है, और जो वन है वो टू को जानता हो, अगर ऐसा हुआ तो टू शायद सेलिब्रिटी बन सकता है, अभी भी श्योरिटी नहीं है। ये देखो अगर ये वन होता तो यहाँ पे भी वन होने की जरूरत है टू के लिए, तो शायद वो एक सेलिब्रिटी होगा, समझना इस बात को, ठीक है। तो मान लेते हैं यहाँ पे मेरे एलिमेंट्स हैं। अब आप सबसे पहले क्या देखने वाले हो, बड़े ध्यान से इस बात को समझना, मैं यहाँ से दो एलिमेंट्स को पॉप कर दूंगा, टू और वन, और इनका नाम हम ऐसे रख देंगे, इंट वैल्यू वन वैल्यू टू, कुछ भी रख सकते हो आप यहाँ पे, ठीक है। मैंने रख दिया वैल्यू वन की वैल्यू टू है और वैल्यू टू मैंने उठा लिया वन, मैंने पॉप किया इनफैक्ट, ऐसे उठाया नहीं है, यहाँ पे मैं पॉप लिख लेता हूँ, ज़्यादा सही रहेगा, ठीक है। वैल्यू टू, सबसे पहले मैंने ऊपर को पॉप किया, यहाँ रखा, ठीक है, इसको पॉप किया, यहाँ रखा, कोई भी ऑर्डर में करो ऐसे फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। अब यहाँ से मैं क्या देखने वाला हूँ, मेरे को दो चीज़ें देखनी है, इफ एल्स की कंडीशन देखना है यहाँ पे कि यार अगर, ठीक है, जो मेरा टू है अगर टू मेरा वन को नहीं जानता, ये कंडीशन रखनी है मेरे को यार यहाँ पे, समझ रहे हो ना मेरी बात। अगर टू मेरा वन को नहीं जानता, टू मेरा वन को नहीं जानता का क्या मतलब है, मैट्रिक्स ऑफ टू कॉमा वन, ठीक है, आई कॉमा जे का मतलब आई वन को जानता है या नहीं जानता है। तो two comma one basically two comma one ये चीज अगर मेरी equal to equal to zero है, अगर ये equal to equal to zero है यानी कि टू वन को नहीं जानता, ठीक है। अगर ऐसा है, देखो आई और जे में लिखूंगा इनफैक्ट यहाँ पे, ठीक है, आई और J, in fact value one value two लिखेंगे ना हम, क्योंकि यहाँ पे हम वैल्यू वन वैल्यू टू के साथ खेल रहे हैं। अगर वैल्यू वन वैल्यू टू को नहीं जानता तो शायद वो एक सेलिब्रिटी हो सकता है, लेकिन अगर ये मेरा पहले से ही वन होता, मतलब टू मेरा वन को जानता होता, ठीक है, अगर टू मेरा वन को जानता है तो टू तो जिंदगी में सेलिब्रिटी नहीं बन सकता। क्यों? सेलिब्रिटी वो होता है जो किसी को भी नहीं जानता। वेरी वेरी सिंपल, राइट। तो अगर ये वन हो जाता तो सीधा यार आप टू को हटा सकते हो स्टैक में से, वो तो सेलिब्रिटी कतई नहीं हो सकता। आगे देखते हैं यार, बड़े ध्यान से समझना। अगर ऐसा है तो शायद जो टू है वो एक सेलिब्रिटी हो सकता है वन के रिस्पेक्ट में, शायद जो टू है वो सेलिब्रिटी हो सकता है वन के रिस्पेक्ट में। अब और क्या कंडीशंस मेरे को यहाँ पे देखनी होगी, दूसरी कंडीशन ये हो सकती है मेरी यार, ठीक है, अगर एल्स में आ गया इसका मतलब तो सिंपल है, आपको टू रखना ही नहीं है फिर, ठीक है। अब एक कंडीशन यार ये हो सकती है कि अगर मेरा मैट्रिक्स का वैल्यू टू वैल्यू वन, यानी कि अगर यहाँ पे मैं देखूं क्या अगर मेरा वन, अगर जो मेरा वन है, यहाँ पे उल्टी चीज लिखना, अगर मेरा वन टू को, अगर मेरा वन टू को जानता है, अगर वन टू को जानता है तो भी जो मेरा टू है वो सेलिब्रिटी बन सकता है, ठीक है, तो भी जो मेरा टू है वो सेलिब्रिटी बन सकता है। तो अगर ऐसा सीन हुआ तो मैं टू को यहाँ पे पुश कर दूंगा, वरना मैं वन को यहाँ पे पुश कर दूंगा। अब इस बात को समझना, मैं कहना क्या चाह रहा हूँ यहाँ पे, बड़े गौर से आपको तब समझ आएगा। एक बार कोड करते हैं, कोड के साथ साथ मैं आपको समझाता हूँ कि कैसे हमें दोनों की दोनों चीज़ें यहाँ पे निकालनी है, ठीक है। या इनफैक्ट पहले ड्राई रन ही कर लेते हैं ना, एल्गोरिदम देखते हैं। मैंने यहाँ पे क्या देखा यार, एक बार वन को सेलिब्रिटी बना देते हैं, वन को सेलिब्रिटी बना देते हैं पहले तो, ठीक है। इस क्वेश्चन में बन गया, ये देखो। अब मैंने देखा कि जो टू है वन, तो यार क्या टू वन को जानता है? मैंने देखा क्या टू वन को जानता है? बिल्कुल। तो आप सिंपल एक काम करो यार, वन को एक बार के लिए इसमें डाल दो, और जो टू है हमारा आंसर कभी नहीं हो सकता क्योंकि टू एक सेलिब्रिटी नहीं है। तो आप क्या करोगे, बस वन को इसमें डाल दोगे, ज़्यादा मेहनत नहीं, वन को इसमें डाल दिया। वन की चीज़ें चेक ही नहीं करनी आपको, ठीक है, वन की चीज़ें आपको चेक ही नहीं करनी। यहाँ पे भी हम एल्स if लगाएंगे, हम दो ही कंडीशंस का इस्तेमाल करने वाले हैं, वैसे हम चार कंडीशंस भी कर सकते हैं, लेकिन हम इतनी मेहनत करेंगे ही नहीं, ठीक है, बस दो कंडीशन लगाएंगे।
तो मैंने क्या देखा, अगर टू मेरा वन को जानता है तो इसका क्लियर मतलब है टू तो सेलिब्रिटी नहीं है, लेकिन वन हो सकता है, तो वन को वापस डाल दो स्टैक में। तो यहाँ पे मैं क्या लिखूंगा, स्टैक डॉट पुश, अगर टू देखो ये है, अगर मेरा जो टू है वो वन को नॉट इक्वल टू लिखना था इनफैक्ट, ठीक है, यहाँ पे अगर टू वन को जानता है, इक्वल टू वन लिख लेते हैं यहाँ पे, अगर टू वन को जानता है, ठीक है, तो पुश कर दो वन, वन शायद सेलिब्रिटी हो सकता है, टू तो कतई नहीं हो सकता। एल्स इफ, अगर ये नहीं हो रहा यार, अगर ये नहीं हो रहा, यहाँ पे लिख दो यार एल्स इफ, अगर मेरा वन जो है, वैल्यू टू क्या थी, वन थी, है ना, अगर जो मेरा वन है वो जो है टू को नहीं जानता, मैं लिख लेते हैं, ठीक है, या फिर अगर मैं लिखूंगा वन टू को जानता है तो हम्म ठीक है, हम ये काम कर सकते हैं, वन ही रख सकते हैं। अगर मेरा वन जो है वो टू को जानता है, जैसे यहाँ पे मैं लिखूंगा वन टू को नहीं जानता इस केस में, ठीक है, अगर जानता होता तो मैं वो कर देता, क्या, स्टैक डॉट पुश, यहाँ पे मैं लिखूंगा वैल टू, यहाँ पे लिख दूंगा वैल वन, ठीक है। अब जैसे मैंने यहाँ पे देखा टू हटा दिया, अब आ जाते हैं इधर वापस से स्टैक के दो चीज़ों में देखूंगा मैं, वाइल लग, वाइल लूप लगाने वाला हूँ पूरे स्टैक के ऊपर, समझना इस बात को। अब मैंने देखा वन और जीरो, तो मैंने वन को यहाँ उठाया और मैंने जीरो को यहाँ उठाया। तो मैंने एक और चीज़ वापस से देखी, क्या वन जीरो को जानता है, क्या वन जीरो को जानता है, नहीं जानता, तो वन एक सेलिब्रिटी हो सकता है, तो वन को यहाँ रख दो, ठीक है, बात ही खत्म। इनफैक्ट आपको यही चीज़ करनी है, ठीक है, क्योंकि देखो एक बात बहुत क्लियर है, अगर जो मेरा वन है, अगर मेरा वन जीरो को नहीं जानता, क्योंकि दो चीज़ें क्लियर होती है यहाँ से, अगर वन जीरो को, अगर मेरा जो वन है वो जीरो को नहीं जानता, नहीं जानता, तो वन तो शायद एक सेलिब्रिटी हो सकता है, शायद एक सेलिब्रिटी हो सकता है, ठीक है, शायद, लेकिन जीरो तो कभी नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि अगर किसी इंसान को बाकी सारे लोगों में से कोई भी एक नहीं जानता तो वो सेलिब्रिटी नहीं है। और यहाँ पे मैंने क्या माना है, वन अगर इसको नहीं जानता, ठीक है, तो जीरो तो कभी भी सेलिब्रिटी नहीं हो सकता। तो यहाँ पे मैं देख सकता हूँ कि जो वन है वो जीरो को नहीं जानता, तो वन वापस से पोटेंशियल कैंडिडेट है और इसको मैं नहीं डालूंगा यहाँ पे। अब अभी भी क्या ये बात क्लियर हुई है कि वन मेरा सेलिब्रिटी है? नहीं, ये बात अभी तक क्लियर नहीं हुई है, ठीक है। क्या पता यहाँ पे जीरो होता, जीरो भी वन को नहीं जानता, वो कंडीशन हमने देखी ही नहीं। अब मैं क्या करूंगा वापस से, अब वन के अंदर मैं लूप लगाने वाला हूँ, क्या कि मैं पूरा चेक करूंगा सिर्फ, क्योंकि अब मेरे को, अब तो ऑर्डर ऑफ एन बच गया ना यार, अब बस मेरे को एक एलिमेंट के साथ देखना है जो कि मेरा पोटेंशियल, पोटेंशियल सेलिब्रिटी है, राइट। अब मेरे को बस इसके बारे में देखना है कि अगर यार ये हो सकता है इसके ये सारे जीरो होने चाहिए एक तो मेरे, ठीक है, और उसके ये सारे मेरे क्या होने चाहिए यार, वन होने चाहिए। तो आपको ये ध्यान रखना है, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं फटाफट यार।
यहाँ पे आ जाते हैं एंड थोड़ा साइज बढ़ा देते हैं इसका, बहुत बढ़िया। तो यहाँ पे हमें क्या करना है, सबसे पहले हमें इनफैक्ट लेंथ भी दे रखी है, ठीक है, एन दे रखा है, तो मैं एक तो स्टैक बनाऊंगा, ठीक है, एक तो मैं स्टैक बनाऊंगा इंटीजर का, stack integer S T is equal to new stack. IntelliJ IDEA की तरह यार यहाँ पे ऑटोमेटिक नहीं होगा, आपको पूरा लिखना पड़ेगा। और मैं यहाँ पे क्या करूँगा, एक लूप लगा लेते हैं ना यार, for int I is equal to zero, I less than n, I plus plus, and simple आप एक काम करो, एस टी डॉट पुश, सबसे पहले ऑर्डर ऑफ एन लेके, मैं एक्स्ट्रा स्पेस यूज़ कर रहा हूँ ऑफकोर्स यहाँ पे, मैं हर जीरो से लेकर एन माइनस वन को पुश कर देता हूँ, ठीक है, पहला काम हो गया। अब आपको बस कुछ नहीं देखना, आपको ये देखना है वाइल, जब तक जो मेरा स्टैक का साइज है, वाइल यहाँ पे लिख दो, स्टैक का जो साइज है वो वन से बड़ा है, जब वन हो जाएगा तो ब्रेक कर देना, लास्ट एलिमेंट को फिर मेरे को चेक करना है, पोटेंशियल, पोटेंशियल चेक करना है, ध्यान रखना है इस बात को, ठीक है। यहाँ पे मैं बस दो तीन कंडीशन लगाऊंगा कि देखो अगर, अगर तो ऐसा है, पहले तो दोनों एलिमेंट्स को निकाल लेता हूँ, int val one is equal to S T dot pop, ठीक है, दो एलिमेंट्स को उखा-, उखाड़ लो यहाँ पे, और int val two is equal to S T dot pop वापस से। अब आपको क्या देखना है कि यार अगर तो ऐसा हो कि मैट्रिक्स का जो मेरा ये वैल वन है कॉमा वैल टू है, ठीक है, ये अगर मेरा बराबर है किसके यार, ध्यान रखना, ये अगर मेरा बराबर है जीरो को, मतलब ये जीरो है, इसका क्या मतलब है, वैल वन वैल टू को नहीं जानता, इस ऑर्डर में चलना है हमें, वैल वन वैल टू को नहीं जानता। तो यहां से ना यार दो चीजें क्लियर होती है। सबसे पहला तो यार शायद वैल वन सेलिब्रिटी हो, क्योंकि ये जीरो को नहीं जानता, हो सकता है ये बाकी किसी को नहीं जानता, लेकिन अभी पता नहीं है। और दूसरी चीज जो यहाँ से क्लियर हुई है, वो ज्यादा क्लियर हुई है चीज कि यार वैल टू तो नहीं है, तो सेलेब नहीं है, वैल टू तो सेलेब नहीं है, बिल्कुल नहीं है, ठीक है, ये बात तो बिल्कुल ही हमारी क्लियर है यहाँ पे, ठीक है। इसको यहाँ ले जाते हैं थोड़ा, अच्छा इधर ही हो सकता है, चलो कोई नहीं, ठीक है। ये देखो वैल टू तो सेलेब कतई नहीं है, ये बात क्लियर हो गई है। अगर वैल वन वैल टू को नहीं जानता तो ये चीज़ क्लियर हो गई कि यार वैल टू को एक बंदा तो नहीं जानता, तो उससे अब फर्क नहीं पड़ता कि बाकी जानते हैं नहीं जानते, वो सेलिब्रिटी नहीं है। ऐसे केस में हम क्या बोलेंगे, हम लिखेंगे S T dot push val one कि शायद हो सकता है मेरा वैल वन सेलिब्रिटी हो, वैल टू तो बिल्कुल नहीं हो सकता। अब यार दूसरे केस में हम क्या कर सकते हैं, दूसरे केस में आप सिंपल एक काम करो, कई बार तो ये होगा कि आप दोनों में से कुछ भी पुश नहीं करोगे, ठीक है, कई बार ये होगा आप दोनों में से कुछ भी पुश नहीं करोगे, ठीक है, वो कब करोगे देखना। अब यहाँ पे आप कंडीशन देख लो यार, ये चीज़ तो हमने देख ली, इफ ये हमने पुश कर दिया। अब हम एल्स इफ लगा देते हैं। एल्स इफ अगर ऐसा है कि मैट्रिक्स का क्या है मेरा वैल टू, अगर ये मेरा वैल वन को नहीं जानता, ठीक है, अगर वैल टू मेरा वैल वन को क्या है यार यहाँ पे नहीं जानता, तो अगेन यहाँ से बात क्लियर होती है कि शायद वैल्यू टू मेरा सेलिब्रिटी हो, लेकिन वैल्यू वन तो बिल्कुल नहीं होगा। तो इस केस में आप बस करो एस टी डॉट पुश, यहाँ पे लिख दो वैल्यू टू। कभी कभी क्या हो सकता है कि यार ये वैल्यू भी मेरी वन हो और ये वैल्यू भी मेरी वन हो, तो आप किसी को भी पुश नहीं करोगे क्योंकि दोनों मेरे पोटेंशियल कैंडिडेट्स कतई नहीं है। ठीक है, समझ रहे हो मेरी बात? आप किसी को भी पुश नहीं करोगे अगर दोनों की वैल्यूज मेरी वन है, कि वैल्यू भी ये भी इसको जानता है और ये भी इसको जानता है, वन वन आ जाता, तो आप कुछ भी पुश नहीं करोगे, वापस से आपको पुश करने की जरूरत ही नहीं है, ये दोनों कभी भी सेलिब्रिटी नहीं हो सकते। बहुत बढ़िया, तो बस ये कंडीशंस आपको चलानी है। इन कंडीशन से यार मेक श्योर होगा कि या तो एक पुश हो रहा है, ये दो पुश कभी नहीं हो सकते क्योंकि इफ और एल्स इफ लगा रखा है मैंने। ठीक है, तो या तो ये पुश हो रहा है या ये पुश हो रहा है, या दोनों ही पुश नहीं हो रहे, कोई कंडीशन ही हिट नहीं हो रही हमारी, ये हो सकता है बिल्कुल। ठीक है, बस आपको लास्ट में क्या करना है यार, यहाँ पे एक चीज़ ध्यान रखनी है आपको क्या, कि जब मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, stack dot size greater than one कर रहा हूँ मैं। अब यहाँ पे एक चीज़ ध्यान देना, कभी कभी पता है क्या हो सकता है, मान लो मेरे स्टैक का साइज टू होता, मान लीजिए मेरा स्टैक का साइज यहाँ पे टू बचता और दोनों एक दूसरे को जानते हैं, तो मैंने तो दोनों पॉप कर दिए, तो ऑफकोर्स ये लूप मेरा टूट गया। ठीक है, तो अब यहाँ पे ना दो केसेस हो सकते हैं। केस नंबर वन मेरा कि जो अब स्टैक का साइज है, बड़े ध्यान से समझना, एक तो यार स्टैक का साइज मेरा वन हो सकता है या जीरो भी हो सकता है, क्योंकि यार मैं दो पॉप कर रहा हूँ ना, मैं दो पॉप कर रहा हूँ और मुझे नहीं पता कि मैं वापस कुछ पुश कर रहा हूँ या नहीं कर रहा हूँ, ये मैंने आपको भी बताया। तो साइज जीरो भी हो सकता है और वन भी हो सकता है बचा हुआ साइज। अगर जीरो साइज है इसका मतलब कोई भी सेलिब्रिटी नहीं है, और यहाँ पे लिखा होगा अगर सेलिब्रिटी नहीं है तो आप माइनस वन रिटर्न कर दो। ठीक है, कहीं लिखा ये रहा माइनस वन रिटर्न करना है आपको। जैसे ये देखो, यही मैं आपको समझा रहा था, ये मेरा मैट्रिक्स है जीरो वन वन जीरो, तो ये जो है ये अपने आप को तो ऑफ कोर्स नहीं जानता, ये वन को जानता है और वन भी इसको जानता है। ठीक है, तो ऐसे केस में ना मेरा ये चलेगा यार क्योंकि ये भी जीरो है, ना मेरा ये चलेगा, तो दोनों के दोनों पॉप हो गए, तो अब स्टैक का साइज खाली हो गया। जब भी स्टैक का साइज खाली है तो आपको बस यहाँ पे रिटर्न माइनस वन करना है, कोई भी पोटेंशियल कैंडिडेट है ही नहीं। अब आपको क्या करना है, अगर एल्स में आ जाओ, इनफैक्ट एल्स करना ही नहीं आपको क्योंकि रिटर्न वन हो गया है ना, रिटर्न जब स्टेटमेंट चलती है इसका मतलब खत्म, tata bye bye good bye. तो अब हम बिना एल्स के लिखे भी यहाँ पे लिख सकते हैं। अब दूसरा केस ऑब्वियसली बचा कि अगर स्टैक का साइज वन है, मतलब जो स्टैक के पीक पे एलिमेंट पड़ा है उसको निकाल लो, इंट यहाँ पे लिख लो int a is equal to S T, या इंट यहाँ पे लिख लो यार इंट पोटेंशियल, अभी भी हमें पता नहीं है कि ये सेलिब्रिटी है या नहीं है, is equal to S T dot pop, stack को खाली कर दो अब फाइनली। ठीक है, अब मुझे चेक करना है कि क्या ये जो चीज़ है ये एक्चुअली में मेरा कैंडिडेट बन सकता है या ये नहीं बन सकता। तो इसके लिए मेरे को पूरा इसका रो ट्रैवल करना है और इसी में कॉलम वाइज ट्रैवल करना है मेरे को। सबसे पहले रो ट्रैवल करते हैं, तो यहाँ पे लिखते हैं फॉर इंट, मेरे को दे रखा है पोटेंशियल, तो मैं क्या जाऊंगा, मैं तो ऑफकोर्स वो देखूंगा ना अपनी जो मेरी रो नंबर वो रहेगी जो पोटेंशियल है, लेकिन कॉलम तो बदलते रहेंगे मेरे। तो यहाँ पे लिखूंगा I is equal to zero, I less than N, I plus plus. And आपको बस ये चेक करना है कि भाई गलती से, अगर गलती से ये किसी को भी जानता हुआ, जानते कैसे है ऐसे, इफ एम और यहाँ पे लिख दो पोटेंशियल, अगर पोटेंशियल किसी को भी जानता हुआ, यहाँ आई की वैल्यू चेंज होते जा रही है, अगर ये किसी को भी जानता है तो सीधा रिटर्न माइनस वन, भाई ये सेलिब्रिटी नहीं है, बात खत्म। अगर ये किसी को भी जानता है तो रिटर्न माइनस वन, अगर यहाँ पे जीरो चलता जा रहा है तो ये लूप खत्म हो जाएगा, कुछ नहीं होगा, ठीक है। अब आगे देखते हैं यार, यहाँ पे दूसरा मैंने इसका ये तो देख लिया पूरी की पूरी रो, अब कॉलम देखते हैं इसका पूरा का पूरा। तो अगेन मैं यहाँ पे एक और लूप लगाऊंगा फॉर इंट, यहाँ पे मैं जे लिख रहा हूँ, ठीक है, इनफैक्ट यहाँ पे जे लिखना चाहिए था क्योंकि मैं ऐसे कॉलम वाइज चल रहा हूँ ना। For int J, J less than N, J plus plus, एक ही बात है वैसे तो, ठीक है। अब यहाँ पे मैं लिखूंगा int I is equal to zero, I less than N, I plus plus, ठीक है। अब मैं इसका पूरा ऐसे कॉलम देखने वाला हूँ और पूरा जब कॉलम देखता हूँ, इधर आ जाइए समझाता हूँ मैं आपको। सबसे पहले मैंने ये पूरी चीज़ देखी तो यहाँ पे मेरा रो नंबर, रो नंबर कांस्टेंट था जो कि था मेरा पोटेंशियल वन, अभी पोटेंशियल है मान लेते हैं, ठीक है। और मैंने j is equal to zero से ऐसे लूप चलाया। अब मैं चाहता हूँ इसको पूरा चेक करना है मेरे को फर्स्ट रो में, तो क्या है मेरा कॉलम कांस्टेंट है, ठीक है, और मेरा आई चेंज हो रहा है, आई मेरा जीरो वन टू जा रहा है, ठीक है, इसलिए मैंने यहाँ पे आई लिख दिया, बात एक ही है वैसे तो। अब मैं यहाँ पे क्या देखने वाला हूँ कि भाई अगर कोई और, ठीक है, यहाँ पे ध्यान देना, अगर कोई और, यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ अगर कोई और पोटेंशियल, कोई और पोटेंशियल को जानता हुआ वन, अगर कोई और पोटेंशियल को, सॉरी नहीं जानता हुआ, जानता हुआ तो होना ही चाहिए ना, अगर कोई भी इंसान पोटेंशियल को नहीं जानता, ठीक है, या फिर कोई भी एक इंसान, तो पोटेंशियल सेलिब्रिटी नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे भी आप लिख दोगे यार रिटर्न माइनस वन, ठीक है। लेकिन यहाँ पे एक चीज़ आपको ध्यान रखनी है यार, यहाँ पे मैंने लिखा है ना कि ये जीरो हो गया तो माइनस वन, एक यहाँ पे ये ध्यान रखना है, ये देखिए मैं इस पे ट्रैवल कर रहा हूँ, तो मैं यही देखूंगा कि यार गलती से भी यहाँ पे कोई भी एक जीरो ना आ जाए, यहाँ सारे जीरो होने चाहिए, यहाँ सारे वन। तो मैंने देखा वन है कोई बात नहीं, लेकिन मैंने देखा जीरो है, पर ये तो जीरो होगा ही बाय डिफॉल्ट। तो मैं एक काम कर सकता हूँ, यहाँ पे स्किप कंडीशन लगा सकता हूँ जो कि होती है कंटिन्यू। पहले हम ये लगा लेते हैं कि भाई अगर गलती से मेरा i equal to equal to potential है, जो रो नंबर है वो यही बन रहा है, तो ठीक है कंटिन्यू कर दो, तो ज़्यादा हमें देखना नहीं है, स्किप करो उस इटरेशन को। एट दी एंड अगर ये दोनों लूप्स मेरे नहीं चले तो ऑब्वियसली जो आपका पोटेंशियल कैंडिडेट है वो सच है, तो आप लिख दोगे रिटर्न पोटेंशियल, ठीक है, सिंपल। एक बार इसको रन करके देखते हैं, देखते हैं कुछ एरर आ रहे हैं या नहीं आ रहे हैं। तो देखो तो बिल्कुल सही आ रहा है हमारा, एज सच कोई दिक्कत नहीं है। एक बार सबमिट करते हैं, टेस्ट केसेस चल रहे हैं, टेस्ट केसेस पास हो रहे हैं, हो सकता है पाँच केसेस मेरे गलत हो जाए, लेकिन कभी कभी टाइम लगता है प्रोसेस होने में, ठीक है। देखो बिल्कुल problem solve successfully, 69 out of 69 test cases pass, and आप देख सकते हो एक्यूरेसी 100%, राइट। तो हमारा कोड बिल्कुल सही है। आई होप आपको ये चीज़ समझ आ गई होगी। बस यहाँ पे ना थोड़ा सा मतलब माइंड में हल्के सा वो लगता है, मतलब क्या कहते हैं थिंकिंग पावर थोड़ी सी, क्या ये तो आपको पता लग गया कि stacks यूज हो रहा है। प्रॉब्लम यही आती है कि बार बार आप देख रहे हो कि मेरे को भी हल्की सी प्रॉब्लम फेस हो रही थी जब मैं यहाँ पे चेक कर रहा हूँ कि जीरो हो रहा है या वन हो रहा है। आपको बस ना पेन पेपर पे एक चीज़ लिख लो, कोई भी इंसान सेलिब्रिटी तब है जब उसको सब जानते हैं और वो किसी को भी नहीं जानता है। दूसरी चीज़, अगर आई जे को जानता है तो वन, आई जे को नहीं जानता है तो जीरो। ये चीज़ आप दोनों चीज़ें लिखोगे तो आप कंफ्यूज नहीं होने वाले हो, ठीक है। अब यार आगे बढ़ते हैं और अपना लास्ट क्वेश्चन करते हैं stacks का यार, जो कि एक भयंकर क्वेश्चन है, ठीक है। तो आ जाते हैं यहाँ पे, समरी इतनी जल्दी नहीं। इस क्वेश्चन का हमारा नाम है, इस क्वेश्चन का हमारा नाम है स्लाइडिंग विंडो मैक्सिमम। अब यार ये स्लाइडिंग विंडो टेक्निक ना यार अपने आप में पूरा का पूरा एक एल्गोरिदम है, लेकिन ये क्वेश्चन ऑफ कोर्स मेरा स्टैक से ही होने वाला है, ठीक है। और थोड़ा बहुत इसमें टू पॉइंटर लगेगा यार मेरा। स्लाइडिंग विंडो मैक्सिमम क्या कहता है ये स्लाइडिंग विंडो मैक्सिमम? सबसे पहले लीट कोड पे आ जाते हैं क्योंकि ये क्वेश्चन लीट कोड पे अवेलेबल है, ये क्वेश्चन लीट कोड पे अवेलेबल है। तो यहाँ आ जाते हैं लीट कोड एंड यहाँ आ जाते हैं प्रॉब्लम्स एंड फिर हम यहाँ पे लिख लेते हैं यार स्लाइडिंग विंडो मैक्सिमम। ये देखो, तो ये हार्ड क्वेश्चन है लीट कोड का एक, ध्यान रखना इस बात का। एंड इसको हटा देते हैं एक बार, ठीक है। ये एक हार्ड क्वेश्चन है लीट कोड का, हिंट अभी मत देखना इसका, हिंट भी दे रखी है यहाँ पे वैसे तो, लेकिन आपको पहले सॉल्व करना है, ऑल्दो इसकी हिंट यूजलेस है। अब यहाँ पे दे रखा है आपको एक इंटीजर एरे नम्स दे रखा है, ठीक है, और एक स्लाइडिंग विंडो दे रखी है के साइज की, अभी समझाता हूँ, which is moving from left to right पूरी विंडो के साथ। अब आपको क्या करना है, return the maximum sliding window. क्या मतलब यार इसका, अब यहाँ पे देखिए क्या मतलब है। जैसे मुझे एग्जांपल दे रखा है इनपुट नम्स, तो नम्स है मेरा one three minus one minus three five three six seven और के दे रखा है थ्री। अब इधर बड़े आराम से देखना, एक्सप्लेनेशन बहुत अच्छी है। मेरे को आउटपुट भी एक एरे देना है पहली बात तो। आप देख सकते हो ये एरे क्या है, three three five five six six seven, ये नेक्स्ट ग्रेटर एलिमेंट है नहीं, तो ये क्या है फिर देखते हैं। पहले यही एरे देखो ये और ये सेम है, ऐसे ही लिख रखा है इसको। स्लाइडिंग विंडो का मतलब अगर मेरी के साइज की विंडो है थ्री, तो पहले सब स्टार्टिंग के तीन एलिमेंट्स को उठा उठाया, इन तीनों में से मैक्सिमम कौन है, थ्री, स्टोर कर दो। फिर मैं आया अगले तीन एलिमेंट्स देखे मैंने, वन टू थ्री इंडेक्स, इनमें मैक्सिमम क्या है थ्री लिख दिया। फिर मैंने देखे ये अगले तीन, minus one minus three five, maximum क्या है फाइव। फिर मैंने देखा इसमें मैक्सिमम क्या है फाइव। फिर मैंने देखा फाइव थ्री सिक्स, मैक्सिमम क्या है सिक्स। फिर मैंने देखा थ्री सिक्स सेवन, मैक्सिमम क्या है सेवन। तो इसको एज अ एरे आपको रिटर्न करके देना है। अब आप सोच रहे हो कि यार ये तो काफ़ी ज़्यादा सिंपल क्वेश्चन है, इसमें तो इतनी मेहनत है ही नहीं, हम सिंपली हर विंडो का जो साइज़ है मेरा थ्री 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 करके हम देख सकते हैं इस क्वेश्चन को और सॉल्व कर सकते हैं। लेकिन यार उतनी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी में हमें सॉल्व नहीं करना। We have to solve this question in order of n. Basically आप कह सकते हो एक या दो या तीन पासेज में आपको ये सॉल्व करना है, ठीक है। तो चलिए सॉल्व करके देखते हैं। सबसे पहले तो इसका एक बेकार मेथड लिखते हैं जो कि मैं यहीं लिख लेता हूँ, इसमें तो क्या ही मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा आईपैड पे। तो सबसे पहले लेंथ निकाल लेते हैं, int n is equal to nums dot length. थोड़ी बहुत मैथ्स लगेगी, ज़्यादा नहीं। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, लूप चलाना है। लेकिन लूप कैसे चलाना है यार वो चीज़ आप अच्छे से समझना, उसमें मेरे को देखना है। सबसे पहले तो मुझे क्या करना है, मेरे को एक नया एरे बनाना होगा जिसके अंदर मैं कुछ चीज़ें स्टोर करूंगा, वो मैक्सिमम, ठीक है। उस एरे का साइज पता है कितना होगा? उस एरे का साइज हमेशा ये होने वाला है, इंट, जैसे मैं बना रहा हूँ इंट, यहाँ पे हम लिख लेते हैं रिजल्टेंट, ठीक है, या आंसर, इसमें मैं स्टोर करके रखूंगा, is equal to new int. Array का साइज होगा n minus k plus one हमेशा। अब आप सोचोगे ये मैथ्स कहाँ से आई, या थोड़ा ना सोच के देखो एक बार, समझ के देखो। मेरी जो लास्ट विंडो है, मेरे मैक्सिमम किस में निकल रहे हैं, इसमें निकला, इसमें निकला, इसमें निकला, इसमें निकला, इसमें निकला, फिर मैं आ गया इधर, इसमें निकला। अब क्या एक बात बताओ, इसके आगे मैं जा सकता हूँ, तीन साइज की विंडो बना सकता हूँ? नहीं। क्या मैं उसके आगे तीन साइज की विंडो बना सकता हूँ? नहीं। तो कितने एलिमेंट्स मेरे बच गए पीछे से, कितने? अगर मेरी के साइज की विंडो है तो के माइनस वन एलिमेंट्स मेरे बच गए, क्योंकि लास्ट के के जो होंगे वो भी कंसिडर होंगे। तो जो के माइनस वन एलिमेंट्स बचे हैं वो स्टार्ट ऑफ द विंडो कभी नहीं बन पाएंगे। मेरी बात समझना वापस से, इस पूरे सीरीज के अंदर अगर मैं इसको देखूं तो जो मेरा वन है वो स्टार्ट ऑफ द विंडो है, तीन साइज की विंडो का स्टार्टिंग एलिमेंट है। जो थ्री है वो भी एक स्टार्टिंग एलिमेंट बन सकता है, जो मेरा माइनस वन है वो भी एक स्टार्टिंग एलिमेंट बन सकता है, माइनस थ्री भी स्टार्टिंग एलिमेंट बन सकता है, फाइव भी स्टार्टिंग एलिमेंट बन सकता है और थ्री भी स्टार्टिंग एलिमेंट बन सकता है। लेकिन क्या कभी सिक्स और सेवन बन सकते हैं? नहीं। तो लास्ट में बच कितने जाएंगे? ऑब्वियस सी बात है, अगर यहाँ पे पूरे के है तो लास्ट में मेरे ऐसे के माइनस वन एलिमेंट्स है जो बच जाएंगे, राइट। तो इसलिए मैंने एन में से के माइनस वन को माइनस कर दिया। ये देखो मैंने ये किया है, एन में से मैंने के माइनस वन को माइनस कर दिया। इसमें आप मैथ्स लगाओगे तो ऐसा बन जाएगा n minus k plus one हो जाएगा, ठीक है, माइनस माइनस प्लस, ठीक है। तो ये चीज़ हुई है मेरी, ठीक है, इसलिए मैंने बना दिया इतने साइज का एक एरे। बहुत बढ़िया, आगे बढ़ते हैं। इसके अंदर मैं स्टोर करूंगा चीज़ें। अब मुझे बस क्या करना है, मुझे लूप ही तो लगाना है। पहले मैं लूप लगाऊंगा इन तीनों पे, फिर मैं लूप लगाऊंगा इन तीनों पे, फिर मैं लूप लगाऊंगा इन तीनों पे, फिर मैं लूप लगाऊंगा इन तीनों पे, इन तीनों पे, इन तीनों पे। तो जो मेरा बाहर वाला लूप लगेगा वो कितनी बार लगेगा, बात समझो इस बात की, मतलब एक दो ती, तीन चार पाँच छः, और एरे का साइज जबकि एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ है। तो अगेन मेरा जो बाहर का लूप लगेगा आप समझ गए होंगे, for int i is equal to zero, आई इनफैक्ट वन कर देते हैं, कितनी बार चलेगा लूप हम वो देख लेंगे, right. I less than equal to n minus k plus one, I plus plus. इसका बस मतलब है कि बाहर वाला लूप मेरा चल कितनी बार रहा है, बाहर वाला लूप मेरा चल कितनी बार रहा है। इनफैक्ट इसको हम जीरो में अगर ले आएंगे, I is equal to zero, तो यहाँ पे सिंपल एक काम कर सकते हैं, बस लेस कर सकते हैं, बात एक ही है वो, ठीक है भाई। अंदर आ जाते हैं, इतनी बार मेरा बाहर वाला लूप चलेगा। अब मेरे को हर बार जो भी एलिमेंट है, जैसे आई की वैल्यू अभी जीरो है, जीरो वन टू, अगर के की वैल्यू थ्री है, हो सकता है जो ये विंडो है ना, के दे रखा है ना मुझे, हो सकता है विंडो का साइज फोर हो। अगर फोर होता तो आंसर क्या आता, मैं आपको समझाता हूँ एक बार। अगर मेरे विंडो का साइज फोर होता तो क्या आंसर आता है, एक बार उसको ड्राई रन करके दिखाता हूँ आपको। यहाँ पे लिखते ही मान लेते हैं विंडो का साइज फोर होता तो कुछ ऐसा सीन होता मेरा। स्टार्टिंग के मैंने चार एलिमेंट्स उठाए, ये इनका मैक्सिमम क्या है मेरा थ्री, तो थ्री। फिर मैंने अगले चार एलिमेंट उठाए, इनका मैक्सिमम क्या है फाइव, तो फाइव। फिर मैंने इनको उठाया, इनका मैक्सिमम एलिमेंट क्या है फाइव, तो मैंने लिख दिया फाइव। फिर मैंने इनको उठाया, इनका मैक्सिमम एलिमेंट है सिक्स, मैंने लिख दिया सिक्स। फिर मैंने लास्टली इनको उठाया, इनका मैक्सिमम एलिमेंट है सेवन। तो देखो इतना ही साइज का मेरा बनेगा, समझ रहे हो। तो इस हिसाब से हमारी चीज़ें चलती है। और ये तो बेसिक मैथ्स है यार, इतना लूप चलाना आपको आना चाहिए इनफैक्ट, ठीक है। अब यहाँ पे मुझे क्या करना है, मुझे अब इंटरनल लूप कितनी बार चलाना है, जितने नंबर ऑफ मेरे एलिमेंट्स है, जितना विंडो का साइज है। तो मैं सिंपली क्या देखूंगा, और विंडो का साइज भी जाएगा कहाँ तक ये देखना, फॉर इंट जे, क्योंकि मैं इंडेक्स वाइज देख रहा हूँ, मैं अपने आई से शुरू करूंगा और कहाँ तक लेके जाऊंगा यार, आई प्लस के माइनस वन, या फिर सिर्फ j is equal to j less than I plus k, आप ये भी लिख सकते हो जे प्लस प्लस, ठीक है। समझ रहे हो ना यार, जीरो से लेकर आई प्लस के, अगर मैं आई और आई को हटा दूं तो बेसिकली के बार मेरा लूप चल रहा है यहाँ पे। अब मैं यहाँ पे मेरे को बस क्या देखना है यार, मेरे को मैक्सिमम को कैलकुलेट करके रखना है। तो मैक्सिमम को कैलकुलेट कैसे करके रखूंगा, पहले एक बार बाहर लिख लेते हैं, यहाँ पे लिख लेते हैं int max is equal to, यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ इंटीजर डॉट मिन वैल्यू, ठीक है। अब यहाँ पे सीधा आपको अपडेट करनी है वैल्यूज को, क्या अपडेट करनी है, ऐसे लिखना है यार क्या कि भाई max is equal to math dot math dot max of what, max and the value, यानी कि नम्स ऑफ जे, आई नहीं जे। तो आपको बस ये रखना है। यहाँ पे आपका वो मैक्सिमम कैलकुलेट होके आ जाएगा। जब मैक्सिमम कैलकुलेट हो गया तो आपको सिंपल क्या करना है, जो आपने आंसर एरे बना रखा था उसके अंदर पुश कर दो। कहाँ पुश करेंगे, पर्टिकुलर इंडेक्स पे ना। अब यहाँ पे इंडेक्सिंग भी हमें देखनी पड़ेगी, हम लिखेंगे नम्स ऑफ, बड़े ध्यान से देखना, nums of k is equal to max, और फिर हम कर देंगे के प्लस प्लस। समझना इस बात को, स्टार्टिंग में मैं एक इंडेक्स बना देता हूँ, ओ के नहीं कर सकते, के तो ये वेरिएबल है, तो नम्स ऑफ मैं लिख देता हूँ कोई वेरिएबल z, ठीक है। यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ इंट Z is equal to zero, which is what it is denoting the index जो अभी खाली है जिसपे मैं चीज़ डालूंगा। पुश कर रहा हूँ ना मैं वैल्यूज़ को, पुश मतलब इंसर्ट कर रहा हूँ ना, तो मैं पहले इंसर्ट कर दिया, फिर इंडेक्स आगे बढ़ा दिया कि अगली वैल्यू इधर आएगी, ठीक है, z plus plus. In fact इसका एक शॉर्टकट है, आप डायरेक्टली ये भी लिख सकते हो, ठीक है, एक ही बात है, वो दोनों चीज़ें कर सकते थे, z, z plus plus या फिर सीधा nums of z plus plus में मैंने मैक्स डालते रहूँगा हर समय। तो सिंपल आपको ये काम करना है। ये काम करके आपको लास्ट में क्या करना है, जो भी आपका आंसर आ रहे आया है तो रिटर्न आंसर कर दो, ये आ रहे। अब आप देखना मैं रन करूंगा तो रन करके तो चल जाएगा आंसर। रन किया, स्टार्टिंग के टेस्ट केसेस तो चल ही जाएंगे छोटे से, अगर एरर ना किया हो मैंने कोई ब्लंडर, ठीक है। अच्छा रॉन्ग आंसर आ रहा है, चलिए देखते हैं क्या गलती की है। तो मेरे को केस वन दे रखा है ये, के मेरा थ्री है, तो मेरा आंसर आ रहा है zero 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 और यहाँ पे आंसर आ रहा है ये। अच्छा तो चलिए देखते हैं क्या प्रॉब्लम आ रही है यार, जीरो जीरो क्यों हमेशा आंसर आ रहा है। ठीक है भाई, मैंने सबसे पहले ये बिल्कुल सही लाइन है, आंसर एरे बना दिया किस साइज का, n minus k plus one, बिल्कुल सही है। ये लूप भी बिल्कुल सही चल रहा है यार मेरा। जेड की वैल्यू भी मैंने ज़ीरो रख दी, हमेशा मैंने एक मैक्सिमम वैल्यू बनाया जिसमें मैंने मिनिमम डाला, एंड मैंने क्या किया सिंपल, मैंने सिंपल ये चीज़ें भर दी कि भाई हमेशा मेरा जे जा रहा है ये, और max is equal to math dot max, ठीक है भाई, ये सारी चीज़ें। जब मैक्स कैलकुलेट हो गया मेरा पूरा का पूरा, तो मैंने क्या किया, नम्स ऑफ नम्स, देखो ये गलती कर दी ना यार, आंसर एरे में भरना है ना मेरे को, रन करते हैं। ये गलती मैंने यार अभी की थी आई गेस, पिछले लेक्चर में भी की थी मैंने, ठीक है, जितना मेरे को याद आ रहा है, नेक्स्ट ग्रेटर एलिमेंट टाइप से मैं किसी क्वेश्चन में की थी मैंने। अब देखो, आप देख सकते हो एक्सेप्टेड, दोनों केस मेरे चल गए, लेकिन हमने क्वेश्चन सही नहीं किया है। ये तो बहुत ही बेकार टाइम कॉम्प्लेक्सिटी में है। अगर आपको इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी निकालनी है तो क्या आप निकाल सकते हो? Yes, the time complexity here, the time complexity here, the time complexity, आप ही बताओ टाइम कॉम्प्लेक्सिटी कितना होगा। बाहर वाला लूप इंटू अंदर वाला लूप आप डेफिनेटली कर सकते हो। अंदर वाला लूप हमेशा के टाइम्स चलेगा, ये तो हमेशा के टाइम्स चलेगा, और बाहर वाला लूप चलेगा इतना n minus k plus one times. तो आपकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी हो जाएगी यार ऑर्डर ऑफ, यहाँ पे आप लिख सकते हो k into n minus k plus one, ठीक है, यहाँ भी ये लिख दो यार और ये, तो आपकी ये टाइम कॉम्प्लेक्सिटी है, विच इज बेसिकली अगर मैं बोलूँ जो k है वो n से छोटा है हमेशा, वो तो ऑब्वियसली होगा, विंडो साइज बड़ी नहीं होगी, तो इसको मैं n ही कंसिडर कर सकता हूँ। तो it is equivalent to order of n square, ठीक है, sorry order of k into n, not n square. हमें इस टाइम कॉम्प्लेक्सिटी में नहीं करना, हमें order of n time complexity में करना है। जैसे आप यहाँ देख सकते हो टाइम लिमिट एक्सीडेड आ गया, ठीक है, एरर आ गया। 43 केसेस चल गए, 42 केसेस चले हैं हमारे, ये फोर्टी थर्ड केस है जो कि नहीं चल रहा, और ऑब्वियसली इसलिए नहीं चल रहा, आप एक बार देखो, अरे बाप रे, अरे ये टेस्ट केस है, ये देखो ये इतने एलिमेंट्स है, ठीक है, अभी भी ख़त्म नहीं हो रहे हैं इनफैक्ट ये ये देखो ये एलिमेंट्स हैं मेरे। आई थिंक यहाँ एन भी दे रखा होगा, एन दे नहीं रखा, लेकिन देखो जब मेरा विंडो का साइज़ ही ग्यारह हज़ार है, आप समझ रहे हो, तो ये ऐसे में नहीं चलेगा यार मेरा आंसर जो है, ऑफकोर्स ऐसे में दिक्कत देगा। तो हमें क्या करना है, एक ऑप्टिमाइज सॉल्यूशन लिखना है। अब हम एक काम करते हैं, थोड़ा सा इससे बेटर सॉल्यूशन लिखने की कोशिश करते हैं, बट उससे पहले आ जाते हैं यहाँ पे अपना इनपुट देते हैं। और इसका यार हिंट आपका पता है क्या है, नेक्स्ट ग्रेटर एलिमेंट, ये आपका हिंट रहने वाला है। तो इससे हम सॉल्व करके देखते हैं, एक स्टैक का यूज़ करेंगे। पहले तो हम अपना टेस्ट केस उठा लेते हैं, जो कि एक बेसिक टेस्ट केस था मेरा। मान लेते हैं मेरे को नम्स दे रखा है, ठीक है, मान लेते हैं वन थ्री माइनस वन, तो यहाँ पे दे रखा है माइनस थ्री, फिर यहाँ पे दे रखा है फाइव थ्री, फिर सिक्स, फिर सेवन, ठीक है, और के की वैल्यू दे रखी है इस केस में थ्री। बहुत बढ़िया। अब मेरे को इसको दूसरे तरीके से सॉल्व करना है, तो मैंने आपको हिंट तो दे ही दिया। हिंट क्या है मेरा, hint is next greater element. तो सबसे पहले एक काम करते हैं ना, नेक्स्ट ग्रेटर एलिमेंट का हमें एरे बनाना होता है ऑब्वियसली, तो हम एक एरे बना देंगे नेक्स्ट ग्रेटर एलिमेंट नाम से। वो तो हमें आता है, पूरे चीज़ आती है। कोड लिखेंगे, एक स्टैक बनाएंगे, स्टैक की मदद से हम कर सकते हैं वो काम। वो मैं बार बार नहीं दिखाऊंगा कि करना कैसे है, बस वो हम कर लेंगे, ठीक है। उल्टा चल के हम करते हैं। नेक्स्ट ग्रेटर एलिमेंट का इनफैक्ट हम कोड कॉपी भी कर सकते हैं। एनीवेज आ जाते हैं हम यहाँ पे, तो एक बार देख लेते हैं वन का नेक्स्ट ग्रेटर एलिमेंट क्या है यार। यहाँ पे वन का नेक्स्ट ग्रेटर एलिमेंट मेरा थ्री है। मैं अभी इंडेक्स नहीं लिख रहा, मैं सिर्फ नंबर लिख रहा हूँ। थ्री का नेक्स्ट ग्रेटर एलिमेंट क्या है मेरा यहाँ पे, इनफैक्ट इंडेक्स ही लिख लेता हूँ, वो ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। मैं इसमें इंडेक्स ही लिखता था ना यूजुअली। यहाँ आ जाते हैं zero one two three four five six seven. तो आप देख सकते हो वन का नेक्स्ट ग्रेटर एलिमेंट यही है जिसका इंडेक्स है वन, तो यहाँ पे लिख दो वन, ठीक है। यहाँ देखिए यार, अब मैं देखता हूँ थ्री, थ्री का नेक्स्ट ग्रेटर एलिमेंट है फाइव, यानी कि फोर, तो यहाँ पे लिख दो फोर। वन का नेक्स्ट ग्रेटर एलिमेंट क्या है फाइव, तो यहाँ पे लिख दो फोर इंडेक्स। फिर मैंने देखा माइनस थ्री से बड़ा जस्ट ये है, तो अगेन फोर। फिर मैं देखा फाइव से जस्ट बड़ा मेरा नंबर सिक्स है जिसका इंडेक्स है सिक्स। थ्री से बड़ा एलिमेंट सिक्स है, इंडेक्स है सिक्स। सिक्स से बड़ा एलिमेंट सेवन है, इंडेक्स है सेवन। एंड ऑब्वियसली सेवन से बड़ा मेरा कोई एलिमेंट ही नहीं है, सेवन से बड़ा मेरा कोई एलिमेंट ही नहीं है, तो यहाँ पे माइनस वन स्टोर कर दो। और ये कभी काम ही नहीं आएगा पहली बात, तो इसकी टेंशन आपको लेनी ही नहीं है, ठीक है। यहाँ पे आप माइनस वन, इनफैक्ट यहाँ पे आप एट भी स्टोर कर सकते हो, इंडेक्स जो भी है ना हमारा उससे एक बड़ा एलिमेंट आपकी मर्जी है, ठीक है। इन दोनों में आप कोई भी और एट, इन दोनों में से आप कोई भी स्टोर कर लेना, मर्जी आपकी। इसको हम इतना देखेंगे ही नहीं पहली बात तो, ठीक है। अब आ जाते हैं यार कि इस क्वेश्चन को हमें सॉल्व कैसे करना है। हमने नेक्स्ट ग्रेटर तो निकाल लिया, इससे हेल्प क्या मिलेगी मेरे को? क्यों नहीं मिलेगी यार, बहुत ज़्यादा हेल्प मिलने वाली है। चलिए मैं आपको बताता हूँ कैसे। सबसे पहले अपना एरे बनाते हैं। ये हमारा आंसर एरे है और आंसर एरे का साइज हमें बहुत पहले से ही पता होता है कितना है, n minus k plus one, कोई दिक्कत नहीं है उसमें तो।
इसमें पता है क्या करेंगे, सबसे पहले मैं विंडो बनाता हूँ। मेरी स्टार्टिंग की विंडो ये है, मेरी स्टार्टिंग की विंडो यहाँ पे क्या है, वापस बना लेते हैं, ये है, ठीक है, this is the starting window. अब एक बात बताओ, यहाँ पे मुझे पता है क्या देखना है, अगर मैं हर एलिमेंट का, अगर मैं हर एलिमेंट का नेक्स्ट ग्रेटर एलिमेंट निकाल लूँ तो क्या उससे काम नहीं बन सकता? सोचने की कोशिश करो। जैसे वन का नेक्स्ट ग्रेटर एलिमेंट मुझे जस्ट पता है थ्री है, मतलब फर्स्ट इंडेक्स पे पड़ा है, ठीक है। थ्री का नेक्स्ट ग्रेटर मुझे क्या पता है किधर है, हमें सबके नेक्स्ट ग्रेटर देखने हैं। थ्री का नेक्स्ट ग्रेटर मेरे पास पड़ा है यहाँ पे फाइव, बाहर है, तो इसका मतलब इस विंडो के अंदर इसका अगर नेक्स्ट ग्रेटर बाहर पड़ा है, इस विंडो के अंदर अगर इस थ्री का नेक्स्ट ग्रेटर एलिमेंट बाहर पड़ा है तो ऑब्वियसली देयर आर चांसेस कि थ्री ही मेरा नेक्स्ट ग्रेटर एलिमेंट, मतलब इन तीनों में मैक्सिमम हो, ठीक है। अब हम आगे देख सकते हैं, हम आ जाते हैं माइनस वन, एंड यहाँ पे भी मेरा लास्ट में पड़ा है फाइव, तो ऑफ कोर्स मैं एक वेरिएबल बना के रखूंगा मैक्स, जिसमें अभी के लिए मेरा थ्री आ गया। अब आप बोलोगे यार तीनों में मेरे को चेक तो लगाना ही पड़ा, तीनों में मेरे को चेक लगाना ही पड़ा, चेक लगाना ही पड़ा, ठीक है, ये बात है। लेकिन एक आपको बात बताऊं, इन तीनों में आपको चेक लगाने की जरूरत नहीं है। वापस समझाता हूं, मैं आ गया वन पे, मैंने चेक किया वन का नेक्स्ट ग्रेटर एलिमेंट कौन सा है यार मेरा, क्या वो इसी विंडो के अंदर लाए करता है, क्या वो इसी विंडो के अंदर लाए करता है? तो मैं बोलता हूं हाँ थ्री, ठीक है भाई। तो अभी के लिए मेरा मैक्सिमम क्या है, थ्री है। अब देखो क्या थ्री का नेक्स्ट ग्रेटर एलिमेंट इसी विंडो के अंदर लाए करता है, वो तो हम नंबर से देख लेंगे, तीन साइज दे रखा होगा। मैं कहता हूँ नहीं, तो क्या आप सीधा नहीं कह सकते कि इस विंडो का मैक्सिमम थ्री है? यस। क्यों भाई माइनस वन में चेक क्यों नहीं लगाया हमने? एक बात बताओ यार, जब थ्री का नेक्स्ट ग्रेटर का क्या मतलब होता है, पूरे एरे के अंदर अगला वो कौन सा नंबर है जो जस्ट थ्री से बड़ा है, मतलब जल्दी से जो फर्स्ट ऐसा नंबर है, तो ऑफकोर्स ये तो अगर नहीं है मेरा नेक्स्ट ग्रेटर तो इससे बड़ा हो ही नहीं सकता ना ये नंबर, राइट। ठीक है भाई, बहुत ही बढ़िया, ये तो अच्छा सीन हो गया हमारा यहाँ पे, ठीक है। तो इसका मतलब थ्री हमारा क्या है, मैक्सिमम है इसमें। अब अपनी विंडो को आगे बढ़ाते हैं, अब अपनी विंडो को आगे बढ़ाते हैं। मैं आ गया इधर, मैं आ गया इधर। तो अगेन अब मैं चेक कहाँ से लगाऊंगा यार, अब मैं चीज़ों का चेक कहाँ से लगाने वाला हूँ, इस चीज़ पे हम ध्यान रखेंगे, ठीक है। मैं स्टार्ट यहीं से करूंगा वापस से एक बार देखो, मैंने देखा थ्री, थ्री का नेक्स्ट ग्रेटर तो यार बाहर पड़ा है एलिमेंट, तो ऑब्वियसली मैं क्या वापस से नहीं कह सकता, मैं ऑफकोर्स मैं कह सकता हूँ कि इस पूरे में मैक्सिमम थ्री है। थोड़ा सोचो ना यार, अगर थ्री का नेक्स्ट ग्रेटर बाहर है तो इसका मतलब ये वाले एलिमेंट्स तो थ्री से छोटे हैं, तो मैं वापस कह सकता हूँ अगली विंडो का भी मैक्सिमम थ्री है। बहुत बढ़िया, विंडो को आगे बढ़ाते हैं, धीरे धीरे आप समझोगे। विंडो को आगे बढ़ा दिया, अब मैंने देखा माइनस वन से मैं चेक करूंगा, माइनस वन का नेक्स्ट ग्रेटर क्या है, माइनस वन का नेक्स्ट ग्रेटर मेरा आ रहा है फाइव, ठीक है, तो मैं फाइव पे आ जाता हूँ। क्या फाइव मेरा इसका लार्जेस्ट है? अभी नहीं पता मेरे को। अब मैं फाइव पे आया, मैंने देखा फाइव का नेक्स्ट ग्रेटर क्या है, वो तो यार बाहर है इस विंडो से, इसका मतलब फाइव हमेशा मैक्सिमम है, समझना इस बात को, ठीक है। अगर नेक्स्ट ग्रेटर विंडो से बाहर है तो वो एलिमेंट क्या है मेरा यार, मैक्सिमम एलिमेंट है उस विंडो का। और अगर विंडो के अंदर है, जैसे इस केस में जब मैंने यहाँ देखा, सबसे पहले माइनस वन के साथ देखा, माइनस वन का नेक्स्ट ग्रेटर क्या है फाइव, विंडो के अंदर है तो चेक करते जाओ, उसको मैक्सिमम बनाते रहो, ठीक है। और अगर इसका विंडो से बाहर है तो यही मेरा आंसर आ जाएगा। बहुत बढ़िया, आगे देखते हैं, आप समझ रहे होंगे शायद। मैं इधर आ गया। अब एक बार यार इस विंडो के अंदर देखते हैं। इस विंडो में मैं पहला एलिमेंट उठाऊंगा हमेशा माइनस थ्री, इसका नेक्स्ट ग्रेटर क्या है यार, माइनस थ्री का नेक्स्ट ग्रेटर है फोर्थ इंडेक्स यानी कि फाइव। मैं फाइव पे आ गया, एक बार के लिए मैंने उसको मैक्सिमम बना दिया। फाइव का नेक्स्ट ग्रेटर क्या है सिक्स, जो कि विंडो से बाहर है, तो इसका मतलब यही मेरा आंसर है, लिख दो यहाँ पे फाइव, ठीक है भाई। अब मैं विंडो को थोड़ा आगे बढ़ा दिया, एक पोजीशन, विंडो इधर आ गई मेरी। अब मैंने देखा पहले फाइव, फाइव का नेक्स्ट ग्रेटर क्या है सिक्स, मैं आ गया सिक्स पे, सिक्स का नेक्स्ट ग्रेटर क्या है सेवन, विंडो से बाहर है, तो यानी कि इस पूरे का मैक्सिमम सिक्स है। आई होप यार आप एल्गोरिदम समझ रहे हो, मतलब थिंकिंग समझ रहे हो आप, ठीक है। ऑब्वियस सी बात है ना, नेक्स्ट ग्रेटर अगर बाहर है तो वही लार्जेस्ट है, नेक्स्ट ग्रेटर अंदर अंदर है अगर मेरा तो वो अभी के लिए मैक्सिमम है, ठीक है भाई। अब आगे बढ़ते हैं यार, यहाँ पे भी मेरा सिक्स आ गया, ठीक है। अब इधर देखते हैं, मैं इधर आ गया, मैंने देखा थ्री, थ्री का नेक्स्ट ग्रेटर क्या है, मैंने देखा सिक्स, सिक्स का नेक्स्ट ग्रेटर क्या है, मैंने देखा सेवन, सेवन का नेक्स्ट ग्रेटर क्या है, कुछ भी नहीं है। अगर एक और चीज, अगर नेक्स्ट ग्रेटर मेरा माइनस वन आ रहा है यहाँ पे, ठीक है, जैसे इसका माइनस वन यानी कि बाहर ही है, तो मतलब ऑब्वियसली वही एलिमेंट मेरा मैक्सिमम होगा, ये और कंडीशन लगा दूंगा। एंड फाइनली आप देख सकते हो एरे मेरा बन चुका है, कंफर्म्ड, ठीक है, फॉर्म्ड। तो एक बार देखते हैं, ये जो मैं मेथड आपको समझा रहा हूँ वाइल लूप के द्वारा मैं आपको एक बार कोड करके दिखाता हूँ। एल्गोरिथम तो मैंने आपको समझा दिया, अब एक बार देखते हैं काम करेगा या ये काम नहीं करेगा, क्योंकि ये भी ना पूरा काम नहीं करेगा। ये बहुत अच्छा एल्गोरिथम है जो मैंने आपको समझाया, लेकिन कुछ केसेस में ये एफिशिएंट नहीं है, उल्टा कुछ केसेस में ये बिल्कुल भी एफिशिएंट नहीं है, बट मैं आपको बाद में समझाऊंगा। पहले हम कोड करते हैं, बेटर अप्रोच लिखते हैं ना यार थोड़ी सी। तो ये आप देखोगे यार कुछ कुछ चीज़ें मेरे को सेम रखनी है, जैसे आंसर एरे नम्स डॉट लेंथ, मैंने ये बनाया, कैसे बनाया अब आपको समझ आ गया होगा यार, ठीक है भाई। ये z is equal to zero भी लिख दिया जो इसको कॉरेस्पॉन्ड करेगा मेरा वेरिएबल, ठीक है। अब मैं क्या करने वाला हूँ, इन लूप वूप को हटाओ सारी चीज़ों को। अब मेरे को सिंपल क्या करना है, सबसे पहले तो एक स्टैक बनाना है यार, सबसे पहले एक स्टैक बनाना है इंटीजर, जिससे मैं क्या निकालूंगा, next greater element. Stack S T is equal to new stack, ठीक है, न्यू स्टैक। एंड यहाँ पे मैं क्या करूंगा, एक एरे बना दूंगा इंट नेक्स्ट ग्रेटर एलिमेंट जिसका साइज बिल्कुल उतना ही होगा, कितना, न्यू इंट एन, यानी कि जो हमारा नम्स एरे है उसी साइज का हमारा एरे होगा। नेक्स्ट ग्रेटर एलिमेंट में हम पता है क्या करते थे हमेशा, अगर आपको याद हो, उल्टा ट्रैवल करते थे एंड एक बारी के लिए अपना लास्ट इंडेक्स जो है, एक बारी के लिए स्टैक के अंदर क्या डालते थे, जो लास्ट इंडेक्स है एक बारी के लिए उसको डाल देते थे, ठीक है। तो S T dot push last index यानी कि एन माइनस वन और next greater element of N minus one, यहाँ पे या तो आप माइनस वन डाल दो या आप एन डाल दो, डिपेंडिंगली मर्जी है आपकी। यहाँ पे मैं माइनस वन डाल रहा हूँ, डिपिक्टिंग कि यार इस बंदे का कोई नेक्स्ट ग्रेटर नहीं है क्योंकि ये लास्ट एलिमेंट है एरे का, इसके आगे कोई नेक्स्ट ग्रेटर है ही नहीं, एग्जिस्ट ही नहीं करता। बहुत बढ़िया। अब मैं सिंपल वाइल लूप लगाऊंगा, आप सब जानते हो क्या करते हैं इसमें यार। वाइल जब तक मेरा स्टैक का साइज एक तो जीरो से बड़ा है, ये तो हमेशा ज़रूरी चीज़ है, अगर स्टैक का साइज मेरा जीरो से बड़ा है एंड एंड हमें देखना होता था, क्या देखना होता था हमें यार, कि भाई साहब यहाँ पे nums of stack dot peek, nums of stack dot peek is greater than, क्या देखना होता था यहाँ पे, is greater than nums of, यहाँ पे आप ये वाला इंडेक्स लिख सकते हो। इनफैक्ट एक काम करते हैं, वापस से आ जाते हैं, मैंने खुद रट्टा नहीं मार रखा इसका, तो एक बार नेक्स्ट ग्रेटर एलिमेंट को निकालते हैं, ठीक है। यूजुअली यार नेक्स्ट ग्रेटर एलिमेंट में ना आपको हमेशा लिखना तो होता ही है, अगर मैं सच बताऊं तो, ठीक है। तो ये है हमारा one three minus one minus three five three six seven, अगर ये मेरा नम्स है और अगर मैं नेक्स्ट ग्रेटर एलिमेंट बनाऊं तो लिख लेते हैं zero one two three four five six seven. एक स्टैक बनाते हैं और देखते हैं स्टैक में क्या क्या काम करना था। मैं बोल रहा था स्टैक में सबसे पहले तो ये लास्ट इंडेक्स है, इसको डाल दो स्टैक में, और मैं ऐसे लिख रहा हूँ सेवन कॉमा सेवन। इसका मेरा ये मीनिंग है सिंपल कि ये मेरा इंडेक्स है और ये मेरी वैल्यू है, मैं डाल सिर्फ इंडेक्स ही रहा हूँ पर, ठीक है। अब एक बार नेक्स्ट ग्रेटर एलिमेंट को देख लेते हैं। वन का अब इधर इधर से शुरू करूंगा मैं, ठीक है। कहाँ से, एन माइनस टू से मैं शुरू करता हूँ यहाँ पे, एन माइनस टू से मैं यहाँ पे शुरू करता हूँ। तो मैंने जो वाइल लूप लगा दिया ये मैंने गलत लगाया। पहले सबसे पहले इसका पूरे का नेक्स्ट ग्रेटर लगाना होता है ना, तो मैं फॉर लूप लगाऊंगा, ठीक है, एन माइनस टू से यहाँ तक। काफ़ी ज़्यादा प्रैक्टिस रिक्वायर करती है ये चीज़, इसलिए मैंने रट नहीं रखा है। तो मैं यहाँ तक लूप लगाऊंगा। तो यहाँ पे लिख लेते हैं सबसे पहले तो बाहर एक कि भाई एक फॉर लूप लगने वाला है, int i is equal to n minus two से i greater than equal to zero तक आई माइनस माइनस। बहुत बढ़िया। अब यहाँ पे हमारा एक वाइल लूप लगेगा क्या, जैसे मैं इधर आया सिक्स पे, तो मैं देखता हूँ कि जो नम्स का नम्स का वो जो आईथ एलिमेंट है, मैं यहाँ से तब तक सारे छोटे एलिमेंट को पॉप करता कराते रहूंगा जब तक ये एलिमेंट इससे बड़ा ना हो। यानी कि कंडीशन में क्या आएगा, यहाँ देखिए, पहले तो इसको हटाते हैं, हम लिखेंगे for int i is equal to n minus two, i greater than equal to zero, i minus minus, and सबसे पहले हम क्या करेंगे, वाइल हम पॉप कर देंगे, पॉप आंसर पुश, ये आपका कोड रहता है हमेशा। तो वाइल जब तक एक तो स्टैक का साइज जीरो से बड़ा हो यार, ये चीज़ ज़रूरी है, स्टैक का साइज जीरो से बड़ा हो, एंड एंड जो मेरा नम्स का जो नंबर है, यानी कि जो मेरा एक्चुअल एरे का जो नंबर है नम्स ऑफ आई, वो बड़ा है किससे, nums of stack dot peek का जो इंडेक्स है उससे, क्योंकि इंडेक्स स्टोर हो रहा है ना यहाँ पे, वो nums of stack dot peek से बड़ा होना चाहिए मेरा। अगर बड़ा है वो नंबर तो पॉप करते जाओ करते जाओ, ठीक है। तो यहाँ पे आप लिख सकते हो S T dot pop, simple. अब आपको दो चीज़ें देखनी होती थी, जैसे इधर आ जाते हैं वापस से कि मैं इधर हूँ तो मैं देखता हूँ क्या ये जो सिक्स है ये सेवन से बड़ा है, नहीं, तो वाइल लूप को तोड़ दो, आप कुछ भी पॉप नहीं करोगे। ऐसे केस में जब स्टैक का साइज यहाँ पे, ठीक है, जीरो नहीं होता तो इसका नेक्स्ट ग्रेटर क्या हो जाएगा, सेवन। तो सिक्स का नेक्स्ट ग्रेटर सेवन, यहाँ पे मैं अभी नंबर लिख रहा हूँ, इसका माइनस वन एक तरीके से आप ये समझो, ठीक है। फिर एक और चीज़ मैं पुश भी कर दूंगा सिक्स कॉमा सिक्स। अब मैं आ गया इधर फाइव, तो मैं देखूंगा फाइव से छोटे एलिमेंट दिख रहे हैं ना, तो एक काम करो इसी को इसका नेक्स्ट ग्रेटर बना दो सिक्स को, और साथ ही साथ एक काम करो, सॉरी ये थ्री है, I am so sorry, ठीक है। मैंने देखा थ्री, थ्री से छोटे नंबर दिख रहे हैं नहीं, तो कोई बात नहीं, थ्री को इस चीज़ का नेक्स्ट ग्रेटर यही बन जाएगा, वो तो सेम काम हो रहा है। एंड साथ ही साथ आप क्या करोगे, थ्री को इंसर्ट भी कर दोगे अपने इंडेक्स के साथ, इंडेक्स इंसर्ट कर रहे हो, ठीक है। फिर मैं आ गया इधर फाइव, तो मैंने देखा ये फाइव है, फाइव से छोटे एलिमेंट दिख रहे हैं, हाँ उड़ा दो, उड़ा दिया, और बाकी बाकी और एलिमेंट नहीं है, लूप टूट गया। तो एक काम करो, सबसे पहले फाइव का जो नेक्स्ट ग्रेटर है वो ये होगा, यानी कि सिक्स, एंड फिर फाइव को भी इंसर्ट कर दो इंडेक्स के साथ। फिर मैं आ गया इस थ्री पे, ठीक है, माइनस थ्री है बेसिकली, तो माइनस थ्री से छोटे नंबर दिख रहे हैं, बिल्कुल नहीं दिख रहे, तो यही इसका नेक्स्ट ग्रेटर हो गया, यानी कि फाइव इसका नेक्स्ट ग्रेटर है, और मैं माइनस थ्री को इंसर्ट भी कर दूंगा। फिर मैं आ गया इधर, तो माइनस वन से छोटे नंबर मेरे को दिख रहे हैं क्या, हाँ माइनस वन से छोटा है माइनस थ्री, तो माइनस थ्री को उड़ा दिया, और जो भी मेरा टॉप पे पड़ा एलिमेंट उसको इसका नेक्स्ट ग्रेटर बना दिया, एंड देन इसके इंडेक्स को भी मैंने पुश करा दिया। फिर मैं इधर आया थ्री पे, तो थ्री से छोटे नंबर दिख रहे हैं मेरे को यार, ठीक है, थ्री से छोटे नंबर, हाँ बिल्कुल ये है, उड़ा दो, उड़ा दिया। फिर फाइव आ गया, थ्री से बड़ा नंबर है, उसका नेक्स्ट ग्रेटर एलिमेंट बन गया, एंड फिर थ्री अपने आप को भी यार यहाँ पे पुश कर देगा इंडेक्स के साथ। फिर मैं आया यहाँ पे वन पे, तो वन से छोटे एलिमेंट दिख रहे हैं, नहीं कोई नहीं है, थ्री वन से बड़ा एलिमेंट है, तो थ्री ही उसका नेक्स्ट ग्रेटर है, और लास्ट में वन को भी यहाँ पे पुश करा दो। तो आप देख सकते हो मेरा नेक्स्ट ग्रेटर एलिमेंट बन चुका है। अगर कभी भी ऐसा होता है कि सारे एलिमेंट्स उड़ गए, मान लीजिए बीच में यहाँ पे नाइन आ जाता, तो नाइन तो सबसे बड़ा होता, तो उसका नेक्स्ट ग्रेटर फिर उस केस में हम माइनस वन डाल देते, ठीक है। तो यहाँ पे लिख देते हैं, अगर ऐसा है कि भाई स्टैक का साइज तुमने ज़ीरो कर दिया है, यानी कि तुमने सारे एलिमेंट्स को पॉप करा दिया है, मतलब तुम तो सबसे बड़े एलिमेंट हो, तुम्हारा नेक्स्ट ग्रेटर कोई नहीं है, तो यहाँ पे लिख दो Next greater element of that index is equal to minus one, तुम्हारा कोई नेक्स्ट ग्रेटर नहीं है। एल्स अगर स्टैक का साइज बड़ा है तो भाई next greater element of that index is obviously stack का पीक, क्योंकि ये एक इंडेक्स स्टोर कर रहा है स्टैक। बहुत सिंपल। लास्ट में ये करना बहुत ज़रूरी है, स्टैक में आप पुश कर दो अपने इस इंडेक्स को ज़रूर, ठीक है, very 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 important. बहुत बढ़िया, लिख दिया हमने। तो नेक्स्ट ग्रेटर एलिमेंट तो यार मेरा एरे यहाँ पे बन गया है, बहुत बढ़िया। अब मैंने आपको जो एल्गोरिदम समझाया था उस पर आते हैं एक बार। एल्गोरिदम मैंने ये समझाया था कि मैं विंडो बाय विंडो आगे बढ़ता रहूँगा। एक्चुअली मैं विंडो बाय विंडो आगे नहीं बढ़ूंगा, मैं बस ये नंबर देखूंगा, मतलब विंडो का सिर्फ स्टार्टिंग एलिमेंट देखूंगा। फिर जब मैं यहाँ आया तो ये देखा, तो बेसिकली मैं एक तरीके से एक एक करके लूप में ही चल रहा हूँ। बस कोड करके दिखाता हूँ। यहाँ पे आप लिखो for int i is equal to zero, but यहाँ पे हमें ध्यान रखना है i is less than n minus k plus one. Of course क्योंकि मैं आगे तक नहीं जाऊंगा, मैं क्या कर रहा हूँ, आई बेसिकली मेरा क्या डिनोट कर रहा है, विंडो का स्टार्टिंग पॉइंट, और विंडो का स्टार्टिंग पॉइंट एंड तक नहीं जा सकता क्योंकि एक विंडो लास्ट में भी है, समझ रहे हो ना। यहाँ देखो जो मेरा आई है बेसिकली ये हो सकता है, ये हो सकता है, ये हो सकता है, ये हो सकता है, ये, और लास्ट में ये, बस ये मेरे ऐसे आई नहीं होंगे, ठीक है, बहुत ही सही। अब एक जे वेरिएबल यहाँ पे रख लेते हैं आपके सामने, मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे मैं हमेशा लिखूंगा int j is equal to i, क्योंकि आई के साथ अब मैं इतना खे-, अ, क्या कहते हैं खेलूंगा नहीं यहाँ पे, ठीक है, ध्यान रखना इस बात का। मैं जे को इस इंडेक्स पे ले आया। अब मेरे को क्या चेक करना है यार, मुझे देखना है कि इस जे का नेक्स्ट ग्रेटर एलिमेंट कहाँ पे है। अगर तो इसका नेक्स्ट ग्रेटर एलिमेंट बाहर लाई करता है तो इस विंडो का मैक्सिमम आदमी यही है। अगर इसका नेक्स्ट ग्रेटर एलिमेंट बाहर लाई करता है तो इस विंडो का मैक्सिमम आदमी यही है, वरना लूप लगाते जाओ लगाते जाओ, समझना इस बात को, वरना लूप लगाते जाओ लगाते जाओ, नेक्स्ट ग्रेटर तक जाते रहो अगर उसी विंडो के अंदर हो तो, ठीक है। और विंडो के अंदर हम कब होते हैं यार, बड़ी सिंपल सी बात है, इधर देखिए, जैसे मान लीजिए मेरा ऐसा सीन होता वन थ्री सेवन फिर टू फोर, कुछ भी ऐसे नंबर है। पहली विंडो मान लो मेरी ये है, मैं यहाँ पे आया, मैंने आई को भी यहाँ रखा, मैंने जे को इज इक्वल टू आई किया, मैंने देखा इसका नेक्स्ट ग्रेटर कहाँ लाई करता है, अरे यहाँ पे ही है, तो जे को इधर ले आओ, ठीक है। तो आप ये लिखोगे j is equal to next greater element of j, i नहीं जे ही लिखोगे, ठीक है। और ये आप तब तक करते जाओगे जब तक जो जे का नेक्स्ट ग्रेटर है वो विंडो से आउट ऑफ विंडो ना हो, आउट ऑफ विंडो। एंड उसको चेक करना बहुत ज़्यादा आसान है, क्यों? क्योंकि अगर ये इंडेक्स मेरा आई है और ये पूरी लेंथ मेरी के है तो ये इंडेक्स हो जाएगा i plus k minus one th हमेशा, ठीक है। तो आपको बस ये ध्यान रखना है कि जो जे है वो less than i plus k रहे मेरा। तो आपको कुछ, आप लूप लगाओगे while j is less than, बड़े ध्यान से देखना, आई प्लस के, इसका क्लियर मीनिंग है कि जो मेरा जे इंडेक्स है वो विंडो के अंदर रहना चाहिए, विंडो के बाहर मैं पहुंचाऊंगा ही नहीं। विंडो के बाहर गया ब्रेक। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, आपको हमेशा एक चीज़ ये रखनी है, j is equal to next greater element of j। आपको बार बार ये चीज़ करनी है और जैसे ही आपका बाहर निकल गया एलिमेंट, इसका मतलब वो मैक्सिमम नहीं है। साथ ही साथ आप चीज़ ये एक चीज़ करोगे कि आप मैक्स के अंदर पता है क्या चीज़ भरोगे, आप यहाँ पे मैक्स के अंदर बार बार एक चीज़ को भर दोगे, क्या, मैक्स इज इक्वल टू यहाँ पे कर दो nums of nums of j। Simple. समझ रहे हो मैंने क्या किया है? जैसे यहाँ पे देखो हम इधर है, ये मेरा आई है जीरो, मैंने जे भी यहाँ रखा है। तो एक बारी के लिए तो मैंने क्या किया, मैं लूप के अंदर गया, मैंने देखा क्या जे मेरा i plus k minus one, i plus k है ये, ये है आई प्लस के, तो क्या इससे पहले तक लाई करता है? हाँ। तो एक बारी के लिए मैक्सिमम में डाल दो यार इक्वल टू वन। फिर मैंने क्या किया, j is equal to next greater element of j। अब वन का नेक्स्ट ग्रेटर एलिमेंट मेरा यही है, ठीक है। तो मैं इस इंडेक्स पे आ गया बेसिकली, ठीक है। ये देखो वन का नेक्स्ट ग्रेटर एलिमेंट वन है, तो मैं वन इंडेक्स पे आ गया। तो आई तो इधर ही था, विंडो ये है, अब जे यहाँ से कट के इधर आ गया, ठीक है। तो एक बारी के लिए मैंने इसको मैक्सिमम बना दिया, फिर वापस से इसके नेक्स्ट ग्रेटर एलिमेंट में जाऊंगा, फिर लूप टूट जाएगा तो ऑब्वियसली नया मैक्सिमम नहीं बन पाएगा, ठीक है। अब एक बार देख लेते हैं, इस मैक्स को भी यहाँ डिक्लेयर कर देते हैं, इंट मैक्स। एक बार के लिए तो आप कुछ भी लिख सकते हो यार, यहाँ पे भी नम्स ऑफ जे लिख सकते हो, ठीक है, इसमें लिखने में तो कोई गलती होगी भी नहीं, ठीक है। मैक्स मेरा अपडेट होते जा रहा है जब तक ये चीज़ मेरी क्या है यार, जब तक ये चीज़ मेरी टूटती नहीं है। तो मैं बार बार ये ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है, j is equal to next greater element of j। मैं सीधा स्विच मार रहा हूँ, मैं सीधा जंप्स मार रहा हूँ यहाँ पे। अब इसके बाद मुझे क्या करना है, जब मैंने ये कर लिया तो मेरे को अपना मैक्स तो मिल गया है, तो आपको सिंपल यही काम करना था जो हमने आंसर एरे बनाया था। तो आप लिखोगे आंसर ऑफ, जो मैंने जेड वेरिएबल रखा था ये रहा, तो answer of z plus plus is equal to ये मैक्स। एट द एंड आपको ये दे देना है, आपका काम हो जाएगा। ये देखो सिंपल सा काम है, इसमें मेहनत ही नहीं है। आगे हम बढ़ते रहेंगे, काम होते रहेगा। हर समय मेरे को जे को आई रखना है, मतलब उस विंडो के स्टार्टिंग पे लाना है। एक बार इस कोड को रन करते हैं, यहाँ पे लिख देते हैं रिटर्न आंसर। ये सही कोड है, प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन let's submit this thing. Run करना था यार पहले तो, क्या पता थोड़ी बहुत एरर्स आ जाते मेरे, बट हाँ देखो रन टाइम एरर आ रहा है। मैंने क्या लिखा यार, index out of bound exception, ठीक है। तो हाँ ये देखो यहाँ पे एक दिक्कत ये आ रही है हमारी, मेरे को पता ही था, index minus one out of bound हो रहा है लेंथ एट के लिए। इंडेक्स माइनस वन यार यहाँ पे क्यों आ जाता है, जैसे कि यहाँ पे आ जाओ, मान लीजिए ये सीन था मेरा, मान लीजिए मैंने आई यहाँ पे रखा और j is equal to i आया, मेरा पूरा लूप ट्रैवल हो रहा था।
सबसे पहले j is equal to next greater element of j, तो j इधर आ गया। फिर j is equal to next greater element of j, फिर j इधर आ गया। फिर वापस से अभी तक ये विंडो से बाहर नहीं हुआ है तो मैं एक और बार लूप चलाऊंगा कि j is equal to next greater element of j, जो कि मेरा माइनस वन बन जाता है, ठीक है। और क्योंकि मेरा j less than i plus k रहता है तो माइनस वन तो ऑब्वियसली इससे छोटा रहेगा, ठीक है। तो हम एक काम करते हैं, यहाँ पे माइनस वन की जगह ना हम एट रख देते हैं, वो ज़्यादा मैनेजेबल एक चीज़ रहेगी और वो ज़्यादा लॉजिकल रहेगा, ठीक है। क्योंकि आगे हम जा रहे हैं ना, तभी मैंने आपको कहा था एट नहीं रखेंगे एन रखेंगे। तो यहाँ पे मैं एन डाल देता हूँ एंड यहाँ पे भी बस एन डाल देता हूँ। अब देखना मैं रन करता हूँ, देखते हैं रन होता है नहीं होता है। चल गया, सबमिट करते हैं। ये बेटर चलेगा पिछले वाले से। पिछले वाले में I think 43 out of 51 लिखा था ना, मतलब 42 टेस्ट केसेस चले थे मेरे। अब ये देखो, time limit exceeded 51 on 51 test cases passed, मतलब जो फिफ्टी फर्स्ट टेस्ट केस है, लास्ट टेस्ट केस, वो गलत है। इसके 50 टेस्ट केस मेरे सही हुए हैं, तो ये कोड मेरा बुरा नहीं है, ये चल रहा है। लेकिन यार इसमें कमी क्या है, इस कोड में कमी क्या है? फिर इन्होंने तो टेस्ट केस देखो लिखा भी नहीं यहाँ पे, ठीक है। कॉपी अगर हम करते हैं, एक बार यहाँ लिख के देखते हैं, अच्छा यही दे रखा है, एनीवेज ठीक है। अब क्या दिक्कत आ रही है एक बार इस कोड में, मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ एक दूसरा एग्जाम्पल लेके। ये कोड सही है लेकिन इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी खराब पता है कहाँ हो रही है, वैसे खराब नहीं है, चल गया क्योंकि कोड। अगर आपको यार ऐसा एरे दे रखा हो तो मान लीजिए नम्स आपको ऐसा दे रखा है one two three four five six seven eight, यहाँ तक ले लेते हैं। इसमें आपको तो परेशानी आ जाएगी बहुत बड़ी। क्यों परेशानी आएगी समझना। मान लेते हैं नेक्स्ट ग्रेटर एलिमेंट का एरे मेरा ये है, वन का नेक्स्ट ग्रेटर टू, मैं अभी के लिए नंबर लिख रहा हूँ, टू का नेक्स्ट ग्रेटर थ्री, थ्री का नेक्स्ट ग्रेटर फोर, फोर का नेक्स्ट ग्रेटर फाइव, फाइव का सिक्स, सिक्स का सेवन, सेवन का एट, एट का कोई नेक्स्ट ग्रेटर एलिमेंट नहीं है, मैं एक बारी के लिए उसको नाइन से मार्क कर रहा हूँ एज एन इंडेक्स, ठीक है। या कुछ भी हम लिख लेते हैं, एक बार इन्फिनिटी लिख दो, ठीक है, एक बारी के लिए मैं ये मान रहा हूँ, या माइनस वन, वो कोड में हम ठीक कर लेंगे। अब देखो परेशानी पता है कहाँ आएगी, अगर मैं इस कोड को चलाता हूँ, समझना मेरी बात, कोड मैं ऐसे चलाता था कि सबसे पहले मैं आई को जाऊंगा, अगर मेरी के मैं ले लेता हूँ, विंडो मेरी तीन साइज़ की है, तो मेरी एक तो ये विंडो बन सकती है, ये विंडो बन सकती है, ये एंड लास्ट तक ये विंडो जा सकती है। तो जो मेरा आई है वो जाएगा यहाँ से लेकर यहाँ तक मैक्स इधर, ये मेरे आई की रेंज है, ये तो मुझे पता लग गई है। सबसे पहले अपने आई को रखते हैं, फॉर लूप चला रहा हूँ। तो मैंने क्या बोला, j is equal to i, मैं ये चीज़ करूंगा सबसे पहले। फिर मैं यहाँ पे क्या कर रहा था, सबसे पहले मैं लूप चला रहा था ये कि भाई जब तक मेरा जो j है वो i प्लस के से छोटा हो, एंड ऑब्वियसली बात है अगर k मेरा थ्री है और i इधर है तो ये भी हम लिख लेते हैं i प्लस के अभी के लिए इधर है, ठीक है। जो भी मेरा i होता है, i प्लस के क्या होता है, उसकी विंडो से जस्ट बाहर का एक नंबर। तो मैं क्या करता था यहाँ पे, मैं ये करता था कि भाई वाइल जब तक मेरा जो ये है j वो i प्लस के से छोटा है, तो मैं एक तो यार मैक्सिमम में ये स्टोर कर दूंगा नम्स ऑफ नम्स ऑफ जे, और फिर जे को कर दूंगा यार next greater element of J, क्योंकि इंडेक्स बेस पे है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं देखता हूँ यार कि सबसे पहले तो मेरा वन हुआ मैक्सिमम, इस अगर मैं विंडो की बात करूँ, वन का नेक्स्ट ग्रेटर टू है, तो जे जंप होके इधर आ गया। टू का नेक्स्ट ग्रेटर मेरा थ्री है, यहाँ पे लिखा है, तो जे जंप होके इधर आ गया, विंडो के अभी भी अंदर है, तो मैक्सिमम थ्री आ गया इसका, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। ये देखो यहाँ पे लिख देते हैं मैक्स, मैक्स का जो एरे था, आंसर एरे था, आंसर एरे में ये आ गया, पहले वाले का निकल गया मेरा थ्री। क्यों थ्री निकला? क्योंकि अब जो थ्री का नेक्स्ट ग्रेटर एलिमेंट है फोर है, वो आ गया था इधर विंडो के बाहर, तो ब्रेक हो गया मेरा लूप, तो थ्री आ गया मैक्स, कोई दिक्कत नहीं है। अब मेरा लूप आगे बढ़ा, आई मेरा एक आगे बढ़ गया, आई आगे बढ़ा तो ये भी आगे बढ़ेगा, और मैंने क्या बोलता था, जे मेरा वापस पीछे आ जाएगा, J is equal to I, ये परेशानी है इस कोड में। एंड इस पर्टिकुलर केस में आप ये देख सकते हो, पहले हमने लूप कितनी बार चलाया, एक लूप के अंदर, बात समझना, आई तो मेरा यहाँ से लेकर यहाँ जा रहा है, पहले आई में मैंने जे का कितनी बार ट्रैवल कराया, जे पहले इधर था, फिर जे इधर आया, फिर जे इधर आया, फिर जे इधर आया, ठीक है, फिर मेरा आई इधर आया, जे इधर आया, फिर अब वापस से देखना, जे पहले नेक्स्ट ग्रेटर पे जाएगा, टू का नेक्स्ट ग्रेटर थ्री है, फिर थ्री का नेक्स्ट ग्रेटर फोर है, फिर आप देखोगे यार यहाँ पे क्या, थ्री का नेक्स्ट ग्रेटर फोर है, फोर का नेक्स्ट ग्रेटर मेरा फाइव है, जो कि विंडो से बाहर है, ठीक है। तो ये बार बार एक तरीके से इसकी जो इस केस की टाइम कॉम्प्लेक्सिटी है वो तो एन इंटू के हो गई, O of N into K. अगर मेरे को ऐसा टेस्ट केस दे रखा हो सिंपल, मतलब इंक्रीजिंग ही दे रखा हो हमेशा, या कुछ भी ऐसा भी हो सकता है वन टू थ्री फोर फाइव, फिर टू थ्री एट नाइन टेन, मतलब एकदम से ऊपर जो चीज़ें जा रही हो, तो ऐसे में हमारा कोड ढंग का नहीं चलेगा, क्योंकि टेक्निकली स्पीकिंग इतनी ही टाइम कॉम्प्लेक्सिटी ऑलमोस्ट आ जाएगी। तो हम ऐसा क्या करें कि इसको हम रिड्यूस करके ऑर्डर ऑफ एन बना दें, ठीक है। अब कोड मेरा कुछ ऐसा ही रहने वाला है, लेकिन मैं ना यहाँ पे छोटे छोटे चेंजेस करूंगा कुछ। अब मेरी बात को ढंग से समझना कि वो जो चेंजेस है वो क्या हो सकते हैं, वो स्पेसिफिकली आपको ना इसी टेस्ट केस से समझ आएंगे, ठीक है, क्योंकि आपने समझ लिया कि जे मेरा बार बार आगे बढ़ रहा है, इसमें कूद रहा है। अब एक काम करते हैं, ज़रूरत नहीं है कि जे हमारा बार बार चले आई की लूप में, हमें वो चलाने की ज़रूरत ही नहीं है, ठीक है। कुछ कुछ चेंजेस करूंगा बस यहाँ पे, कुछ कुछ चेंजेस, ठीक है। आ जाते हैं, सबसे पहले मेरा आई इधर है, आई प्लस के एक बारी के लिए इधर है, मेरी विंडो एक बारी के लिए ये है, और मेरा जे भी एक बारी के लिए इधर ही है, के की वैल्यू मेरी थ्री है, ठीक है। अब आप देखना मेरा कोड क्या रहेगा, कोड देखो ऑलमोस्ट यही है, फॉर एक तो int I is equal to zero, I जा रहा है मेरा यहाँ पे n minus k plus one तक, और आई प्लस प्लस हो रहा है मेरा, राइट। मैं यहाँ पे क्या लिखता था, हमेशा मैं ये लिख देता था, ये एक गलती होगी अब देखना, मैं लिख देता था int j is equal to I, तो मैं हमेशा जे को ना स्टार्टिंग पॉइंट से स्टार्ट करता था। फिर मैं यहाँ पे ये लिख दूंगा क्या, एक तो मैं मैक्स को कोई भी नंबर दे दूंगा एक बारी के लिए, वो तो कुछ भी दे दो, नम्स ऑफ जे, ठीक है, ये दे रहा था मैं। एंड देन मैं इसके बाद क्या काम कर रहा था, मैं लिख रहा था जब तक मेरा जो जे है वो आई प्लस के से यार छोटा नंबर है मेरा, तो आप एक काम करो कि भाई मैक्स को बना दो एक तो nums of J, nums of J, ठीक है, एंड जे को बना दो next greater element of J. तो ये कोड में कोई खराबी नहीं है, ये कोड में कोई यहाँ पे खराबी नहीं है, बस कुछ मैं चेंजेस करने वाला हूँ वो देखना, बहुत ही माइनर चेंजेस है, मतलब छोटे से, लेकिन कोड में बहुत बड़ा इफेक्ट डाल देंगे वो। अब यहाँ देखो वापस से कोड को चलाते हैं, बड़े ध्यान से सुनना, ठीक है, बोर हो रहे होंगे कोई बात नहीं, लेकिन ध्यान से सुनो। मेरा आई इधर है, मेरा जे इधर है, ठीक है। तो मैंने चेक किया जे की वैल्यू आई है, इनफैक्ट वो एरे भी लिख देते हैं यहाँ पे यार, वो एरे रह गया ना हमारा, वो एरे कौन सा है, आंसर एरे, यहाँ पे लिख देते हैं आंसर एरे, आंसर, ठीक है। तो मैंने क्या देखा, एक तो लास्ट में हम ये भी करना होता है, ये मैं भूल गया, ठीक है। मेरे को यहाँ पे जैसे ही मेरा मैक्स निकल गया ना, तो लास्ट स्टेप मेरा ये भी रहता था कि भाई answer of Z plus plus is equal to max, ये भी मैं लिखूंगा आफ्टर दिस लाइन, ठीक है, ये तो ऑब्वियस है। तो मैंने देखा कि वन का नेक्स्ट ग्रेटर टू है, तो मैं जे को इधर ले आऊँगा, कोई दिक्कत नहीं है, लाएंगे लाएंगे, ठीक है, जे को इधर ले आया। अब मैंने देखा क्या जे अभी भी आई प्लस के से छोटा है, ठीक है, अभी के लिए मैक्स को टू बना दो, लेकिन जे को हम आगे बढ़ा सकते हैं। जे मैं ले आया इधर, तो मैक्स हो गया मेरा एक बारी के लिए थ्री। अब मैं थ्री का नेक्स्ट ग्रेटर पे जाऊंगा, फिर मेरा जे आ गया इधर, यानी कि विंडो से बाहर आ गया, यानी कि विंडो से क्या आ गया यार यहाँ पे मेरा, विंडो से जे आ गया मेरा बाहर, और यहाँ पे मेरी वैल्यू सेट हो गई थ्री, कोई दिक्कत नहीं है, थ्री आ गई इन तीनों में मैक्सिमम। अब मेरी विंडो आगे बढ़ गई, विंडो आ गई इधर, तो ऑब्वियसली आई इधर आ गया, और नेचुरली आई प्लस के एक आगे होता है उससे, मतलब विंडो से एक आगे, ठीक है। अब क्या मुझे हर वक्त ये लिखना है int J is equal to I? समझना इस बात को, क्योंकि जो मेरा जे पड़ा है वो ऑलरेडी फोर पे पड़ा है। जैसे इस केस में जो मेरा जे यहाँ पे है वो ऑलरेडी फोर पे है, और वो फोर पे कैसे आया था, जो प्रीवियस विंडो थी, प्रीवियस विंडो का लार्जेस्ट नंबर का भी नेक्स्ट ग्रेटर एलिमेंट फोर है। एक बार वापस से मेरी बात को समझना यार प्लीज। इधर आ जाते हैं, जैसे ये देखिए दूसरा एग्जांपल अगर मैं लेता हूँ, ठीक है, अगर मैं इसकी बात करूं, अगर मैं इस विंडो की बात करूं, तो इस विंडो का, पूरी विंडो का नेक्स्ट ग्रेटर एलिमेंट पता है क्या होता है, वन का नेक्स्ट ग्रेटर एलिमेंट थ्री, थ्री का नेक्स्ट ग्रेटर एलिमेंट मेरा फाइव। तो इसका क्लियर मीनिंग होता है फाइव ऐसा नंबर है जो पूरी विंडो से ज्यादा बड़ा है, फाइव एक ऐसा नंबर है जो पूरी की पूरी विंडो से ज़्यादा बड़ा है, ठीक है। तो जब अगर जे मेरा मान लो फाइव इधर होता फॉर एग्जांपल, और मैं ये वाली चीज़ अगली लेता तो इसका भी ग्रेटेस्ट फाइव ही रहता। समझ रहे हो आप? इधर देखो वापस कि यार अगर जे मेरा अभी भी क्या है, आई प्लस के से छोटा है, अगर जे मेरा आई प्लस के से छोटा है तो उसको यहीं रहने दो यार, मेरे को अब वापस से जे को इधर नहीं लाना, क्योंकि इसका नेक्स्ट ग्रेटर मैं ढूंढूंगा, इसका नेक्स्ट ग्रेटर मैं ढूंढूंगा। और ये सिर्फ इस केस में नहीं है जब एरे सॉर्टेड है, ये हमेशा चलेगा। क्योंकि अगर मैं मान लो, मान लेते हैं ये इतनी बड़ी विंडो होती, इनफैक्ट अगर मैं कहता ये विंडो होती, ठीक है, और जे मेरा इधर आता तो भी मैं इस जे को इधर नहीं लाता। क्यों? क्योंकि ये नंबर ये सिग्निफाई करता है कि जो इससे पुरानी वाली विंडो थी कभी ना कभी, ठीक है, जो भी ये विंडो थी उन सबसे बड़ा एलिमेंट ये है, क्योंकि नेक्स्ट ग्रेटर एलिमेंट पे मैं आया हूं। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात बोली है मैंने आपको। तो अगर मैं एक छोटा सा यहाँ पे चेंज कर दूं, क्या कि मैं इस जे को वापस से आई पे ना लाऊं, एक कंडीशन रख लेता हूं, क्या, ये देखो, मैं एक तो क्या करूंगा, जे को मैं बाहर डिक्लेयर कर दूंगा, मैं जे को बाहर डिक्लेयर कर दूंगा, कहाँ, यहां लिख दूंगा इंट जे और स्टार्टिंग में उसको जीरो दे दूंगा, ठीक है। अब यहाँ पे मैं एक कंडीशन डालूंगा, सिर्फ एक कंडीशन, क्या कि भाई साहब अगर जो मेरा जे है वो greater than equal to I plus K हो गया है, ठीक है, मतलब वो बाहर निकल गया है पूरे विंडो से, तो तो हाँ अगर वो विंडो से ही बाहर निकल गया है तो डेफिनेटली मैं वापस से उसको आई पे ले आऊंगा, वरना एल्स अगर ऐसा नहीं है तो उसको रहने ही दो, इनफैक्ट आप चेंज ही नहीं करना, अगर बस इफ है तो आपको ये रखना है। अब एक बार कोड देखना मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। मेरा जे इधर है, जे क्या है, फोर है वैल्यू, तो एक बारी के लिए मेरा क्या है, max is equal to nums of J, ये बन गया। अब मैं ये चलाऊंगा जब तक जे मेरा आई प्लस के से छोटा है। क्या आई प्लस के से छोटा है? हाँ। तो एक काम करो, max is equal to nums of J, यानी कि मैक्स को ये बनाओ, और फिर J is equal to next greater element of J, आगे चले जाओ, तो जे का नेक्स्ट ग्रेटर एलिमेंट तो यार फाइव है, हम इधर चले गए। अब ये बाहर आ गया तो ये लूप मेरा टूट गया, तो एट द एंड आप देख सकते हो ना जो फोर है वही इसमें आएगा मैक्स में, जो फोर है वही यहाँ पे आने वाला है। अब मैं विंडो को आगे कर देता हूँ, अब आप मज़ा देखना इसका, विंडो आगे कर दी। अब वापस से क्या मुझे जे वापस से इधर लाने की ज़रूरत पड़ी? नहीं। क्या मुझे जे इधर लाने की ज़रूरत पड़ी? नहीं। तो ये एक छोटा सा जो हम यहाँ पे चेंज लिख रहे हैं ना, बस इसको लिख के कोड सही हो जाएगा, ठीक है। क्योंकि मेरे को बार बार यार जे को पूरे विंडो में ट्रैवल नहीं कराना, नेक्स्ट ग्रेटर एलिमेंट की प्रॉपर्टी का फायदा उठाओ कि अगर कोई भी नेक्स्ट ग्रेटर एलिमेंट जहां पे मैं अभी खड़ा हूं, जे हमेशा पता है कहाँ होगा, उस पूरी विंडो का नेक्स्ट ग्रेटर एलिमेंट, पूरी विंडो में से जो लार्जेस्ट है उसका नेक्स्ट ग्रेटर एलिमेंट पे ही खड़ा होगा जे हमेशा। तो अगर वो अभी भी फ्रेम के अंदर है नई वाली विंडो के, तो वहीं से कंटिन्यू करो ना, पीछे की चीजों को क्यों देख रहे हो, देखना ही नहीं है।
तो यहाँ पे आप क्या करोगे, एक तो आप यहाँ ऐसे लिख लो int j is equal to zero बाहर डिक्लेयर कर दो, एंड आप बस ये लिखोगे कि भाई अगर ऐसा हो रहा है कि जो जे है यार मेरा वो greater than equal to I plus K है, मतलब विंडो से बाहर निकल गया, तो उसको पीछे लाओ अगर विंडो से बाहर निकल गया, वरना एज इट इज रहने दो। ठीक है, अब एक बार सबमिट करते हैं। ये छोटी सी चेंज चाहिए मैंने, ठीक है, जे बाहर लिखा है और ये यहाँ लिखा है, ठीक है, बस ये छोटा सा चेंज, एक्सेप्टेड, ठीक है, एक्सेप्टेड। इस छोटे से चेंज की वजह से आपको पता है जो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी है वो बहुत बढ़िया हो गई है, जो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी है वो बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त हो गई है हमारी। एक बार आपको वापस से हैंड्स ऑन करके दिखाता हूँ यार इस चीज़ का, ये आई थिंक काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है, और इसमें करके दिखाता हूँ यार अपने इस एरे में। फिर इस क्वेश्चन को ख़त्म करते हैं, क्वेश्चन ख़त्म हो गया है, बस आपको अंडरस्टैंडिंग के पर्पज़ से, समझाने के पर्पज़ से यार आपको एक बार दूसरा एग्जाम्पल ले लेता हूँ, क्योंकि वो थोड़ा ज़्यादा ही मोनोटोनिक मैंने एरे ले लिया था, मतलब इंक्रीजिंग। मान लेते हैं मेरा नम्स है कुछ ऐसा, वही जो हमारा पहला केस था, नम्स है कुछ ऐसा, one three minus one minus three five three six seven. इसका मैं एक नेक्स्ट ग्रेटर एलिमेंट निकाल लेता हूँ, ज़रूरी है वो निकालना। थ्री, थ्री का नेक्स्ट ग्रेटर फाइव है, माइनस वन का नेक्स्ट ग्रेटर भी फाइव है, माइनस थ्री का भी फाइव है, फाइव का सिक्स है, थ्री का सिक्स है, सिक्स का सेवन है, और सेवन में मैं एट रख दूंगा, यानी कि इससे बाहर का एलिमेंट रख रहा हूँ मैं, ठीक है, एक बार के लिए ये समझना। अब मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, मैं अपना आंसर बनाता हूँ। आंसर से पहले मैं एक काम करूँगा, अपने वो आई और जे चलाऊंगा और मैं आपको समझाता हूँ कि मैं करना क्या चाह रहा हूँ। आई मेरा यहाँ है, तो अगर के की वैल्यू मेरी थ्री है विंडो की, तो आई प्लस के अभी के लिए यहाँ है, ठीक है। विंडो मेरी कहाँ है, विंडो अभी के लिए यहाँ है। मैंने क्या किया, जे भी अभी स्टार्टिंग से यहाँ है, तो अगर मैं दो मेथड यहाँ पे करने वाला हूँ, एक अपना पुराना वाला मेथड और एक अपना नया वाला मेथड। अब इसमें आप ये देखना कि कितनी बार मेरा जे चलेगा। पुराने वाले मेथड में तो बहुत क्लियर है, जे पहले इधर है, तो जे ने देखा वन का नेक्स्ट ग्रेटर एलिमेंट क्या है, थ्री इधर है, थ्री का नेक्स्ट ग्रेटर एलिमेंट क्या है, फाइव, फाइव इधर है, अरे बाहर चले गया तो थ्री ही मेरा मैक्स बन जाएगा, ठीक है। आंसर में डाल दो थ्री। फिर विंडो आगे बढ़ गई, विंडो आगे बढ़ी तो साथ ही साथ आई और ये बेसिकली आगे बढ़े थे। अब मैं क्या कह रहा था, पुराने वाले कोड में जे को वापस इधर ले आओ, तो मैं वापस से देखूंगा यार थ्री का मैक्स क्या है, फाइव है। तो चलो इस केस में तो अच्छा हुआ कि एक बारी में थ्री यहाँ चले गया इंडेक्स से बाहर, तो यहाँ पे डाल दो थ्री, यही मैक्सिमम है, ठीक है भाई। फिर अब यहाँ पे हम काम करते हैं ये कि अगर मैं विंडो को आगे ले गया थोड़ा सा, ठीक है, कोड के हिसाब से मैंने क्या बोला, जे वापस से इधर आ गया, तो मैंने क्या बोला, माइनस वन का नेक्स्ट ग्रेटर क्या है ये, तो जे पहले आ गया यार फाइव पे, ठीक है। फिर फाइव का नेक्स्ट ग्रेटर क्या है, सिक्स, तो जे चले गया इधर, तो इसका मतलब फाइव ही मैक्सिमम था, यहाँ पे डाल दिया फाइव।
अगेन मैंने इस चीज़ को उठाया और विंडो अपनी आगे ले गया मैं। मैं वापस कहता हूँ यार जे मेरा वापस से इधर आ रहा है, ठीक है। ऑपरेशंस देखना, बहुत सारे ऑपरेशन लग रहे हैं इसमें, इस टेस्ट केस में तो इतने नहीं लग रहे लेकिन बहुत सारे लग रहे हैं फिर भी, ठीक है। जे मेरा इधर है तो मैं कहता हूँ यार जे का नेक्स्ट लेटर क्या है यार, माइनस थ्री का नेक्स्ट लेटर तो फाइव है, तो जे मेरा इधर आ गया। फिर फाइव का भी नेक्स्ट लेटर क्या है, वापस से जे गया यहाँ पे सिक्स गया, ठीक है। तो बार बार जा रहा है, तो अगेन पूरा यहाँ पे फाइव हो गया। अब ये चीज़ मेरी वापस से आगे बढ़ गई, ठीक है। जे मेरा आ गया यार इधर। अब मैं देखता हूँ फाइव का नेक्स्ट लेटर सिक्स है, तो जे पहले कूद के इधर गया, सिक्स अभी के लिए मैक्सिमम है। फिर सिक्स का भी नेक्स्ट लेटर क्या है सेवन, तो जे कूद के इधर आया, तो इसका मतलब सिक्स ही मेरा मैक्सिमम था। एंड एट द एंड तो आप समझ ही गए हो कि हुआ क्या है ये। इसको मैं विंडो को आगे ले जाऊँ, अब मैं जे को वापस से इधर लाऊंगा। अब देखना परेशानी, जे क्या है ये थ्री का नेक्स्ट लेटर का एलिमेंट क्या है यहाँ, तो J is equal to next greater element of this. फिर सिक्स का नेक्स्ट लेटर क्या है, वापस से विंडो के अंदर है, वापस इधर आ गए। फिर जाके ये विंडो से बाहर गया क्योंकि इसका नेक्स्ट लेटर एलिमेंट कुछ है ही नहीं, तो यहाँ पे सेवन आया। तो आप देख सकते हो कितने सारे ऑपरेशन हुए हैं, बार बार जे आगे बढ़ा है। जबकि अगर हम अपना ये वाला मेथड अपनाते हैं, जो कि ये वाला कोड था कि भाई मैं जे को भी जीरो से शुरू कर रहा हूँ एक बारी के लिए, आई तो मेरा ऐसा ही है फर्स्ट विंडो, तो ये एक सिंपल कोड है। मैं देखता हूँ वन, वन का नेक्स्ट लेटर क्या है थ्री, आगे बढ़ो, यहाँ पे आ गया मैं थ्री में। अब इस कोड में आप नोटिस करना, पुराने कोड में जे कभी कभी पीछे भी जा रहा था बार बार, यहाँ पे जे कभी पीछे जाएगा ही नहीं, ठीक है, और इतनी ज़्यादा ऑपरेशन ही नहीं होंगे। जैसे यहाँ पे वन था, वन का नेक्स्ट लेटर मेरा थ्री हो गया, तो इधर आ गए, एक बार के लिए मैक्सिमम थ्री है। थ्री का नेक्स्ट लेटर क्या है, जे गया यहाँ पे फाइव पे, तो जे इधर आ गया यार फाइव पे, तो इसका मतलब थ्री ही मेरा मैक्स था। मैंने विंडो को बढ़ा दिया आगे, लेकिन अब आप देखना जे मेरा विंडो से बाहर है, ऐसे केसेस में मैं जे को फोर्सफुली पीछे लाता हूँ आई पे, सिर्फ ऐसे केसेस पे, वरना नहीं, ठीक है। अब मैं देखता हूँ थ्री का नेक्स्ट लेटर क्या है, फाइव है, तो मैं इधर चले गया, ये क्या है यार अपनी रेंज से बाहर है, तो इसका मतलब थ्री ही मेरा मैक्सिमम था। अब देखना beauty of the question, beauty of this code, मैं अगर इसको आगे लेके जाऊं तो मैं चेक करूंगा क्या जे विंडो से बाहर है, नहीं, तो अभी के लिए ये मेरा मैक्स है। अब मैं इसके नेक्स्ट ग्रेटर पे जाऊंगा, अब मैं जे गया इधर, अब ये विंडो से बाहर हो गया, तो मेरा मैक्सिमम एक बारी के लिए ये था, ठीक है। तो कभी कभी ये चीज़ बहुत ही बढ़िया हो जाती है। इधर आ गया अब मैं, जैसे अब मैं क्या देखूंगा, मेरा जो जे है यार वो तो इंडेक्स से बाहर है, तो फोर्सफुली उसको यहाँ लाओ, कोई बात नहीं। माइनस थ्री का नेक्स्ट लेटर फाइव है, इधर आ गए। फाइव का नेक्स्ट लेटर सिक्स है, बाहर आ गए, तो फाइव ही मेरा मैक्स है। अब वापस से आप क्वेश्चन की ब्यूटी देखोगे इस सॉल्यूशन की, मैं इधर आया, क्या जे विंडो से बाहर है? नहीं, तो इसको यहीं रहने दो, पीछे लाने की जरूरत नहीं है। मैक्सिमम क्या है, छः का नेक्स्ट लेटर क्या है, सात, वो विंडो से बाहर है, तो इसका मतलब छः यहाँ प्रिंट हो जाएगा। बहुत बढ़िया। अब वापस देखना, ये चीज़ आ गई इधर, ठीक है। अब जे मेरा क्या है यार, इनफैक्ट सात से भी हम बाहर ही निकल गए थे यहाँ पे, राइट, पहले ही बाहर निकल गए थे, पर जे मेरा इधर है जो विंडो के अंदर है, ठीक है। तो मैं, मैं जे को यहाँ नहीं लाऊंगा, मैं देखूंगा यार सेवन मैक्स है, इसका ग्रेटेस्ट एलिमेंट बाहर है, बाहर ही निकल गया पूरा, तो सेवन प्रिंट हो गया एंड डन, ठीक है। आई होप यार ये चीज़ समझ आई होगी। आई थिंक मैंने बहुत ही ज़्यादा टाइम लगा दिया मैक्सिमम क्या कहते हैं स्लाइडिंग विंडो मैक्सिमम समझाने में, लेकिन ये मस्त एल्गोरिथम होता है। आपसे मिलते हैं यार नेक्स्ट लेक्चर में। stacks आपका पूरा फिनिश हो चुका है, अब मैं आपको पढ़ाऊंगा नेक्स्ट लेक्चर में क्यूज़। पहले लेक्चर जो होगा क्यूज़ का, उसमें इंप्लीमेंटेशन कराई जाएगी, बेसिक क्वेश्चन एसटीएल कराया जाएगा। फिर अगले लेक्चर में बहुत सारे इंटरव्यू क्वेश्चंस कराए जाएंगे, ऐसे ऐसे क्वेश्चन कराएंगे जिसमें stacks और क्यूज़ एक साथ लग रहे हैं, ठीक है, क्योंकि अब आप stacks पढ़ चुके हो। तो आपसे मिलते हैं यार नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए यार अपना ख्याल रखो। और आपसे बात कहनी थी क्या कि भाई यार थैंक यू सो मच ये लेक्चर यहाँ तक देखने के लिए। अगर आप यहाँ तक देख चुके हो तो ऑब्वियसली आप अगर जानते हो, मेरे लेक्चर देखते हो, तो प्लीज़ यार कमेंट कर दो, मज़ा आ गया। एग्जैक्टली ये कमेंट कर दो, इससे।